हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है College Wallah के इस चैनल पे। और आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ Stacks. अब इस DSA की सीरीज़ में पिछली वीडियोस हमारी थी linked list के ऊपर, जो कि अब टेक्निकली हम पूरा DSA पे आ चुके हैं और basic टॉपिक्स तो हम ख़त्म करा ही चुके थे। तो मैंने आपको यार अपडेट वाली वीडियो में भी बताया था कि हम क्या पढ़ने वाले हैं linked list के बाद, Stacks के बाद क्यूज़, क्यूज़ के बाद फिर हम हीप्स, हैश मैप्स और ट्रीज, ये सारी चीज़ें करने वाले, कवर बैक ट्रैकिंग भी होगा। तो Stacks को ना हम यार दो वीडियोस में कवर करेंगे। आज की वीडियो में मैं basics of Stacks पढ़ाऊंगा, एक आध basic क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, और बहुत इंपॉर्टेंट आज मैं Implementation कराने वाला हूँ Stacks की Arrays से भी और हमारी linked list से भी, जो कि आपसे पूछी जाएगी आपके इंटरव्यू में। अगर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर करूँ तो जो मेरा इंटरव्यू था, पहली कंपनी जो मेरी थी जिसमें मैं इंटरव्यू दे रहा था, तो वहाँ पे मुझसे पूछा गया था कि भाई आप Stacks को और क्यूज़ को भी कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो Arrays के थ्रू और linked list के थ्रू। पहली बात तो उन्होंने बताया नहीं था कि कैसे इंप्लीमेंट करना है, वो मुझसे उन्होंने पूछा कि कौन सा ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है जिससे आप इंप्लीमेंट कर सकते हो Stack को, और अगर कर सकते हो तो करके दिखाओ। तो ये Lecture बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। हो सकता है आपको हल्का सा बोरिंग लगे Implementation के टाइम, स्टार्टिंग में तो मज़ा आएगा, लेकिन उस पर बने ज़रूर रहना, क्योंकि यार लिटरली आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है। कोडिंग राउंड में तो नहीं आता, लेकिन इंटरव्यू में पूछा ही जाता है Implementation, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कंपनी आपसे पूछेगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट Lecture बन जाता है आज का। तो शुरू करते हैं आज के इस Lecture को अपने नए डेटा स्ट्रक्चर के साथ, जिसका नाम है Stacks, ठीक है। ये रहने वाला है हमारा Stacks का पार्ट वन, जैसे कि मैंने आपको बताया, और पार्ट टू ऑफ Stacks आपको पढ़ाया जाएगा। तो आ जाते हैं यार यहाँ पे Java is D S, Java and DSA series की Stacks पे, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ा बहुत रिकैप कर लेते हैं, हल्का सा, ज़्यादा नहीं। हमने इससे पहले यार linked list पढ़ा था, और linked list से भी पहले यार हमने ना ऊप्स पढ़ा था। तो यार यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ, अगर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं आती तो आज के Lecture में सबसे पहले तो देखो हम basic पढ़ेंगे Stacks का क्या होता है, ये तो आपको समझ आ जाएगा। फिर हम देखेंगे STL, मतलब कैसे आप सिंटैक्स सारी चीज़ें सब कुछ, ये भी आपको समझ आ जाएगा। लेकिन तीसरी चीज़ जब हम इम्प्लीमेंट करेंगे ना यार, वो आपको समझ नहीं आएगा अगर आपने ऊप्स नहीं पढ़ रखा। तो it is very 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 important to study OOPS. ये मैंने linked list में भी पढ़ाया था, आपको बताया था। और ऊप्स का भी एक्चुअली में मैंने पार्ट वन ही अपलोड किया अभी तक, विच इज़ प्रैक्टिकल ऊप्स, ठीक है। क्लास बनाना, ये सारी चीज़ें करना, ठीक है, स्टैटिक, बहुत basics. जो इसका सेकंड थ्योरेटिकल पार्ट है वो तो हम लास्ट में कराएंगे, तो वो पढ़ने की आपको अभी के लिए ज़रूरत नहीं है, ये समझने के लिए। दूसरा, linked list अगर आपको नहीं आता तो ऑब्वियसली आप linked list से Stack को जो Implementation है, जो कि आज मैं समझाने वाला हूँ, वो आपको समझ नहीं आएगी। तो इट इज़ रिकमेंडेड कि आप linked list पढ़ के आ जाओ।
ऑल्दो I would say कि जो Stacks के क्वेश्चंस होते हैं वो ऐसा नहीं है कि linked list आपको आनी चाहिए उसमें, एज अ सेपरेट टॉपिक भी आप Stacks को पढ़ सकते हो। अगर मैं इसके STL की बात करूँ, जो सिंटैक्स है, जैसे हम array को डिक्लेयर करते हैं Stack को करेंगे, इसकी basic अंडरस्टैंडिंग और इसके क्वेश्चंस सारे के सारे बिना linked list को पढ़े भी समझ आ सकते हैं। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि linked list पढ़ के आना, ऊप्स पढ़ के आना। इसमें हमने जितना भी क्लास नोड पढ़ा सबसे इंपॉर्टेंट ये, और फिर जो इसके क्वेश्चंस किए, तो ये आप डेफिनेटली यार देख लो। मेरी रिकमेंडेशन फिर भी यही रहेगी कि आप काम चोरी मत करना, बिल्कुल ये मत समझना कि मेरे को linked list अभी तक समझ नहीं आया है तो मैं linked list नहीं पढ़ूंगा, ठीक है, ऐसा नहीं, ऐसा प्लीज़ मत करो यार। वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Stacks भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं basics बिल्कुल। सबसे पहले आज की चेकलिस्ट, जैसे कि मैं आपको, आपको बता ही चुका हूँ, Introduction पढ़ेंगे हम, ऑपरेशंस पढ़ेंगे Stack पे। बहुत सिंपल डेटा स्ट्रक्चर होता है Stack, ठीक है, बहुत ही सिंपल डेटा स्ट्रक्चर। हम STL देखेंगे, ओवरफ्लो, अंडरफ्लो के बारे में देखेंगे, फिर हम इम्प्लीमेंटेशंस देखने वाले हैं जिसमें टाइम लगेगा, फिर हम एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस देखेंगे दोनों ही इम्प्लीमेंटेशंस की। तो शुरू करने से पहले सबसे पहले यार सिंटैक्स से भी पहले ये एक बार जान लेते हैं ना कि यार Stacks होते क्या है आखिरकार, ठीक है। ये वर्ड तो आपने देख लिया Stacks, लेकिन Stack वर्ड आपने इससे पहले कब पढ़ा है, ठीक है। Stack, जैसे अगर मैं बोलूँ मेरे पास बहुत सारी किताबें हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक, तो वो क्या है, एक Stack ऑफ बुक्स है। ऐसे आपने वर्ड सुने होंगे बहुत जगह, ठीक है। अगर मेरे को Stack समझाना है एक basic से एग्जाम्पल के साथ, तो सबसे आसान एग्जाम्पल इसका पता है क्या हो सकता है, बड़े गौर से सुनना इस चीज़ को, कि मान लीजिए आपके पास यार एक क्या है, सीडी का रैक है। अब हो सकता है आप नए ज़माने के बच्चे हो, आपने पेन ड्राइव्स और गूगल ड्राइव इन सब चीज़ों में ही आप शेयर करते हो चीज़ें, लेकिन थोड़ा सा अपना बचपन <laughs> याद करो। अगर आपको याद हो यार, सीडी के रैक्स होते थे, कुछ हमारे वो भी होती थी, क्या कहते हैं, सीडी की अलग से डब्बे होते थे जिसमें हम कॉम्पैक्ट डिस्क को डालते थे। लेकिन सीडी रैक तो सबने ही देखा होगा, कुछ ऐसी सी शेप होती है सीडी रैक की, ठीक है, ये तो सब जानते हैं, कुछ ऐसी सी शेप होती है, राइट, ऐसा करके कुछ, और आप यार एक एक करके इसके अंदर अपनी डिस्क डालते हो, राइट। कहाँ से डालते हो आप? हमेशा ऊपर से डिस्क डालते हो। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। मान लीजिए आपके पास कोई भी एक डिस्क है, तो उसको आप इंसर्ट कैसे करोगे? और ये मान लीजिए आपकी सीडी है, इसको पूरे को कंसिडर करते हैं हम। ये आप इंसर्ट कैसे करोगे? आप यहीं से इंसर्ट करते हो हमेशा ऊपर से ही, फिर आप सीडी को यहाँ रख लेते हो, ठीक है। एक बार इसकी कॉपी बना लेते हैं, बहुत सारी सीडीज रख लेते हैं। मान लीजिए आपके पास यार चार पांच सीडी है, ठीक है, तो आप सीडी को हमेशा ऊपर से डाल सकते हो। ऐसा नहीं होता कि यार ये जो सीडी के रैक की स्टिक है हमने इसको तोड़ दिया बीच में से, सीडीज लगा दी, नहीं नहीं नहीं। तो कुछ रूल्स होते हैं इसमें, क्या कि हम सीडी के रैक के ऊपर से ही हमेशा डिस्क डाल सकते हैं। दूसरा, मान लीजिए अब इसको मेरे को डालना है तो मैं ऐसे नहीं इंसर्ट कर सकता इसको नीचे, नहीं, मेरे को ऊपर ही इंसर्ट करनी पड़ेगी, ठीक है, सेकंड सीडी अपनी। फिर मान लीजिए मेरे को एक और सीडी, मेरे को अपनी एक और कॉम्पैक्ट डिस्क को इंसर्ट करना है, तो मैं इन दोनों के बीच में ऐसे नहीं डाल सकता, मेरे को वो ऊपर ही डालनी पड़ेगी, ठीक है। ये एक अच्छा रूल होता है सीडी का। दूसरा, अब मान लीजिए इनके ना मैं कलर्स डिफाइन कर देता हूँ थोड़े से, ठीक है, इनके मैं कलर्स डिफाइन कर देता हूँ, इसका कलर कुछ और बना देता हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ आए, मेरे साथ बने रहो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ठीक है। इसका हम कलर कर देते हैं, अरे भाई हो क्यों नहीं रहा, ग्रीन ब्लू कर देते हैं। इसका कलर हम कर देते हैं यार यहाँ पे वाइट, और इसका कलर भी कर देते हैं हम यहाँ पे, कहाँ गया भाई, मिल नहीं रहा, पिंक कर देते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए ऐसे मैं डिस्क डाल रहा हूँ, फिर ब्लू डिस्क डाली ऊपर, ठीक है, फिर मैंने डाल दिया यार यहाँ पे कौन सी अपनी वाइट डिस्क डाली, फिर मैंने यहाँ पे कौन सी डिस्क डाली, मैंने इसके बाद अपनी पिंक कलर की डिस्क डाल दी, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने कर दी। तो अब एक बात बताइए, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, चार सीडीज़ है इसमें, मेरे को अपनी ब्लू कलर की सीडी को बाहर निकालना है, तो क्या मैं डायरेक्टली ऐसे छीन के बाहर निकाल सकता हूँ? नहीं, टूट जाएगी डिस्क। क्या तरीका है? एक ही तरीका है सिर्फ, कि पहले आप अपनी पिंक कलर की सीडी को बाहर निकालो, ठीक है, फिर आप अपनी वाइट कलर की सीडी को बाहर निकालो, फिर आप अपनी ब्लू कलर की सीडी को बाहर निकाल सकते हो। यही एक तरीका होता है इसमें, ठीक है। तो जो हमारा डेटा स्ट्रक्चर Stack है ना, एक्चुअली में Stack एग्जैक्टली एक सीडी रैक ही होता है कि हम उसमें एलिमेंट्स को इंसर्ट कर सकते हैं एक ही जगह से, और वो जगह कौन सी है? ऊपर, मतलब हम ऊपर ही इंसर्शन कर सकते हैं हमेशा, बीच में नहीं, नीचे नहीं, कहीं नहीं, सिर्फ ऊपर इंसर्शन। सेकेंडली, यहाँ पे वापस से अगर मैंने मान लो सारी डिस्क को हटा दिया, तो अगर मेरे को किसी डिस्क को एक्सेस भी करना हुआ तो मैं एक्सेस भी सिर्फ और सिर्फ अपनी टॉप मोस्ट, टॉप मोस्ट जो डिस्क होगी, सीडी होगी, उसी को मैं निकाल सकता हूँ, उसी को एक बारी के लिए उसी को एक्सेस कर सकता हूँ। अगर मुझे कुछ और एक्सेस करना है तो पहले इसको हटाना पड़ेगा, फिर जैसे इसके साथ हम एक्सेस, एक्सेसिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली एक Stack में अगर मैं आपको बताऊं तो मोटे-मोटे अगर मैं बोलूं तीन आपके मेन ऑपरेशंस होते हैं। उन ऑपरेशंस का हमारा नाम क्या है? उन ऑपरेशंस का हमारा नाम ये होता है, सबसे पहले तो यार सबसे इम्पोर्टेंट जिसको मैं बोलूँगा यहाँ पे उसका नाम होता है पुश, ठीक है। तीन ऑपरेशंस है, push, pop, peek, push, pop और पीक, ठीक है। तो पुश का मतलब क्या होता है? अगर मैं कहता हूँ पुश, ठीक है, जो Stack का मान लो नाम है एस टी, जैसे आपके array का नाम नहीं होता, अभी मैं समझाऊंगा अच्छे से। आप ये लिखते हो इंट ऐसे A R R, A R R नाम होता है array का, मान लीजिए Stack का नाम एस टी है, तो एक फंक्शन होता है हमारा पुश, पुश क्या होता है, कोई एलिमेंट मैं डाल सकता हूँ और पुश हमेशा pushes an element to the top of stack, ठीक है। दूसरा आपका क्या होता है यहाँ पे यार, S T dot pop. Pop का भी क्या मतलब होता है, आप एलिमेंट निकाल सकते हो Stack में से, लेकिन सिर्फ जो टॉप मोस्ट एलिमेंट है सिर्फ और सिर्फ उसी को निकाल सकते हो, ठीक है। और फिर एक होता है हमारा यहाँ पे S T dot peek. Peek basically कुछ नहीं होता, पीक होता है कि हमें रिटर्न कर दे, दे रिटर्न करके दे देगा वो एलिमेंट जो कि टॉप ऑफ द Stack पे प्रेजेंट है अभी के लिए, जो कि टॉप ऑफ द Stack पे प्रेजेंट है। मान लीजिए वाइट डिस्क प्रेजेंट है तो एस टी डॉट पीक करके मेरे को इसमें जो भी वैल्यू है वो आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए आप समझ लीजिए कि यही तीन हमारे मेन ऑपरेशंस है। और एक काम करते हैं ना, Stack की हमने देख ली वर्किंग कैसे होती है, यही हमारा Stack होता है, एक सीडी रैक होता है। कोडिंग करके देखते हैं थोड़ी सी और Stacks को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और एग्जांपल्स भी आप ले सकते हो यार ऑफकोर्स कि आपने बहुत सारी डिशेज रख रखी है, मतलब प्लेट्स रख रखी है, जब धोते हो तो ऑब्वियसली आप ऊपर वाली प्लेट को एक बारी में उठा सकते हो, बीच में से उठाओगे टूट सकता है, गिर सकता है, है ना। तो ऐसा सीन है। अब आ जाते हैं इधर और सबसे पहले अपना इंटेलिजे आइडिया ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो java प्रोग्रामिंग में आ जाइए और यहाँ पे आप आ जाइए java प्रोग्रामिंग में। सबसे पहले तो फोल्डर खोल लेते हैं अपना यार, ये रहा, ठीक है। तो सोर्स पे आ जाते हैं और यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बना रहा हूँ आज, न्यू पैकेज, जिसका नाम है Stacks. तो Stacks के अंदर ही सब कुछ होगा, ठीक है, Stacks, ठीक है। linked list आ गया गलती से यार, इधर देखिए ये आ गया ना। तो सोर्स में न्यू पैकेज Stacks, ठीक है भाई। Stack में एक नई फाइल बना लेते हैं, न्यू java की java क्लास, इसका हम नाम रख लेते हैं basics of stacks dot Java. बहुत बढ़िया। अब इधर देखिए, सबसे पहली बात तो यार कुछ कुछ डिक्लेरेशन सारी चीज़ें देख लेते हैं, इसको माइनस कर देते हैं। यहाँ आ गया हमारा basics of stacks, P S V M main function बना लो अपना, ठीक है। और अब जैसे हम एरे डिक्लेयर करते थे, इंट मैं लिख दूंगा ए आर आर ऐसे java के अंदर, int A R R is equal to new A, ऐसे यहाँ पे आप लिखोगे न्यू इंट, ठीक है। और अपना साइज देना पड़ता है आपको, जैसे मान लीजिए फाइव साइज का एरे है। ये होती है एरे की डिक्लेरेशन। ऐसे ही Stack की डिक्लेरेशन कुछ ऐसी होती है, आप कैपिटल लेटर में लिखोगे इसको, जैसे एरे लिस्ट में होता था ना यार, तो बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे एरे लिस्ट जैसी ही होती है। मैं एरे लिस्ट समझाता हूँ, वो ज़्यादा आसान है समझने के लिए। आप ऐसे लिखते हो अगर एरे लिस्ट, पहली बात तो जैसे ही आपने एरे लिस्ट लिखा ना तो ऊपर से एक चीज़ आ जाती है, बट एनीवेज आप लिखोगे एरे, फिर कैपिटल में ऐसे लिस्ट, ठीक है। फिर आप यहाँ पे उसका डेटा टाइप स्पेसिफाई करोगे, मान लीजिए आपको इंटीजर की लिस्ट बनानी है तो आप पूरा इंटीजर लिखते हो। फिर यहाँ पे मान लीजिए आप नाम देते हो एरे लिस्ट का, फिर लिखोगे न्यू एरे लिस्ट, एंड आप देख सकते हो जैसे मैंने काम किया अपने आप एक चीज़ इंपोर्ट हो गई, import Java dot util dot array list. तो इसको आप हेडर फाइल कह सकते हो। ये जब तक अगर मैं इंक्लूड नहीं करूँगा, मान लीजिए ये किया तो यहाँ पे रेड आ जाएगा, हम यूज़ नहीं कर सकते।
ठीक है भाई, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं, इसको एक बारी के लिए हम हटा देते हैं, फिर इसको मैं ये कर देता हूँ। अब अगर मैं बात करूँ Stack की तो बिल्कुल ऐसा बनता है, आप लिखते हो Stack, ये हमारा बिल्ट इन Stack है, STL वाला Stack है। आप लिखोगे Stack, यहाँ पे सेम मान लीजिए इंटीजर का Stack बना रहा हूँ मैं। अब इसका कोई नाम दे दीजिए, ARR भी दे सकते हो आप, यूजुअली हम देते हैं S T, S T for stack is equal to same new stack, बिल्कुल ऐसा है देखो न्यू Stack, फिर आप ऐसे ऐसे कर दो, फिर आप ये दे दो, ठीक है। अब आप देख सकते हो रेड रेड आ रहा है, एरर आ रहा है, और ऊपर ये हमें दे भी रहा है कुछ ऑप्शन, देखो Java dot util dot stack. तो देखिए अगर इस पर आप क्लिक करके यूजुअली ऐसे ऑप्शन प्लस एंटर दबाते हो या ऑल्ट प्लस एंटर या फिर मैक में ऑप्शन प्लस रिटर्न, तो एक चीज़ आ गई। तो अगर आप ये लिखते हो ना, जैसे यहाँ पे था डॉट array लिस्ट, तो आपको वो कुछ नहीं लिखना, import Java dot util dot stack लिखो, तो ये चीज़ चला सकते हो आप। एक और चीज़ अगर आपको अभी तक मैंने नहीं बताया था फॉर सम रीज़न, तो अगर आप ये लिखते हो ना import Java dot util dot star, तो सब कुछ ही इंपोर्ट हो जाता है। तो देखिए आप array लिस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई एरर नहीं आएगा, Stack भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। इनको हटा देते हैं, I hope आपको समझ आ गया होगा। ऐसे हमारा Stack बनता है, इसको आप बार बार लिखोगे तो अपने आप याद हो जाएगा, इतना रट्टा मारने की आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अभी के लिए मैं सिर्फ ये वाला कर रहा हूँ, यूटिल डॉट स्टार को हटा के हम लिख देते हैं यार Stack. बहुत बढ़िया। अब एक बार आ जाते हैं हम इधर, कुछ इसके अंदर डालने की कोशिश करते हैं। Stack के अंदर एलिमेंट्स पता है कैसे डालते हैं, जैसे array लिस्ट के अंदर हम करते हैं ना A R R dot add, यहाँ का हमारा ऐड करने का फंक्शन होता है पुश करना, ऊपर से ही पुश कर सकता हूँ। तो अभी के लिए जब मैंने Stack बनाया तो एक खाली Stack बन गया। अब अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे एस टी डॉट पुश, मान लीजिए मैं एलिमेंट देता हूँ वन, तो क्या हुआ, Stack के अंदर वन एलिमेंट चले गया। इसको एक बार ड्राई रन करके दिखाऊंगा मैं आपको। फिर अगर मैं लिखता हूँ एस टी डॉट पुश, यहाँ पे देता हूँ थर्टी टू, ठीक है, ऐसे लिख देता हूँ ट्वेंटी थ्री कुछ भी। फिर मैं लिखता हूँ एस टी डॉट पुश, एक और एलिमेंट डाल दिया नब्बे। फिर मैंने लिख दिया एस टी डॉट पुश, मान लीजिए फाइव एलिमेंट डाल दिया। तो अभी जो मेरी हालात है ना वो कुछ ऐसी है। इधर आ जाइए, मैं आपको समझाता हूँ थोड़े बहुत एग्जाम्पल देके। सबसे पहले हमने सिंटैक्स देख लिया, सिंटैक्स वापस से रिवाइज करते हैं। Syntax is nothing but stack, यहाँ पे आप लिखोगे अपना डेटा टाइप, जो भी डेटा टाइप है, Stack स्ट्रिंग का भी हो सकता है, इंटीजर का भी हो सकता है, डबल का, कैरेक्टर का। कैरेक्टर भी हम लिख के दिखाएंगे अभी। कैरेक्टर के लिए मैं ऐसे लिखता हूँ, कैर नहीं लिखूंगा मैं, मैं लिखूंगा कैपिटल में कैरेक्टर। सेम मतलब जो कि array लिस्ट में होता था वही सेम काम है। अब यहाँ पे फिर अब आप अपना नाम लिखोगे Stack का, मान लीजिए S T is equal to new stack, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अब अगर मान लो मैंने ये लिख दिया कि भाई अपना Stack डॉट पुश और पहले मैंने यहाँ पे दे रखा है वन, तो ऐसा कुछ सीन होते जा रहा है। मैं आपको समझाता हूँ कंप्यूटर के अंदर। मान लीजिए ये हमारा Stack है, तो Stack हमारा कुछ ऐसा होता है, हम इसको ऐसे ही दिखाएंगे, एक ओपन ग्लास की तरह आप कह सकते हो, एक बाल्टी की तरह आप Stack को समझ सकते हो, ठीक है। मैंने लिखा S T dot push one, तो इसका मतलब यहाँ पे वन आ गया, ठीक है। अब अगर मैंने लिखा एस टी डॉट पुश, यहाँ पे मैंने लिखा है ट्वेंटी थ्री या कोई भी नंबर, तो क्या हुआ, इसके ऊपर तेईस आ गया। अब इस Stack में ना मैं बिल्कुल भी वन को एक बारी के लिए एक्सेस नहीं कर सकता जब तक मैं ट्वेंटी थ्री को हटा ना दूं Stack में से, ध्यान रखना। फिर अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी, मैं यहाँ पे लिखता हूँ यार Stack डॉट पुश, मैंने क्या कर रखा है, नब्बे कर रखा है, तो इससे क्या हुआ, यहाँ पे नाइन्टी आ गई वैल्यू। और फिर अगर मैं करता हूँ S T dot push five, push किया तो ऊपर से पुश किया मैंने एलिमेंट फाइव। तो ये हमारे Stack की हालात है करेंटली। अब क्या मैं इस ट्वेंटी थ्री एलिमेंट को एक्सेस कर सकता हूँ एक बारी के अंदर? हाँ, जवाब है नहीं। कैसे, ये देखिए, मान लीजिए मेरे को Stack के मेंबर्स को एक्सेस करना है, तो कैसे करते हैं हम Stack के मेंबर को एक्सेस? यहाँ देखिए, आप पीक ऑपरेशन का इस्तेमाल कर सकते हो, इसका पीक, पीक फंक्शन। अब पीक कैसे होता है ज़रा देखिए, पुश तो हमने देख लिया पुश कैसे हो रहा है, अब एक बार पीक को देख लेते हैं। तो अगर मैं पीक क्या करता है, रिटर्न करता है जो टॉप मोस्ट वैल्यू है Stack की, तो टेक्निकली सबसे ऊपर फाइव है एक बारी के लिए, तो मैं फाइव को ही एक्सेस यहाँ पे कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं लिखता हूँ system dot out print dot L N और यहाँ पे लिखता हूँ S T dot peek, push नहीं, यहाँ पे करना है मेरे को पीक, ठीक है। सी प्लस प्लस में इसको यार टॉप बोलते हैं, यहाँ पे हम बोलते हैं पीक। तो अब देखना क्या होगा, अगर मैं रन करूँ इस कोड को तो आंसर आ जाएगा यार यहाँ पे फाइव। क्यों? क्योंकि फाइव सबसे ऊपर है। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया होता एस टी डॉट पुश और यहाँ पे मैं दे दूँ थर्टी फोर, तो आंसर हमारा थर्टी फोर आएगा। देखिए रन किया थर्टी फोर, तो टॉप मोस्ट एलिमेंट का मैं एक्सेस यहाँ पे कर सकता हूँ। अब Stack को यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे से मिस हो गई बोलनी, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Stack को हम पता है क्या बोलते हैं, इस ऑपरेशन को हम कहते हैं, इस ऑपरेशन को हम कहते हैं LIFO. LIFO stack works on the principle of LIFO, जिसको हम कहते हैं last in last in first out. अब ये लास्ट इन फर्स्ट आउट क्या होता है यार, इसका क्लियरली ये मतलब होता है कि जो मैंने एंड में, जैसे एक एक करके मैंने डिस्क डाली ना, जब मैंने एंड में डिस्क डाली तो उसी को मैं पहले निकाल सकता हूँ। तो जो लास्ट में गया हुआ है, जो लास्ट में गया हुआ है वही पहले निकल सकता है। और इसको एक्चुअली हम लीफो के साथ साथ ये भी बोलते हैं, इसको हम फीलो भी बोलते हैं। फर्स्ट इन, जो सबसे पहले एलिमेंट इंसर्ट होता है, वो लास्ट आउट होता है, मतलब हम लास्ट में ही इसको निकाल सकते हैं जो पहले इंसर्ट हो रहा है। तो first last in first out, first in last out. जबकि जो क्यू डेटा स्ट्रक्चर होता है वो फीफो या लीलो होता है, ठीक है, ध्यान रखना, लीफो फीलो, इन दोनों में से आप कुछ भी कह सकते हो, लीफो स्लैश फीलो, ठीक है। तो ये होता है Stack. अगर आपसे कोई एक वर्ड में पूछे Stack क्या होता है तो आप बोलोगे लीफो फीलो, <laughs> ठीक है। तो ये होता है हमारा Stack. हमने देखा कैसे हम पीक कर सकते हैं। अब मान लीजिए मेरे को यार Stack के सारे एलिमेंट्स को प्रिंट कराना है ऑर्डर वाइज। ऑर्डर का मतलब 1 23 95। तो java में यार हम बिल्ट इन ऐसे ही Stack प्रिंट करा सकते हैं जैसे array लिस्ट को प्रिंट कराते थे ना। एक बार देखते हैं java के अंदर हम ये काम कर सकते हैं। मान लीजिए हमें पूरा Stack प्रिंट कराना है, तो यहाँ देखिए अगर मैं लिखता हूँ साउट एस टी, Stack का नाम दे दूँ तो ये हो जाएगा। मैं रन करता हूँ तो देखो ये तमीज़ से मेरे को ये Stack प्रिंट करके दे देगा कि आपने पहले वन डाला था, फिर twenty three comma nineteen ninety comma five comma thirty four. Array list को भी आप ऐसे ही डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हो, बट आप ऐसे एरे को और छोटी छोटी चीज़ों को प्रिंट नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब आप ये सोचो कि ये प्रिंट हो कैसे रहा है यार, ये प्रिंट हो कैसे रहा है? अगर मेरे पास ये डायरेक्ट फंक्शन ना होता, वो तो ऐसे कर रहा हूँ मैं, तो मैं इसको प्रिंट कैसे करता इस पूरे के पूरे Stack को? प्रॉब्लम आ जाती है यार यहाँ पे तो। क्यों? क्योंकि मैं एक बारी के लिए सिर्फ अपना ऊपर वाला एलिमेंट को ही एक्सेस कर सकता हूँ। और प्रॉब्लम ये है कि मान लो मेरे को अपना सेकंड टॉप एलिमेंट को एक्सेस करना है तो मेरे को पहले वाले को निकालना पड़ेगा। तो क्या इलाज है इस चीज़ का? मेरे को पहले वाले को निकालना पड़ेगा। तो क्या कोई तरीका है जिससे मैं अपने किसी Stack को, अपने इसी Stack को प्रिंट करा सकूं? चलिए उसको देखते हैं। उससे पहले कुछ और ऑपरेशंस की बात करते हैं। यहाँ पे basic हमने प्रिंट तो किया। अब मान लीजिए मैं करता हूँ एस टी डॉट, मैंने आपको बोला था पॉप, पॉप का मतलब डिलीट करना। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं पुश, पीक, साइज, पॉप और एम्प्टी। तो अगर मैं करता हूँ पॉप, बाकी भी हम समझाऊंगा मैं आपको। इसके अंदर आपको कुछ नहीं देना होता, पॉप का सिंपल मीनिंग होता है ऊपर वाले एलिमेंट को हटा देना। मान लीजिए मैं वापस से प्रिंट कराता हूँ अपने Stack को, तो देखना क्या आंसर आएगा। मैंने यहाँ पे Stack को प्रिंट करा दिया, अब देखना 34 हट जाएगा। देखो 34 पॉप हो गया, पॉप का मतलब हटा देना, ऊपर से पॉप कर देना। सिमिलरली मान लीजिए अगर एक और बार मैं पॉप करके प्रिंट कराता हूँ, ये देखिए मैंने पॉप किया, वापस से Stack अपना पूरा प्रिंट किया, तो ऐसा कुछ होगा। 5 भी पॉप हो जाएगा, देखो 5 भी पॉप हो गया। अब इतना सा मेरा Stack बचा। अब हम थोड़े से एक्स्ट्रा ऑपरेशंस की यहाँ पे बात करते हैं जिसका हमारा नाम है साइज़। मान लीजिए मुझे Stack का साइज़ भी यहाँ पे प्रिंट करके दिखाना है, तो अगर मैं लिखूँ साउट और यहाँ पे मैं ऐसे लिख देता हूँ साइज़ इज़, ठीक है, प्लस, अब मैं Stack के साइज़ को ऐसे प्रिंट कराता हूँ एस टी डॉट साइज़, ठीक है। तो ये भी एक इंटीजर रिटर्न करता है मेरे को। अब देखना साइज़ कितना आएगा, 3 आएगा। मैं रन करता हूँ देखो साइज इज थ्री, क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीन एलिमेंट्स बच गए हैं। मान लीजिए मैंने ये काम नहीं किया होता, इसको मैं अगर कमेंट आउट कर दूँ यहाँ पे तो साइज़ हमारा पाँच आ जाएगा। ये देखिए साइज़ इज़ फाइव, अगर ये मेरा Stack है तो इसका पाँच साइज़ है, तो ये हमेशा मेरे को कोई आंसर ला के देगा। सिमिलरली अगर मैं इस साइज़ को यहाँ की यहाँ लिखूँ डिक्लेयर करने के जस्ट बाद, मैंने कोई एलिमेंट पुश नहीं किया है तो ज़ीरो आएगा आंसर। ये देखिए यहाँ पे ज़ीरो आ गया, साइज इज़ ज़ीरो. और अगर मेरे को मैंने कोई एलिमेंट पुश नहीं कर रखा है और मैं सिंपल लिखूँ अपने Stack को प्रिंट करा दूँ तो क्या होगा, खाली Stack प्रिंट होगा। हाँ ये देखिए खाली Stack प्रिंट हो गया। This is empty stack, this is a five element stack. ठीक है, तो यहाँ पे यार ये सारी चीज़ें होती है हमारी basic operations. Push, pop, peek सबसे इंपॉर्टेंट है। पुश का मतलब सबसे ऊपर एलिमेंट को डाल देना, उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है, ऑर्डर ऑफ वन, सिंपल एक ही एलिमेंट ऊपर डालना है। पॉप का क्या मतलब होता है, ऊपर वाले एलिमेंट को हटा देना, उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे कितनी होती है, ऑर्डर ऑफ वन। और पीक का भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है, ऑर्डर ऑफ वन। तो यहाँ पे सब कुछ ऑर्डर ऑफ वन में होता है, लेकिन हमारे पास ऑप्शंस ही नहीं है इतने कि मैं सब कुछ कर पाऊँ। अगर आपको मान लो थर्ड एलिमेंट को एक्सेस करना है तो क्या करोगे यार, तो उसके लिए आपको ऊपर से एलिमेंट्स को निकालना पड़ेगा ना यार। तो यहाँ पे ये परेशानी हो जाती है। यहाँ पे अगर आपको अपने फर्स्ट एलिमेंट को एक्सेस करना है और आपके पास टोटल एन एलिमेंट्स है तो कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी, ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि आपको सारे एलिमेंट्स हटाने पड़ेंगे यहाँ पे। ठीक है, मान लेते हैं इसको एक शॉर्ट तरीके से सॉल्व करके देखते हैं। मेरा अभी के लिए Stack क्या है, अगर आप लास्ट में देख सकते हो तो मेरा Stack कुछ ऐसा है, one twenty three, ninety five और थर्टी फोर। एक बारी के लिए मान लेते हैं ये मेरा फर्स्ट एलिमेंट है, ये सेकंड है, वन से इंडेक्सिंग कर रहा हूँ मैं, ये थर्ड एलिमेंट है, ये फोर्थ एलिमेंट है और ये फिफ्थ यानी कि टॉप मोस्ट है। मुझसे पूछा गया है कि यार मेरा फर्स्ट एलिमेंट प्रिंट करके दिखा दो, तो क्या ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। एक लूप से करके दिखा देता हूँ। ये देखिए इतनी तो आपको आ गई है ना अब कोडिंग। यहाँ पे बस मेरे को एक छोटा सा लूप लगाना है। फॉर, अगर मैं लिखता हूँ फॉर नहीं, सिंपल ये लिख लो वाइल, क्योंकि हमें पता नहीं है, मान लेते हैं हमें पता ही नहीं है कितने एलिमेंट्स हैं Stack में, बस आप ये लिखो while stack dot size is greater than one. तो सिंपल एक काम करो, एस टी डॉट पॉप, मतलब Stack में से एक एक एलिमेंट आप उड़ाते रहो। इस लूप का क्या मतलब है, जब तक मेरा साइज वन से बड़ा है तो एक एक पॉप करते रहो, एंड लास्ट में जो एक एलिमेंट बचेगा वो मेरा फर्स्ट एलिमेंट होगा, राइट। ये देखिए अगर मैं प्रिंट करा के देखूँ तो ऐसे प्रिंट करते हैं ना अपने टॉप मोस्ट एलिमेंट को, एस टी डॉट पीक करके। तो आप ऐसे देखना, मैं अपने फर्स्ट एलिमेंट ला सकता हूँ इस कोड की मदद से, जो कि आएगा मेरा आंसर वन। चाहे तो देख लेना, रन करता हूँ, ये देखो वन आ गया आंसर। लेकिन प्रॉब्लम हो गई, हमारा Stack अब उड़ चुका है। ठीक है, अब अगर मान लीजिए मैं Stack को भी प्रिंट करता ना, मैं अपने पूरे Stack को भी प्रिंट करूँगा तो इतना सा Stack बचा है, देखो सिर्फ वन Stack है मेरे पास। ठीक है, तो ये एक परेशानी है, सिर्फ इतना ही मेरे पास Stack है। ठीक है, मान लीजिए आपको सेकंड एलिमेंट प्रिंट कराना है Stack का, तो सिंपल एक काम कीजिए, ये लिख दो। ठीक है, यहाँ पे मैं रन किया, तो आप देख सकते हो 23 आ गया सेकंड एलिमेंट और इतना ही Stack है। लेकिन इससे प्रॉब्लम यही हो रही है कि मैं परमानेंटली पॉप कर रहा हूँ और ये करना ज़रूरी है। जब तक मैं ऊपर का एलिमेंट पॉप नहीं करूँगा तो मैं उससे नीचे वाला एलिमेंट देख ही नहीं सकता। तो ये होती है Stack की एक प्रॉब्लम, ठीक है। एंड अगर मेरे को ये करना भी है, मेरे को ये काम मैंने जो किया सेकंड एलिमेंट अपना प्रिंट करा दिया इस चीज़ से करके, तो भी आप देख सकते हो यार यहाँ पे ऑर्डर ऑफ एन लग रहा है ऑपरेशन, राइट। अच्छा, एक और चीज़, जो Stack का साइज़ है ना यार, वो चेंज होते रहता है जब आप एलिमेंट ऐड करते रहते हो। जैसे मान लीजिए आपने Stack में वन पुश किया, फिर अगर आप इसका साइज़ प्रिंट कराते हो तो कुछ ऐसा सीन होगा कि लिखा आ जाएगा कि आपका साइज़ है वन, फिर आप टू पुश कराते हो तो टू आता है एंड सो ऑन, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वापस से सारी चीज़ें एक बार लिख के देखते हैं। यहीं पे सबको मैं एक बारी के लिए हटा देता हूँ एंड इन सब चीज़ों को एक बारी के लिए मैं वो कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ देखिए मैंने सिर्फ Stack बना रखा है, पहले साइज़ प्रिंट किया मैंने और फिर मैंने Stack भी प्रिंट किया, फिर मैंने क्या किया पुश वन, वापस से इन दोनों काम को करके दिखाता हूँ, ठीक है। साथ ही साथ मैं अपने साइज़ को प्रिंट करा लेता हूँ और अपने पूरे Stack को, फिर पुश 23 के बाद भी, पुश 90 के बाद भी, पुश 5 के बाद भी, पुश 34 के बाद भी। तो अब देखना क्या आंसर आएगा। रन किया तो देखिए पहले साइज़ ज़ीरो था, खाली Stack था, फिर साइज़ वन हो गया जब मैंने पुश किया वन को और मेरा क्या कहते हैं Stack ये बन गया। साइज़ टू हो गया, Stack मेरा ये बन गया। साइज़ तीन हो गया, Stack मेरा जब ये बना। साइज़ जब चार हुआ तो मेरा Stack ये बन गया। साइज़ पाँच हो गया और मेरा Stack ये बन गया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें यार ढंग से समझ आ रही होगी। इसको जूम कर देता हूँ थोड़ा सा, राइट। तो ये बहुत ही basic ऑपरेशन है हमारे Stack के ऊपर। अब Stack का एक और ऑपरेशन यहाँ पे क्या होता है यार, हमारा इज़ एम्प्टी वाला जो है ऑपरेशन, तो एक बार उसको भी देख लेते हैं कि वो क्या होता है। कि अगर मान लीजिए मैं यहीं पे प्रिंट करूँ, जब मैंने Stack बनाया, मैं करता हूँ साउट Stack डॉट, यहाँ पे देखो एम्प्टी का ऑप्शन आता है, ठीक है। इज़ एम्प्टी होता है वैसे तो यार, ये रहा बुलियन में वो देता है आंसर, सिर्फ एम्प्टी भी है। अगर मैं लिखता हूँ Stack डॉट इज़ एम्प्टी, तो ये एक बुलियन एक्सप्रेशन है, तो अब देखना है क्या आंसर देगा। स्टार्टिंग में रन किया तो ये फॉल्स दे देगा, सॉरी ट्रू दे देगा। क्यों? क्योंकि अभी Stack मेरा एम्प्टी है। और अगर मैं सेम चीज़ यहाँ पे ले जाऊँ कंट्रोल सी के बाद, पुश करने के बाद अगर मैं इसको पूछूँ आंसर तो ये फॉल्स दे देगा। क्यों? क्योंकि फॉल्स तब दिया क्योंकि यार मैं पुश कर चुका हूँ वन, फिर मैंने प्रिंट कराया कि क्या एम्प्टी है Stack, नहीं। तो अगर आपको बुलियन में एक्सप्रेशन चाहिए तो इसको हम कहते हैं Stack इज़ एम्प्टी. अब टेक्निकली स्पीकिंग इज एम्प्टी का हम काम कभी नहीं लेने वाले। क्यों? S T dot is empty का सिंपल मीनिंग है कि हमारा साइज अगर ज़ीरो है तो ये मेरे को ट्रू दे देगा, अगर ये साइज़ ज़ीरो नहीं है तो फॉल्स दे देगा, ठीक है। तो इसका कोई काम नहीं है, हम Stack डॉट साइज़ को ही यूज़ करने वाले हैं। वेरी वेरी सिंपल। अब यहाँ पे और, और भी ऑपरेशन है, एस टी डॉट फुल भी होता है, ठीक है, कि Stack हमारा क्या फुल है या फिर नहीं। बट जो हम अभी Stack यूज़ करने वाले हैं ना, आपने अभी तक नोटिस किया होगा कि इसमें हमारे कोई साइज़ लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। तो इसके कुछ फ़ायदे देखते हैं।
इसके कुछ फ़ायदे। Stack का पहला फ़ायदा जो हमने देखा, अनलिमिटेड साइज कह सकते हो आप, काइंड ऑफ अनलिमिटेड साइज, ठीक है, अनलिमिटेड साइज मतलब आप एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक पुश करते जाते हो, करते जाते हो, कर सकते हो। array में जैसे फिक्स होता है साइज, आपके array लिस्ट में क्या प्रॉब्लम होती है यार, साइज तो आपका वेरिएबल हो सकता है लेकिन वो ग्रो करता है array को, मतलब बार बार अगर array है भर गया तो डबल साइज का array बना देगा, ये भर गया तो इससे डबल साइज का array बना देगा, ऐसे ऐसा काम करता है आपका। लेकिन Stack में ऐसा कुछ नहीं है। Stack यूजुअली आप कह सकते हो इंटरनली कह सकते हो आप linked लिस्ट से, जब मैं आपको करके दिखाऊंगा ना इंप्लीमेंट, जैसे linked लिस्ट में भी अनलिमिटेड साइज आप कह सकते हो, तो Stack में भी आपका अनलिमिटेड साइज है। लेकिन linked लिस्ट में जो प्रॉब्लम्स होती थी कि मान लो आपको फिफ्थ एलिमेंट एक्सेस करना है तो आपको ऑर्डर ऑफ एन ऑपरेशन में करना पड़ता था, जबकि array में ऑर्डर ऑफ वन होता है। Stack के अंदर तो बहुत ही प्रॉब्लम है यार। linked लिस्ट में कुछ हम कंपैरिजन देखते हैं कि भाई यहाँ पे हमारा जो Arrays है, सबसे पहले तो Arrays में मान लीजिए कि मेरे को एलिमेंट को गेट करना है, यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लिख देता हूँ गेट, मान लीजिए first second third fourth element get करना है, ऑर्डर ऑफ वन में आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। पर अगर मैं बात करूँ हमारे linked लिस्ट की, तो यहाँ पे आप ऑर्डर ऑफ एन में गेट कर सकते हो क्योंकि आपको ट्रैवल करना पड़ता है, लेकिन ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है। इनफैक्ट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज़ एंड गेट करने के लिए, ठीक है, गेट करने के लिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज़ हमारी ये है। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है वो भी देख लेते हैं। स्पेस मतलब एक्स्ट्रा स्पेस मैं कितना यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, एक्स्ट्रा तो कोई स्पेस यूज़ नहीं कर रहा है array में, तो इनफैक्ट सीधा उठा लो। अब linked लिस्ट के अंदर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो ऑर्डर ऑफ एन लगती थी, मान लो ये मेरी लिस्ट है और मेरे को थर्ड एलिमेंट एक्सेस करना है तो मेरे को डॉट नेक्स्ट डॉट नेक्स्ट करना पड़ता था, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा स्पेस तो नहीं लगता था। ऑर्डर ऑफ वन बोलता हूँ मैं अगर एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लग रहा तो। linked लिस्ट में भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लग रहा। लेकिन यार Stacks तो बहुत ही प्रॉब्लम वाली बात है। Stack में मान लो आपको थर्ड एलिमेंट एक्सेस करना है, जो कि मैंने आपको समझाया यहाँ पे, तो भाई ऑर्डर ऑफ एन टाइम तो लग ही रहा है, आपका स्पेस भी ऑर्डर ऑफ एन ही लगेगा। क्यों? एक बात समझिए, जब आप पूरा Stack गेट का मतलब आप कह सकते हो एक तरीके से, जब पूरा Stack भी प्रिंट कर रहे थे, या फिर मान लो थर्ड एलिमेंट आपको Stack का चाहिए, आपका ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग Stack है, ठीक है, वन टू थ्री फोर, तो आपको यहाँ से आपको थर्ड एलिमेंट चाहिए था जैसे आपने किया था पुश उस ऑर्डर में, तो इसके लिए, या सेकंड एलिमेंट चाहिए था मान लीजिए, तो उसके लिए आपको पहले इस फोर को बाहर निकाल के कहीं रखना पड़ेगा, थ्री को बाहर निकाल के कहीं रखना पड़ेगा, फिर अपने टू को एक्सेस कर, करोगे जो भी आप इसके साथ काम करोगे, फिर वापस से थ्री को यहाँ डालना पड़ेगा, फोर को यहाँ। तो ये जो मैंने रखे है उठा के कहीं किसी पर्टिकुलर स्पेस में, हो सकता है array में, linked लिस्ट में या किसी Stack में, हम देखेंगे अभी सेव करके रखेंगे, तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम है यार, ठीक है। array तो बहुत ही तगड़ा है यार, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाड़ है इसकी, linked लिस्ट में तो देखो यहाँ प्रॉब्लम है, Stack में तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। लेकिन एक्चुअली ना इसको हम प्रॉब्लम नहीं कंसिडर करते, हम मानते हैं कि यार Stack हमें एक डिसिप्लिन देता है, हमें एक डिसिप्लिन देता है, क्योंकि इसमें इतनी सारी बंदिशें हैं कि हम सिर्फ सब कुछ सिर्फ टॉप एलिमेंट के साथ ही सारी चीज़ें कर सकते हैं। एक्सेस भी हम उसी को कर सकते हैं, हम इंसर्ट भी टॉप पे कर सकते हैं, हम डिलीशन भी टॉप से कर सकते हैं। तो कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चंस हम ऐसे डिसिप्लिन के साथ करना चाहेंगे कि हम सिर्फ ऐसा काम करें कि Stack से हमारा काम हो जाए, और क्योंकि Stack के तीनों ऑपरेशन ऑर्डर ऑफ वन में होते हैं, जो basic ऑपरेशन होते हैं, तो इसलिए ये एक डिसिप्लिन प्रोवाइड करता है। इसको ऐसे देखना इस नज़र से, ठीक है। array क्या है कि भाई सब कुछ आपको बना बनाया दे रखा है। ऑफकोर्स लिमिटेशंस भी है इसकी, साइज फिक्स्ड है, यहाँ पे साइज वेरिएबल है, यहाँ पे भी वेरिएबल है, लेकिन ये और भी ज़्यादा बंदिश देता है, ठीक है। आ जाते हैं हम इधर और थोड़ा थोड़ा देखते हैं। हमने Stacks के यार फंक्शंस तो देख लिए, basic फंक्शन, ऑक्सिलरी फंक्शन भी देख लिए। ये जो साइज़ होता है ना, ये जो हमारा एस टी डॉट साइज़ होता है, यहाँ लिख देता हूँ यार, फंक्शन नहीं लिखे थे मैंने, एस टी डॉट साइज़ हो गया, ये मेरे को साइज़ रिटर्न करके दे देगा। S T dot S T dot is empty तो बिल्कुल ही सेम है, S T dot is empty, तो ये बुलियन रिटर्न करता है, याद रखना, ये बुलियन रिटर्न करके देगा और ये भी ट्रू और फॉल्स में से देता है मेरे को। फिर होता है हमारा S T dot is full, आप बना सकते हो इस ऑपरेशन को। वैसे तो यार Stack कभी हमारा फुल नहीं होता, लेकिन जब हमारी मेमोरी भर जाएगी, मान लो मैं बहुत सारे एलिमेंट्स इंसर्ट करे जा रहा हूँ, करे जा रहा हूँ, करे जा रहा हूँ, तो कभी कभी मेरे को एरर आ सकता है। उस एरर का नाम पता है क्या होता है? आप सबने सुन रखा होगा, ये तो पक्का सुना होगा, Stack आपको नहीं भी पता होगा ना कभी, तो ये आपने ज़रूर सुना होगा ये वर्ड Stack ओवरफ्लो। इनफैक्ट ये वेबसाइट भी आपने विजिट करी होगी, जैसे गीक्स फॉर गीक्स होता है तो Stack ओवरफ्लो नाम की एक बहुत फेमस वेबसाइट है। तो ओवरफ्लो का मतलब होता है कि मान लीजिए हमारा Stack है, हम इंसर्ट करे जा रहे, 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 मेमोरी खत्म, तो और चीज़ें नहीं डाल सकते, आपको एरर मिल जाएगा। या फिर आपने खुद का एक ऐसा Stack इंप्लीमेंट किया है Arrays के थ्रू, जब मैं दिखाऊंगा Implementation अभी, तो वो फिक्स अमाउंट ऑफ डेटा ही आप उसमें डाल सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है यार हमारे Stack के बारे में। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और एक काम करते हैं, मैंने basic Stack तो आपको यहाँ पे सिखाई दिया, अब एक काम करते हैं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बहुत basic basic से क्वेश्चन, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे आप किसी पर्टिकुलर एलिमेंट के इंडेक्स को एक्सेस कर सकते हो without deleting all the elements, या फिर अगर डिलीट कर रहे हो तो प्रिजर्विंग दी एलिमेंट्स, ठीक है। तो शुरू करते हैं एक एक करके, पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, डरना मत, बहुत सिंपल है। कॉपी Stack, ठीक है, आपको क्या करना है, एक Stack में से दूसरे Stack में सेम ऑर्डर में सारी चीज़ों को डालना है। फॉर एग्जाम्पल आपको Stack दे रखा है कुछ ऐसा, ठीक है, एग्जाम्पल आपको ऐसा दे रखा है Stack, इसमें एलिमेंट्स है वन टू थ्री फोर, तो आपको क्या करना है, मान लीजिए ये आपका दूसरा Stack है ब्लू कलर का, इसमें भी आपको इसी तरीके से वन टू थ्री फोर इसी ऑर्डर के अंदर डालना है सारे एलिमेंट्स को, ठीक है, इसमें से इसमें उठा के डाल दो। ये आपको काम करना है, कॉपी करना है। इनफैक्ट कॉपी क्या, इसको हम कह सकते हैं मूव बोल दो आप, कुछ भी कह दो मूव, ठीक है, कॉपी स्लैश मूव, क्योंकि हम डिलीट करेंगे इसमें से। जैसे कि आप जानते हो इसमें एलिमेंट हटाने के लिए, मतलब एक्सेस करने के लिए हमें डिलीट करना पड़ता है, वो तो हमने देख लिया, ठीक है भाई। तो सबसे पहले देखते हैं कॉपी Stack. अगर हम ये काम करें प्रॉब्लम यहाँ पे पता है क्या आती है, हम एक्सेस सिर्फ इसको कर सकते हैं एक बारी के लिए, ठीक है। तो मान लीजिए हम इसमें से सारे एलिमेंट्स इसमें डाल रहे हैं, तो एक बारी के लिए क्या, क्या मैं ये कर सकता हूँ? पॉसिबल ही नहीं है। आपको इसी को लेना पड़ेगा। मान लो मैंने इधर डाल दिया, ठीक है, मैंने इधर डाल दिया ये एलिमेंट, फिर मैंने ये लिया, ये एलिमेंट मैंने इधर डाल दिया, फिर मैंने ये लिया, तब जाके ही टू को एक्सेस कर पाऊंगा। जब तक मैंने ये नहीं हटाए तो मैं एक्सेस ही नहीं कर सकता। फिर मैंने टू को लिया, टू को डाल दिया, फिर मैंने वन को लिया, वन को डाल दिया। अरे यार ये तो ऐसा नहीं है, ये वाला Stack तो मेरा ऐसा था, तो मैंने रिवर्स ऑर्डर के अंदर तो डाल दिया, रिवर्स ऑर्डर के अंदर तो मैं डाल दिया, ये तो मैंने देख लिया, लेकिन मेरे को सेम ऑर्डर में डालना है। तो चलिए देखते हैं इस चीज़ को। पर सबसे पहले हम इसी चीज़ का एक बार कोड करके देख लेते हैं ताकि आप थोड़े से यूज टू हो जाओ। Basics of Stacks में आते हैं, Stacks के अंदर, ठीक है, Stacks के अंदर हम आते हैं और एक नई फाइल बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे stacks new Java class and हम लिख लेते हैं कॉपी Stack या move stack in same order, ठीक है। यहाँ पे कॉपी भी लिख देता हूँ मैं, इन अनदर Stack, ठीक है, डॉट Java. तो शुरू हो जाते हैं यहाँ पे, सारी चीज़ें वापस से लिखेंगे हम। सबसे पहले हम लिख लेते हैं पी एस वी एम, फिर हम लिखेंगे एक Stack बनाएंगे अपना। तो देखो अपने आप आ गया ऊपर Stack इंटीजर, ठीक है, यहाँ पे लिखो integer S T is equal to new. देखो सब कुछ तो खुद ही लिख देता है इंटेलिजे आइडिया, आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ती कुछ, ठीक है। तो सबसे पहले हम कुछ एलिमेंट्स यहाँ पे ले लेते हैं। अब एक और चीज़ यार, क्या आप इनपुट ले सकते हो Stack का, मतलब लूप्स के थ्रू, कि आपको पांच एलिमेंट्स इंसर्ट करने हैं मान लीजिए Stack में पांच एलिमेंट्स, तो क्या आप वो कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो यार, आपको इनपुट लेके दे लेते हैं। सबसे पहले तो लिख लेते हैं, ये ले लेते हैं इंट एन, ठीक है, फिर यहाँ पे लिख लेते हैं हम साउट और लिख लेते हैं enter the number of elements, enter the elements you want to, you want to insert, ठीक है। एक बार के लिए इसको हटाते हैं, enter the elements you want to insert. इसके बाद हम सबसे पहले जितने एलिमेंट्स डालने हैं उसको इनपुट ले लेते हैं। इनपुट लेने के लिए हमें दो काम करने पड़ते हैं। क्या? सबसे पहले तो यार यहाँ पे लिखना होता है import java dot util dot scanner, ठीक है, अगर आपको याद हो तो। और फिर आपको यहाँ पे एक चीज़ लिखनी पड़ती है, क्या, इनफैक्ट सबसे ऊपर ही लिख लेते हैं, एक स्कैनर बना लेते हैं, scanner S C is equal to new scanner, and यहाँ पे आप लिखोगे सिस्टम डॉट इन। बहुत बढ़िया, हमने ना वेरिएबल लिया, फिर हमने लिखा हमें क्या चाहिए, फिर आप इनपुट ले लो। इनपुट ऐसे लेते हैं n is equal to S C dot next int, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद आप एक लूप चला लो, for int i is equal to one, i less than equal to n, i plus plus. मुझे पांच एलिमेंट्स को इनपुट लेके Stack में पुश कराना है, तो मैं यूजुअली यहाँ पे एक इंटीजर वेरिएबल को इनपुट लूंगा। कैसे, ये देखिए, मैं लिखूंगा हमेशा int x is equal to S C, यहाँ पे लिखूंगा int x is equal to S C dot, यहाँ पे लिख दूंगा नेक्स्ट इंट, एंड जो भी मैंने यहाँ पे इनपुट लिया वेरिएबल, बाद में अपने Stack में, बाद में अपने Stack में उसी को पुश करा दूंगा, Stack डॉट पुश एक्स, एक नंबर पुश करता हूँ ना इसमें, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पे और एक और चीज़ लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं जब मैंने एन को इनपुट लिया, एंटर द एलिमेंट्स, ठीक है, एंटर द एलिमेंट्स यू, और यहाँ पे एक चीज़ भूल गया मैं, यहाँ पे मेरे को लिखना था enter the number of elements, number of elements you want to insert, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं और एक बार इसको फिर Stack को प्रिंट करा के देखेंगे after this sout S T, दिखाता हूँ आपको। तो इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, रन दबाते हैं। तो अच्छा, इसको रन दबाना, ये देखिए गलती ये हो जाती है हमेशा, इसको कह रही है enter the number of elements you want to insert. तो मैं कहता हूँ यार enter the number of elements, मैं दे रहा हूँ यार पाँच, ठीक है। एंटर दी एलिमेंट्स, मैं एलिमेंट्स देता हूँ one two three four five. तो देखो Stack हमारा आ गया one two three four five, print हो गया ऐसे, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही काम हो रहा है, ऐसे हम यूज़र से इनपुट ले सकते हैं। ये बस basic चीज़ आपको सिखा रहा था, ज़्यादा कोई हाईफाई यहाँ पे चीज़ नहीं है, ठीक है। इसको हम ऐसे ही रखते हैं, enter the number of elements, सिर्फ इतना कर देते हैं, ठीक है, enter the number of elements, इस चीज़ को हम देख लेंगे। अब मान लीजिए ये मैंने एक Stack बना लिया है, मेरे को इसके एलिमेंट्स दूसरे Stack में डालने हैं रिवर्स ऑर्डर में, तो वो करना बहुत ज़्यादा सिंपल है। मैं कैसे करूँगा, एक वाइल लूप के थ्रू कर सकता हूँ, ठीक है। और यूज़र से एक बार इनपुट हम हटा लेते हैं एक बारी के लिए इस चीज़ को, और हम बस सिर्फ ये कर लेते हैं एस टी डॉट पुश, पहले हमने दे दिया वन, और कॉपी पेस्ट कर लेते हैं सारी चीज़ें, और यहाँ पे ये तो one two three four five, ठीक है। एक बार प्रिंट करा के दिखाता हूँ आपको, Stack हमारा ये है वन टू थ्री फोर फाइव। इसी को रिवर्स ऑर्डर में करने के लिए यहाँ पे कोड लिख लेते हैं रिवर्स ऑर्डर। रिवर्स ऑर्डर में अगर मेरे को किसी Stack के अंदर डालना है तो उसको कैसे डालते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे आप सिंपल एक चीज़ लिख सकते हो, क्या, एक नया Stack बनाओगे यार ऑफ कोर्स, तो एक नया Stack बना लेते हैं जिसका हम नाम लिख लेते हैं आर टी, जैसे वो Stack एस टी था, यहाँ पे मैंने रख दिया यार आर टी, कुछ भी आप नाम दे सकते हो, ए आर आर, जो भी आपका मन है। अब आपको पहले वाले के कंटेंट्स दूसरे में डालने हैं तो आपको फॉर लूप की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पे पाँच साइज है ना, आपको ये करना ही नहीं है, ये तो आप देखो कर सकते हो, आप ये तो ऑफकोर्स कर सकते हो, लेकिन इससे बेटर है वाइल Stack का साइज एस टी डॉट साइज जब तक मेरा ज़ीरो से ज़्यादा नहीं है, मतलब ज़ीरो से ज़्यादा नहीं है, तो आप सिंपल एक काम करो, सबसे पहले जो ऊपर एलिमेंट पड़ा है उसको क्या हम एक्सेस कर सकते हैं? यस। कैसे? वो एलिमेंट ये होगा, मान लीजिए S T dot peek, peek करके हम ऊपर का एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उसको हटाना है। अब जैसे ही मैंने एक्सेस कर लिया तो एक काम कीजिए, नए Stack के अंदर पुश करा दो उस एलिमेंट को और फिर अपने पुराने Stack में से उस एलिमेंट को निकाल दो, पॉप, ठीक है। ये काम अगर आप करोगे एंड एट दी एंड आप प्रिंट करोगे अपने इसको, तो एक चीज़ देखना, आर टी वाले Stack को, तो हमारा रिवर्स हो जाएगा। ये देखिए ये Stack था और ये जो दूसरा Stack है ये आर टी Stack है जिसमें रिवर्स ऑर्डर के अंदर एलिमेंट्स हमारे डल चुके हैं। वेरी वेरी सिंपल। ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि कभी कभी हमें साइज़ नहीं पता होता, तो बस Stack डॉट साइज़ का वेरिएबल से हमेशा आप साइज़ निकाल सकते हो। सिर्फ ये सीधा ये करो, जब तक इसका साइज़ जीरो से बड़ा है तो ऊपर के एलिमेंट को निकालो, ऊपर के एलिमेंट को आर टी में पुश करो और फिर उसको हटा ही दो। अच्छा यहाँ पे ना यार एक और तरीका है बहुत ही बढ़िया, क्या आपको ये लाइन और ये लाइन लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो हमारा पॉप फंक्शन होता है ना उसका एक और काम होता है। एस टी डॉट पॉप का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि Stack के ऊपर वाले को एलिमेंट को हटा दो, उस एलिमेंट की वैल्यू भी उसके पास रहती है। क्या मतलब, ये देखिए, अगर मैं बस एक लाइन लिखूं आर टी डॉट पुश, बड़ी ध्यान से देखना, एस टी डॉट पॉप, तो क्या वैलिड है? हाँ, और सेम आंसर देगा, देखिए बिल्कुल सेम आंसर दिया है। एक्चुअली में होता क्या है यार, R T dot push S T dot pop का ये मीनिंग होता है। अभी के लिए मान लीजिए मेरा Stack है one two three four five, ठीक है, सबसे ऊपर मेरा फाइव एलिमेंट है जो टॉप पे एलिमेंट है बिल्कुल प्रेजेंट। तो इसने देखा क्या Stack का साइज जीरो से बड़ा है, हाँ पाँच है, फिर अंदर गया। दूसरे Stack में जो खाली Stack है मेरा नया Stack है ना बिल्कुल, इसमें डाल दो एस टी डॉट पॉप। तो इसके दो ऑपरेशन होते हैं, एस टी डॉट पॉप का मतलब एक तो जो ऊपर एलिमेंट है उसको उठा के भी लाओ फाइव, उसको पुश भी कर दो, ठीक है, जो भी आपको दे रखा है प्रिंट पुश जो आपको करना है, साथ ही साथ हटा भी दो Stack में से। तो आप बोलोगे पीक का क्या काम है, फिर कभी कभी आता है जब हमें हटाना नहीं होता एलिमेंट, ठीक है, तो याद रखना इस चीज़ को, ये भी हम काम कर सकते हैं यहाँ पे। अच्छा ये चीज़ तो देख ली, लेकिन क्वेश्चन तो हमने सॉल्व किया नहीं। हम ये चाहते थे, ये तो हम चाहते ही नहीं थे ना यार, हम तो ये चाहते थे इधर देखो कि अगर ये मेरा Stack है, ये अगर मेरा Stack है, मान लीजिए एस टी और ये Stack है आर टी, तो मेरे को सेम ऑर्डर में डालने थे यार, तो वो काम हम कैसे करें, यूजिंग अनदर Stack, ठीक है। अगर आपका अभी तक दिमाग नहीं चला तो कोई बात नहीं, इसको इधर लिख दो, आप एक और Stack बना लो, मान लीजिए ग्रीन कलर का ये रहा Stack, इसका नाम रख दो जी टी, या कुछ भी रख सकते हो आप, मर्जी है आपकी, जो भी आपका मन करे। पहला आपका पता है क्या काम होगा, इस Stack के कंटेंट्स को एम्प्टी करके इसमें डाल दो, तो ऐसे ही एम्प्टी होगी, ठीक है, ये इधर गया, ये इधर गया, ये इधर गया, ठीक है आपका, और फिर फाइनली वन मेरा इधर चले गया। फिर आप एक काम करो, इसके कंटेंट्स को, क्योंकि ये रिवर्स ऑर्डर में आ गया, वापस से एम्प्टी कर दो, ये लो वन इधर गया, टू इधर गया, थ्री इधर गया, फोर इधर गया। कितना बढ़िया नहीं बता दिया मैंने आपको यहाँ पे, मज़ा नहीं आ गया, देखो बढ़िया, ठीक है। तो ऐसे हम ये सारी चीज़ों को सॉल्व करते हैं। उल्टे ऑर्डर में आ गया ना, मतलब बिल्कुल सही सेम ऑर्डर में वन टू थ्री फोर ही था। तो with the help of an extra stack we can do it, ठीक है। या फिर आप रिकर्जन से भी कर सकते हो, लेकिन रिकर्जन में भी एक्स्ट्रा Stack यूज होता है। इधर आ जाते हैं, मान लीजिए हमें ये क्वेश्चन करना है, तो हम इसका नाम जी टी रख लेते हैं एक बारी के लिए, और जब तक हमारे Stack का साइज एम्प्टी नहीं होता तो हम जी टी के अंदर पुश करा देंगे Stack के एलिमेंट्स। अब हमारा Stack खाली हो गया है और जी टी में हमारे वो रिवर्स ऑर्डर में एलिमेंट्स आ गए हैं।
अब एक काम कीजिए, वापस से Stack बनाइए जिसमें आपको सेम ऑर्डर में डालना था। इसका नाम आप रख दो यार आर टी, ठीक है, एंड वापस से एक लूप चलाओ। जब तक आर टी के elements R T dot size zero से बड़ा है, इसमें एलिमेंट्स है, तब तक आप, सॉरी जब तक जी टी के, तब तक आप आर टी में पुश करा दो, आर टी में पुश करा दो जी टी डॉट पॉप, ठीक है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। और लास्ट में आर टी को प्रिंट करा दो। देखिए रन करते हैं, रन किया तो देखो सेम, ठीक है, पहले Stack ये था, फिर Stack ये बन गया। अच्छा एक और चीज़ यार, यहाँ पे अगर मैं लास्ट में एस टी को प्रिंट कराऊँ तो एम्प्टी Stack आएगा, क्योंकि अब खाली हो चुका था, ये देखिए खाली हो चुका था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, हम खाली भी करते जा रहे हैं Stack को साथ में ही। बहुत बढ़िया यार, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। अच्छा आगे बढ़ने से पहले अगर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा जो मेरे दिमाग में आ गया गलती से, कि अगर आपको Stack में एलिमेंट्स दे रखे हैं इसी ऑर्डर में वन टू थ्री फोर में, और आपको क्या करना है, रिवर्स ऑर्डर में अपने इसी Stack के अंदर ऐसे फोर थ्री टू वन डालना है, तो वो कैसे कर सकते हो आप? Again with the help of these two stacks, दो Stacks के इस्तेमाल से आप वापस से इसमें रिवर्स में चीज़ें डाल सकते हो। कैसे, यहाँ पे देखिए, मैं एक काम करूँगा, पहले यहाँ पे डालूंगा फोर, फिर डालूंगा थ्री, फिर डालूंगा टू, फिर डालूंगा वन, फिर वापस से इसमें मैं सेम ऑर्डर में डालूंगा one comma two comma three comma four, और फिर यहाँ से मैं यहाँ ले आऊँगा four comma three comma two comma one, ठीक है। तो इसका पूरे ऑपरेशन का जो हमारा कॉस्ट लगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज़ की हमने बात नहीं की थी, तो अगर मैं सिर्फ कॉपी Stack की बात करूं कि एक से बिल्कुल दूसरे ऑर्डर में अगर मेरे को डालना है, तो टोटल मेरे एन स्टेप्स लगे, सबसे पहले इसमें खाली करने में, फिर इसमें खाली करने में, तो ऑर्डर ऑफ टू एन यानी कि ऑर्डर ऑफ एन ऑपरेशन में मैं ये कर सकता हूँ। और रिवर्स ऑर्डर में अगर मेरे को सेम Stack के अंदर वापस से चीज़ें डालनी है तो सेम मैंने काम किया कि जब मैं सबसे पहले इसको मैंने यहाँ रिवर्स में डाला था, ठीक है, फिर यहाँ पे इसको नॉर्मल ऑर्डर में डाल दिया, फिर वापस से एक बार करता हूँ तो रिवर्स ऑर्डर में चीज़ें आ जाती है, ठीक है। तो सेम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, बस ऑर्डर ऑफ थ्री एन आ जाएगा, एक और स्टेप बढ़ जाएगा। अच्छा रिकर्जन में कुछ लोग कहते हैं रिकर्जन से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, लेकिन भाई उसमें भी सेम स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी, सेम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी, उसकी हम थोड़ी देर में बात करेंगे, उससे भी हम कर सकते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, insert at the bottom slash any index. मान लीजिए कि हमारे पास बना बना हमारा एक Stack है, ये रहा, जिसमें एलिमेंट्स पहले से डाले हुए हैं वन टू थ्री फोर, लेकिन मुझे बॉटम में फाइव इंसर्ट करना है, यहाँ पे बिल्कुल पाँच को इंसर्ट करना है, तो क्या कर सकते हैं ऐसे में, क्या यहाँ पे पाँच को इंसर्ट कर सकते हैं बिल्कुल बॉटम में? बिल्कुल, again using one more stack. तो अगर आप एक और Stack बना लेते हैं, ठीक है, जिसका आप नाम रख देते हैं मान लीजिए आर टी, तो आप सिंपल एक काम करो, लूप लगा लो सिंपल कि वाइल, जैसे मैंने प्रिंट करके नहीं दिखाया था कि अगर मान लीजिए मेरे को फर्स्ट एलिमेंट प्रिंट कराना है तो मैं क्या बोलता था, वाइल Stack का साइज जब तक वन से बड़ा है, तो यहाँ पे अगर आपको बॉटम में इंसर्ट कराना है तो आप बोलो जब तक ये ज़ीरो से ज़्यादा है तो एक काम करो आर टी में पुश करते रहो, आर टी में पुश कर दो अपने Stack का टॉप मोस्ट एलिमेंट बार बार, ठीक है। और पॉप भी हो रहा है साथ में, तो इसका मतलब हट भी रहा है। तो हम क्या करेंगे यार, पहले फोर को यहाँ डाला, थ्री को यहाँ डाला, टू को यहाँ डाला, वन को यहाँ डाला। अब आपको जो भी एलिमेंट इंसर्ट करना है, मान लीजिए यहाँ पे फाइव रखना है, तो पहले यहाँ पे फाइव को ले आओ, फिर वापस से इसको इसमें खाली कर दो, ठीक है, ध्यान रखना, वापस से इसको इसमें खाली कर दो। इसको खाली किया, इसको खाली किया, इसको खाली। तो आप देख सकते हो इंसर्शन में एक तो आपका टाइम भी ऑर्डर ऑफ एन लग रहा है, वो भी टू एन, और आपका स्पेस भी extra stack, extra stack, extra stack, extra extra space of order of n आप यहाँ पे यूज कर रहे हो। सिमिलरली अगर आपको मान लो किसी इंडेक्स पे डालना है Stack के एलिमेंट को, अगर मैं मान के चल लेता हूँ पहले से ही, ठीक है, मैं इंडेक्स को अगर जीरो बेस इंडेक्सिंग मानूँ और मैं ये कहता हूँ कि ये मेरा जीरोथ इंडेक्स है, ये वन है, ये सेकंड इंडेक्स है, ये थर्ड इंडेक्स है, और मुझे ये बोला जा रहा है कि यार अपने फर्स्ट इंडेक्स पे एक एलिमेंट को इंसर्ट कर दो, इसका मतलब होता है कि इसके बीच में ज़ीरो के बाद एक एलिमेंट को यहाँ पे इंसर्ट करो। तो यहाँ पे आप सीधा एक फॉर लूप लगा सकते हो, वाइल लूप सॉरी, कि जब तक मेरा Stack का साइज़, अगर आपको फर्स्ट पोजीशन पे डालना है तो आप लिखो अगर Stack का साइज़ मेरा वन से बड़ा है जब जब, तब तक रखो, और फिर एकदम से उस एलिमेंट को इंसर्ट कर दो जो आपको डालना है, जो भी नंबर आपको इंडेक्स दे रखा होगा, एंड सो ऑन। आप यहाँ पे काम कर सकते हो। एक बार देख लेते हैं, इंसर्शन का एक कोड बना लेते हैं ना यार, यहाँ पे Stacks पे आ जाते हैं, एक नई फाइल, ठीक है, insertion, insertion in stack dot Java, यहाँ पे लिख लेते हैं अपना पी एस वी एम और अपना Stack बना लेते हैं यार, Stack, और एक बार चीज़ें कॉपी कर लेते हैं। मान लीजिए यही हमारा Stack है, यही हमारा Stack है, ठीक है, एक बार प्रिंट भी करा लेंगे इसको, कॉपी पेस्ट, ठीक है, दिस इज आवर Stack. हमने एक बार Stack को प्रिंट करा के देखते हैं चीज़ें सही चल रही है नहीं। ये देखिए बिल्कुल सही चीज़ें चल रही है। अब मेरे को क्या करना है, मान लीजिए मुझे एक रैंडम इंडेक्स दे रखा है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इंट आई डी एक्स, जहाँ पे मेरे को एक नंबर इंसर्ट करना है, और मान लीजिए मुझे इंडेक्स मिला हुआ है टू और वो नंबर भी मुझे मिल रखा है, मान लीजिए वो नंबर है int x is equal to seven, कोई भी नंबर हम ले लेंगे। तो मैं चाहता हूँ जो मेरा one two three four five ऐसे बना है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो अब नीचे या मतलब सेकंड इंडेक्स पे जीरो वन टू, वहाँ मेरा सेवन आ जाए, ठीक है, सेकंड इंडेक्स पे मेरा सेवन आ जाए। This is the zeroth index, this is first, this is second. Three की जगह सेवन आए और थ्री आगे खिसक जाए, रिप्लेस नहीं कर रहा मैं, बीच में इंसर्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ये वाला काम है। तो इसको करने के लिए सिंपल आप एक दूसरा Stack बनाइए, आप एक दूसरा Stack बनाइए। यूजुअली मैं देखो कॉपी पेस्ट करता हूँ, बार बार लिखते नहीं हम, जिसका आप नाम दे दीजिए आर टी या कोई भी Stack, जिसमें आपको एक बारी के लिए बस टेम्प भी नाम दे सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट जैसे हम टेम्प वेरिएबल रखते हैं ना, टेम्परेरी Stack जिसमें आप चीज़ों को डालोगे, तो आप लिखो वाइल जब तक मेरा Stack का जो साइज़ है, जैसे कि मैंने देखा, जब तक मेरा Stack का जो साइज़ है वो उस इंडेक्स से बड़ा है, इक्वल भी नहीं बड़ा है, तो एक काम कीजिए, अपने टेम्परेरी Stack के अंदर पुश करते जाइए, पुश करते जाइए अपने नॉर्मल Stack के एलिमेंट्स और उनको हटाते भी जाइए साथ साथ। तो ये दोनों काम एक लाइन में हो रहे हैं, टेम्प डॉट पुश सीधा हो रहा है। फिर जब ये काम हो गया तो मैं उस पोजीशन पे आ चुका हूँ कि Stack के वो वाले एलिमेंट्स हट चुके हैं। अब सिंपल एक काम कीजिए, एस टी डॉट पुश, जो भी आपका एक्स एलिमेंट है एक्स को पुश कर दीजिए। फिर वापस से अपने आर टी के एलिमेंट्स को एस टी में भी वापस लाना है, तो मैं एक और लूप लगाऊंगा वाइल कि भाई आर टी डॉट साइज मेरा, R T dot sorry R T था ही नहीं मेरा, जो मेरा टेम्परेरी डॉट साइज जब तक मेरा टेम्प डॉट साइज हमारा ज़ीरो से बड़ा है, जब तक खाली नहीं हो जाता, तो एक काम कीजिए आप पुश करते जाइए अपने नॉर्मल Stack के अंदर, Stack डॉट पुश अपना ये वाला एलिमेंट कौन सा है, टेम्प डॉट पॉप, इसमें से निकाल के इसमें डालते जाइए। फिर लास्ट में एक बार वापस से हम प्रिंट करा देते हैं साउट और यहाँ पे Stack. तो आप देखना बिल्कुल सही चलेगा कोड। रन किया, वन टू थ्री फोर फाइव था और मैं इस थ्री की जगह देखो यहाँ पे सेवन आ गया, ठीक है। सिमिलरली अगर आप मान लो कि मेरे को डालना है ट्वेल्व और अपने जीरोथ इंडेक्स पे सबसे आगे, तो काम हो जाएगा। ये देखिए रन करता हूँ, देखो आ गया ट्वेल्व आ गया जीरोथ इंडेक्स पे, ठीक है। तो आप ये सारा काम कर सकते हो। ऑफकोर्स अगर आप इंडेक्स ही ऐसा दे दो, मेरे को तो सेवेंथ इंडेक्स पे ट्वेल्व डालना है, तो सेवन तो है ही नहीं यहाँ पे, zero one two three four बाहर आ गया, तो यहाँ पे दिक्कत आ जाएगी। आप देखना एरर आएगा। रन किया तो अच्छा ट्वेल्व सबसे ऊपर ही आ गया। अच्छा ये इसलिए हो रहा है एक्चुअली में कि जब तक ये इससे इंडेक्स से ज़्यादा ही हमेशा ही रहेगा ना, तो ये पॉप ही नहीं होगा, ठीक है। तो एरर नहीं आया, एरर इसलिए नहीं आया क्योंकि Stack का साइज़ वैसे में नहीं जा रहा था, ठीक है, पुश नहीं हो रहे थे। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, ये चीज़ हमसे हो गई। अब हम किसी भी इंडेक्स पे डाल सकते हैं और इंसर्ट कर सकते हैं। अब एक बार हम देखते हैं कि डिलीट कैसे कर सकते हैं किसी गिवन इंडेक्स पे, या फिर बॉटम में हम एलिमेंट को डिलीट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यार हमने ये अभी तक क्या देखा कि इंसर्ट एट बॉटम या फिर एनी इंडेक्स कैसे होता है। अब एक बार देख लेते हैं कि Stack में अगर मान लो आपने एलिमेंट्स पुश कर रखे हैं तो उनको प्रिंट कैसे करते हैं। मतलब प्रिंट करो बिना Stacks के एलिमेंट्स को निकाले या फिर निकाल के वापस डाल के। मतलब कि मान लीजिए आपके पास यही वाला Stack है, ठीक है, आपके पास यही वाला Stack है। इंडेक्सिंग मैंने यहाँ पे लिख रखी है, ऑल्दो उसका मतलब नहीं है अभी इस बात से, बट यस हमें एक बात पता है, Stacks में जब भी एलिमेंट्स होते हैं तो हम उसका साइज़ तो हमेशा निकाल सकते हैं, Stack अपने पास उसका साइज़ रखता है। मैं कह रहा हूँ मेरे को ये सारे एलिमेंट्स प्रिंट करने हैं, और कहाँ से लेकर बॉटम टू टॉप, मतलब जो पहले एलिमेंट प्रिंट किया था वन टू थ्री फोर, तो मैंने आपको बताया कि सिर्फ अगर मैं करता हूँ system dot out print dot L N stack का नाम, तो ये चीज़ प्रिंट हो जाती है।
लेकिन ये एक्चुअली में हो कैसे रही है, मतलब आपसे एक क्वेश्चन है मेरा, एक फंक्शन बना के दिखाओ ताकि ये प्रिंट हो जाए। क्योंकि अगर मैं फोर को निकालता हूँ एक बार के लिए तो फोर ही एक्सेस हो सकता है ना, तो थ्री टू वन कहाँ से आए? तो यार इसका जुगाड़ होता है हमारा क्या, वही एग्जैक्टली सेम चीज़ जो मैंने बताई थी, एक दूसरा Stack बनाओ यार आर टी नाम से, ऑलमोस्ट सेम चीज़ें होगी। और अब मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको प्रिंट करने हैं इसी ऑर्डर में, नॉर्मल ऑर्डर में अपने सारे एलिमेंट्स, और वापस से इसी Stack में वो आ भी जाए आफ्टर प्रिंटिंग। यहाँ पे आपका देखो एल्गोरिदम क्या रहेगा, इसका पहला एलिमेंट लिया, जब तक ये खाली नहीं होता है Stack, एलिमेंट निकाल के इसमें डालते रहो, जब तक खाली नहीं होता डालते रहा, डाल दिया और डाल दिया। अब जब खाली हो गया ये, फिर आ जाओ इस Stack पे। अब आपको क्या करना है, अगेन जब तक ये Stack खाली ना हो जाए तो इसका एलिमेंट उठा के यहाँ डाल दो। लेकिन एक काम करो, जब ऊपर वाला एलिमेंट जो इसका है टॉप मोस्ट, उसको तुम उठा रहे हो तो सबसे पहले उसको प्रिंट करा दो, फिर यहाँ पे डाल दो, ठीक है। तो ऐसा सीन हो रहा है, इसके टॉप का एलिमेंट का एक्सेस तो है ना मेरे पास, तो मैंने आउटपुट पे प्रिंट करा दिया वन, मैंने पहले इसको प्रिंट करा दिया, फिर एक काम किया इसको यहाँ डाल दिया। अब टू का एक्सेस है मेरे पास, तो प्रिंट करा दो इसका top most element R T का, फिर इसको यहाँ डाल दो, फिर थ्री को प्रिंट करा दो, थ्री को यहाँ डाल दो, और फिर अपने इस फोर को प्रिंट करा दो, और फाइनली अपने फोर को भी यहाँ डाल दो। आर टी जब तक एम्प्टी नहीं होता तो ये वाला काम हमें करते जाना है। तो आप देख सकते हो वापस से Stacks में, इस Stack में वही एलिमेंट्स आ गए और प्रिंट भी हो गया। अब टोटल अगर मैं बात करूँ यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कितना लगा, तो आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने एक एक करके उठा के इसमें डाले एलिमेंट, तो ऑर्डर ऑफ एन तो वो हो गया। फिर हमने एक एक करके यहाँ पे एलिमेंट्स वापस इसमें डाले, ऑर्डर ऑफ एन वो हो गया। बट जब सेकंड वाला लूप चल रहा था तो मैं दो काम कर रहा था एक लूप के अंदर, पहला क्या प्रिंट करना, दूसरा इसमें डालना, तो आप कह सकते हो एक और ऑर्डर ऑफ एन। लेकिन बात एक ही है इन सब की यार, ओवरऑल जो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, टाइम टेकन, वो है यार ऑर्डर ऑफ एन। कोई बात नहीं, सारे एलिमेंट्स को प्रिंट करने में वैसे भी Arrays में भी ऑर्डर ऑफ एन तो लगता ही है, सब में ही लगता है इतना तो। लेकिन अगर मैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूँ तो यार वो भी है ऑर्डर ऑफ एन, because मैंने एक एक्स्ट्रा Stack का इस्तेमाल किया यहाँ पे। ये मेरा मेथड नंबर वन है जहाँ पे क्या कर रहा हूँ यार मैं, यहाँ पे मैं अपने Stack को इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो extra stack extra N space ही हो गया इसका मतलब। इनफैक्ट अब इससे अगर मान लो आपको थोड़ा सा बेटर मेथड निकालना है तो आप पता है क्या कर सकते हो, आप एक array बना सकते हो, क्योंकि आपको पता है आपके पास Stack का साइज कितना है। तो एक काम कीजिए, आप लिख लो इंट एन, एक नया वेरिएबल बनाओ, is equal to stack dot size, जो ओरिजिनल Stack है, ठीक है। तो यानी कि इस केस में चार साइज का। अब एक काम करो, एक array बना दो, int A R R is equal to new int, जो कि स्टोर करके रखे किसको यार, इस इसके सारे एलिमेंट्स को एक्सेप्ट Stack. क्योंकि Stack में क्या होता है यार, अभी जब मैं आपको पढ़ाऊंगा Stack की Implementation Arrays या फिर linked list के थ्रू, तो ज़रूरी नहीं है कि Stack बिल्कुल ऑप्टिमाइज तरीके से ही चार साइज का ही यहाँ पे ये Stack बन रहा है, ठीक है यार। तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। इसलिए array में मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि जो मैं array बना रहा हूँ ये एग्जैक्टली उतने ही साइज़ का बना रहा हूँ जितने के है, तो बिल्कुल बढ़िया रहेगा यहाँ पे। अब जब मैंने array बनाया तो मान लीजिए ये हमारा array बन चुका है।
ये हमारा यार array यहाँ पे बन चुका है चार साइज का, ठीक है। यहाँ पे हम करेंगे क्या, अगेन सेम काम, इसके लास्ट एलिमेंट को, क्योंकि लास्ट होगा ना यार, जो टॉप पे है वो लास्ट है, this is first this is last, जो क्या कहते हैं लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। और यहाँ पे array के ऑफकोर्स इंडिसेस भी बन जाएंगे वो, ये तो पता ही है हमें। हम क्या करेंगे, उल्टा लूप चलाएंगे एक तो array के अंदर, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और क्या करेंगे एक एक करके अपने Stack का एलिमेंट पॉप करेंगे और डालते रहेंगे उस पर। जैसे यहाँ पे डाल दिया, फिर थ्री को यहाँ डाला, टू को यहाँ डाला, वन को यहाँ डाला, ठीक है। फिर हमारा दूसरा काम क्या होगा, वापस से इसके सारे एलिमेंट्स को उठा के, एंड ऑफ कोर्स हम सबसे पहले वन को ही नीचे डालेंगे, वन टू थ्री फोर करना है। तो अब ऐसे में लूप चलाएंगे, अपने array में नॉर्मल इटरेट करेंगे। मैं इधर देखूंगा, सबसे पहले प्रिंट करा दूंगा, फिर यहाँ डाल दूंगा, ठीक है। पहले प्रिंट करा दिया, वापस यहाँ डाल दिया, टू को प्रिंट कराया, टू को यहाँ डाल दिया, फिर थ्री को प्रिंट कराया, थ्री को यहाँ डाल दिया, और फोर को प्रिंट कराया, फोर को यहाँ डाल दिया, ठीक है। तो वापस से सेम ही काम है यार, उतना ही स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑलमोस्ट उतनी ही हमारे पास टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है यहाँ पे, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी। एक बार इसको कोड करके देखते हैं, फिर हम एक काम करेंगे, ये जो डिस्प्ले करके दिखा रहा हूँ Stack, डिस्प्ले Stack, इसको हम रिकर्जन से भी करके दिखाऊंगा मैं आपको, ठीक है। और उसमें आपको समझाऊंगा, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को लगता है रिकर्जन में एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लग रहा ना, लेकिन लगता है, तो वो चीज़ क्लियर कर देंगे। सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ पे Stacks फोल्डर को खोलते हैं और इसमें लिख लेते हैं डिस्प्ले Stack, ठीक है। तो डिस्प्ले Stack डॉट Java, कुछ चीज़ें कॉपी कर लेते हैं यार यहाँ की, ये Stack है, इस सारी चीज़ों को इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो अगर मैं नॉर्मली यहाँ पे लिखूँ पी एस वी एम और यहाँ पे ये, ठीक है, नॉर्मली भी ऐसे प्रिंट करूँगा तो ऑफकोर्स ये बिल्ट इन फंक्शन है एक, ठीक है, ये तो एक बिल्ट इन फंक्शन है कि इसको रन कर दिया हमने तो ऑब्वियसली यार ये हो गया, लेकिन ये एक्चुअली में इंटरनली ऐसे ही काम करता है कुछ, जैसे मैंने आपको करके दिखाया। तो अगर मान लीजिए हमारे पास इसकी अवेलेबिलिटी नहीं है तो ऑब्वियसली मैं क्या, मैंने क्या बोला था, दो तरीके हैं, या तो आप एक Stack बनाओ, तो आप ये काम कर सकते हो कि एक नया Stack बना लिया मैंने, यहाँ पे लिख दिया, इसका नाम लिख लो आर टी, और सबसे पहले अपने ओरिजिनल Stack को खाली करके आर टी में डाल दो, रिवर्स ऑर्डर में डालेगा अगर आप नॉर्मली डालोगे तो। उसके लिए आप करोगे वाइल, जब तक मेरे Stack का साइज जो है वो ज़ीरो से बड़ा है, ठीक है। और इसकी जगह आप एक और चीज़ लिख सकते हो, वाइल Stack इज एम्प्टी वाली चीज़, नॉट एम्प्टी करके, ठीक है, लेकिन ये भी सही है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले जब मैं कर रहा था यहाँ देखो वापस से, तो मैं एक एक एलिमेंट उठा के डाल रहा हूँ ना, जैसे इसको मैंने उठाया यहाँ डाला, तो एक बारी के लिए ये क्या है, ये Stack का पीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको पॉप कर सकता हूँ, एक वेरिएबल में स्टोर करा दूंगा और वापस इसमें पुश करा दूंगा। तो दो, दो तरीके हैं, जैसे कि देखो, एक तो यार ये, ये तरीका है कि हम ये लिख लें int x is equal to stack dot pop. इससे ना हमारे दो काम हो गए, पहला कि Stack का एलिमेंट वो पॉप भी हो गया और वो एलिमेंट इस x के अंदर स्टोर भी हो गया। अब बस मेरे को सिंपल क्या करना है कि आर टी डॉट पुश यहाँ पे x, काम हो गया। अब इसके बाद हमारे इस आर टी के अंदर सारे एलिमेंट्स इसके आ चुके हैं रिवर्स ऑर्डर में। अब इसका ना एक और तरीका है करने का, इस वेरिएबल को बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली पता है क्या लिख सकते हो, R T dot dot push S T dot pop, ठीक है, R T dot push S T dot pop. तो ये भी सही है, इससे रिमूव भी हो गया ये एलिमेंट, इस यहाँ आ भी गया और आर टी में पुश भी करा दिया, तो एक लाइन से काम बन सकता है। दूसरा, वैसे अगर नहीं समझ आया तो पहला तरीका भी कर सकते हो, आना तो चाहिए समझ। अब मेरे को वापस से आर टी में Stack में डालना है, लेकिन अब मुझे प्रिंट कराते हुए चलना है। तो अब मैं सेम चीज़ लिखूंगा, बट मैं लिखूंगा वाइल, जब तक आर टी का साइज, आर टी को खाली करना है मेरे को, जब तक ये ज़ीरो से बड़ा है, तो एक काम कीजिए, वापस से इसमें से आप एलिमेंट को पॉप करा सकते हो। इनफैक्ट यहाँ पे तो मैं बोलूँगा पॉप ही करा लो, मैं एलिमेंट को पॉप करा देता हूँ, int x is equal to R T dot pop, element आ गया हमारे पास, आर टी में से चले गया। पहले एक बार इसको प्रिंट करा दो, तो साउट इस एक्स को आप प्रिंट करा दो, थोड़ा एक स्पेस दे दो, अच्छा लगेगा ताकि, और एल एन हटा दो, ठीक है, एक लाइन में कर देंगे। एंड बाद में इसको अपने ओरिजिनल Stack में वापस डाल दो, तो S T dot push x, ठीक है। तो ये काम कर लिया हमने यहाँ पे, बहुत बढ़िया। ये मैंने इसलिए एक्स लिखना पड़ा क्योंकि हमें प्रिंट भी करना था, ठीक है। तो ये चीज़ कर ली। अब एक बार आप देखना, ये चीज़ पूरा प्रिंट हो जाएगा ये करके, और ओरिजिनल Stack में वापस से वैल्यूज़ भी आ जाएगी। रन करता हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव, देखो प्रिंट कर दिया मैंने और वापस से Stack में वैल्यूज़ आ गई। चाहे तो आप चेक कर सकते हो, वापस से अगर ऐसे करके दिखाऊंगा आपको तो वापस से Stack के अंदर वैल्यूज़ आ चुकी है, ये रही, ठीक है यार। इसको एक बार के लिए फिर हटा देते हैं हम। I hope आपको समझ आ गया होगा, बहुत सिंपल है। सेम हम काम कर सकते हैं Arrays के साथ कि भाई ज़रूरत नहीं है कि हम ये वाला सिस्टम अपनाएं आर टी वाला, इसको एक बार कमेंट आउट कर देता हूँ मैं, ठीक है। array के साथ कर सकते हो आप, सिंपल लिख लो इंट एन, array का साइज़ निकालो, मतलब Stack का साइज़, यहाँ पे लिखो Stack डॉट साइज और फिर लिख दो int A R R is equal to new int और यहाँ पे एन साइज। यहाँ पे आप डायरेक्टली भी एस टी डॉट साइज लिख सकते हो, इनफैक्ट अगर आपको लाइंस बचानी है इसकी भी ज़रूरत नहीं है, ये लो भाई, लेकिन फिर भी लिख लिया करो, एन सही रहता है, हमें array के अंदर लूप भी चलाना होता है ना, एन थोड़ा सही रहता है, ठीक है, just for the sake of it. अब हमें क्या करना है, सबसे पहले Stack को खाली करके array में डालना है, लेकिन कैसे, उल्टे ऑर्डर में। मैंने आपको बताया था उल्टे ऑर्डर में, क्योंकि क्योंकि जो Stack के सबसे ऊपर होता है वो उसका लास्ट एलिमेंट होता है, तो array में लास्ट में रखना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लूप लगा लेंगे फॉर इंट, ठीक है, i is equal to n minus one last index, i greater than equal to zero, i minus minus. Simple आपको काम करना है, सबसे पहले पॉप करा लो Stack से एलिमेंट, ठीक है, और, और Stack आपको ये कंडीशन देने की जरूरत नहीं है कि while stack dot size is empty, करना की जरूरत ही नहीं हो। यहाँ पे सिंपल लिख दो इंट, ठीक है, यहाँ पे आप एक्स वो एलिमेंट को उठा लो Stack डॉट पॉप, और आप क्या काम करो, इसको लगा दो अपने उसमें array के उस इंडेक्स में, तो A R R of this ith index, इसमें आप ये एक्स एलिमेंट डाल दो। इनफैक्ट अगेन डायरेक्टली भी आप ये काम कर सकते थे यार, कि सीधा यहाँ पे ये डाल दो, पॉप भी हो गया और डल भी गया, ठीक है। अच्छा एक और काम मैंने यार यहाँ पे इसलिए किया, क्यों मैंने एन साइज निकाल लिया पहले Stack का, क्योंकि जब मैं पॉप करते रहूँगा ना तो Stack का साइज भी कम होते रहेगा, तो इसलिए हर समय मैं यहाँ पे एन माइनस वन लिखना सही है। Stack dot size minus one लिखता तो प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि साइज कम होते रहेगा, लेकिन एन एक बार मैंने निकाल लिया तो फिक्स हो चुका है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना। देखो array यहाँ पे आ गया, अब मैंने array को डाल दिया, अब वापस से array को खाली करके मेरे को रखना है उसमें, किसमें, अपने Stack में। अब मैं सीधा चलूँगा, नॉर्मल लूप लगाऊंगा, for int i is equal to zero, i less than n, i plus plus. वापस से आप एलिमेंट भी निकाल सकते हो यार कि int x is equal to यहाँ पे A R R of I. आप सिंपल एक काम कर सकते हो, इस एलिमेंट को आप डाल सकते हो अपने इसमें Stack के अंदर, तो एस टी डॉट पुश यहाँ पे लिख दो एक्स, या फिर आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो A R R of I, as simple as that. इसकी भी ज़रूरत नहीं है। लो भाई ख़त्म। अब ये आपने जब किया, पुश किया, पुश करने से पहले एक काम करना भूल गए हम, क्यों, प्रिंट तो किया ही नहीं हमने, तो पहले हम प्रिंट ज़रूर कर लेते हैं। यहाँ पे हम लिख लेते हैं साउट। अब array के अंदर तो एलिमेंट है वो निकल नहीं रहा है, तो आप यहाँ से ही प्रिंट करा सकते हो A R R of I plus ये। तो देखो सेम कोड चलेगा, ये भी मैं रन करूँगा, वन टू थ्री फोर फाइव ही आएगा। ये लो भाई, तो array में भी आप डाल सकते हो, लिंक लिस्ट में भी डाल सकते हो, आपकी टोटली मर्जी है, ठीक है। ये array से करके दिखा दिया। अब इसको देखते हैं रिकर्सिवली हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। इसको भी हम कर देते हैं कमेंट आउट, इसको हम कर देते हैं कमेंट आउट, ठीक है। ये दो तरीके हमने देखे। Stack अभी भी हमारा ये बना हुआ है, stack S T one two three four five वाला। एक फंक्शन बनाते हैं यहाँ पे पब्लिक, यहाँ पे लिख लेते हैं भाई जो भी आप लिखो स्टैटिक, एंड क्योंकि प्रिंट करा रहे हैं तो कुछ रिटर्न नहीं कर रहे, वॉइड, यहाँ पे लिख देते हैं प्रिंट Stack, ठीक है, या फिर सिर्फ लिख देते हैं प्रिंट या डिस्प्ले, डिस्प्ले। अब ये रिकर्सिवली मैं करने वाला हूँ, तो यहाँ लिख देता हूँ डिस्प्ले रिकर्सिवली, ठीक है, डिस्प्ले रिकर्सिवली। इसके अंदर मैं अपने Stack को पास कराऊंगा, लेकिन अभी तक हमने ये तो देखा ही नहीं कि Stacks को क्या हम पास करा सकते हैं फंक्शंस में, क्या वो पास बाय वैल्यू होगा या रेफरेंस होगा, तो पहले वो चेक कर लेते हैं। इस फंक्शन को बनाने से पहले हम एक काम करते हैं, सिर्फ लिख लेते हैं, इसका नाम चलो डिस्प्ले ही रख लेते हैं एक बारी के लिए, पास करा के तो देख लेते हैं ना। और हम एक काम करेंगे, हम Stack को एक बार बस फंक्शन के अंदर पास करा के देख लेते हैं। इसका हम नाम रख लेते हैं डिस्प्ले रेक। आप इसको कुछ भी समझो, एक फंक्शन समझो अभी के लिए, जिसमें मैं दे रहा हूँ अपना stack S T, stack S T, and यहाँ पे ऑफकोर्स मैं Stack एस टी को लूँगा भी, तो मैं लिखूँगा क्या, यहाँ पे अपना Stack कौन सा है मेरा, इंटीजर का ही, और यहाँ पे लिख दो एस टी। किसी भी नाम से आप अगर दूसरा नाम भी लोगे, वैसे पास बाय रेफरेंस होता है, इनफैक्ट एक दूसरा नाम लेके देखते हैं, इसका नाम हम लिख लेते हैं सिर्फ एस, ठीक है। तो अब देखते हैं कि जब हमने Stack एस टी को पास किया तो ये जो Stack एस बन रहा है, ये कोई नया Stack बन रहा है या ये इसी को पॉइंट कर रहा है। Arrays के केस में पास बाय रेफरेंस होता है, इवन java के अंदर, Arrays के अंदर तो ये भी होता ही होगा वैसे तो, लेकिन एक बार चेक फिर भी कर लेते हैं हम, कहीं कुछ ना हो, राइट, मेरे को तो पता है, बट एनीवेज अब एक काम करते हैं, अगर मैं यहाँ पे कोशिश करूँ एस टी, सॉरी सिर्फ इस एस डॉट अगर मैं यहाँ पे पुश कर दूँ एक और एलिमेंट, जैसे अभी के लिए वन टू थ्री फोर फाइव है ना, और यहाँ पे मैं सिक्स को और पुश कर दूँ, ठीक है, तो इस फंक्शन ने बस क्या काम किया कि इसमें पुश कर दिया ये। अब हम एक काम करते हैं, इसके बाद अगर मैं प्रिंट कराऊं अपने Stack को, एस टी को, और इससे पहले प्रिंट कराऊं अपने Stack को, पहले मैंने प्रिंट कराया, ठीक है, फिर मैंने क्या किया, अपना कॉल लगा दिया, जो भी नॉर्मल फंक्शन जिसके अंदर बस मैंने एक पुश कर रखा है, फिर मैं वापस एस टी को कर रहा हूँ प्रिंट। तो एक बार देखते हैं क्या सच में कुछ होता है। रन किया तो आप देख सकते हो yes one two three four five, one two three four five six, permanent change आ चुका है हमारे इस एस टी में, ठीक है, with you with the use of this function. That clearly means pass by reference होता है। चलो बढ़िया है, अब एक बार प्रिंट करा के देख लेते हैं, इसको हटाते हैं। मैंने यहाँ पे एस ले लिया, एस टी ही ले लेते हैं इनफैक्ट, जब हमें पता है सेम ही चीज़ है। अब प्रिंट कराने के लिए ना रिकर्सिवली हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं, एक बार मैं आपको एल्गोरिदम समझा देता हूँ पहले, ठीक है। एक बार आपको यार यहाँ पे एल्गोरिदम समझा देता हूँ, उसके बाद एक बार ट्राई खुद करना, मैं तो ऑफकोर्स बताऊंगा ही। तो display stack, display stack recursively, display stack यहाँ पे है यार रिकर्सिवली। तो रिकर्सिवली कैसे यार इसको हम डिस्प्ले कर सकते हैं, एक बार के लिए सोचते हैं थोड़ा बहुत ना यार रिकर्जन लगाने की कोशिश करो। रिकर्जन क्या बोलता है, एक काम आप करो बाकी काम मैं कर दूंगा, मोटा मोटा तो यही कहता है। तो अगर मेरे पास ये एक Stack है, थोड़ा बड़ा Stack बना लेते हैं, ये एक Stack है और इसमें एलिमेंट्स है वन टू थ्री फोर, और अभी के लिए फोर ही मान लो या फाइव भी ले लेते हैं, चलो फोर ले लेते हैं, छोटा रहेगा, ठीक है। मेरे को ये प्रिंट कराना है ऐसे वन टू थ्री फोर, तो रिकर्सिवली ये काम मेरा कैसे हो सकता है, रिकर्सिवली ये काम मेरा कैसे हो सकता है। उससे पहले एक काम करते हैं, डिस्प्ले रिवर्स Stack समझाता हूँ आपको, फिर एक छोटा सा चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, कि आपको रिवर्स ऑर्डर में ना यार प्रिंट कराना है, पर रिकर्सिवली, इटरेटिवली नहीं, दूसरे Stack को लेके, वो तो तुरंत हो जाएगा, नहीं, आपको रिकर्सिवली रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करना है, यानी कि your output should be four three two one. तो आप ये काम कैसे कर सकते हो, गिवन that आपके पास हमेशा इस टॉप एलिमेंट का एक्सेस रहता है। मैं ये बोलता हूँ कि जैसे ही मैंने इसको फंक्शन में पास किया, रिकर्जन में एक तरीके से फंक्शन में, तो सबसे पहले मैं इसका टॉप मोस्ट एलिमेंट निकाल लूँगा। यहाँ पे मेथड देखना पूरा, मान लो ये मेरा फंक्शन है डिस्प्ले, ठीक है, रिकर्जन रिकर्सिवली डिस्प्ले है ये, डिस्प्ले रिकर्सिवली, या सिर्फ डिस्प्ले लिख लेता हूँ एक बार के लिए। यहाँ पे मेरे पास अपना Stack है, ठीक है, अभी के लिए मैं पूरा नहीं लिख रहा। तो मैं इसके अंदर कौन सी कौन सी लाइनें लिखूँ, पहले तो यार एक ही एलिमेंट का एक्सेस है जो कि टॉप एलिमेंट है, तो एक काम करो ऐसे लिख दो इंट टॉप या फिर int x is equal to S T dot कितना, पीक करना है या पॉप करना है, पॉप कर लो एक बारी के लिए, निकाल दो वो एलिमेंट, कोई बात नहीं, निकाल भी दिया तो टेंशन की बात नहीं है, अब हमारे पास वो सलामत है। तो मैं क्या करूंगा, फोर को हटा दिया, ठीक है। तो मेरा स्टेप यह है कि फोर को मैंने उड़ा दिया, ये मेरा पहला स्टेप रहने वाला है कि अगर ये मेरा Stack दे रखा है मेरे को, पूरा स्टेप बाय स्टेप करते हैं इनफैक्ट, ठीक है। ये मेरा Stack है, इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी, ये मेरे को मिला इस फंक्शन के अंदर, ठीक है, ये मेरे को मिला यार इस फंक्शन के अंदर, पास कराया सबसे पहले मैंने मेन फंक्शन से पूरा का पूरा Stack. फिर मैंने क्या किया, ऊपर का एलिमेंट एक बार के लिए उड़ा दिया, ठीक है, ऊपर का एलिमेंट उड़ा दिया। अब मैं बाकी वाले Stack को कॉल कर देता हूँ, ठीक है, बट उससे पहले मैं सबसे पहले प्रिंट करा देता हूँ साउट, अपने स्टॉप एलिमेंट को आप प्रिंट करा दो, निकाल रखा है। फिर एक काम करो, रिकर्जन लगा दो कि भाई मैंने रिकर्जन क्या बोलता है, मैंने एक एलिमेंट प्रिंट कर दिया, बाकी का एलिमेंट रिकर्जन देख लेगा। मैंने टॉप वाला प्रिंट कर दिया, बाकी यार रिकर्जन सोचेगा कि इसमें क्या काम करना है, क्योंकि अब सेम कंडीशन रहने वाली है, सब प्रॉब्लम यही है हमारी कि अब थ्री टू वन वाला Stack बचा है, तो मैं वापस से लगा दूंगा डिस्प्ले Stack, ठीक है, कॉल लगा दी। लेकिन अब जो मैंने कॉल लगाई है इसमें और इसमें बहुत फर्क था, क्यों? क्योंकि तब इस Stack को कॉल लगाई थी, अब मैं फोर को उड़ा चुका हूँ एक बार के लिए, टॉप में है वो, ठीक है, हट चुका है Stack में से, Stack से बाहर आ चुका है इनफैक्ट, ठीक है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने इसको कॉल लगा दी। जब मैंने कॉल लगा दी तो मैं मान के आता हूँ कि रिकर्जन ने बाकी सारी चीज़ें प्रिंट करा दी मेरी ये तीनों। तो आफ्टर that वापस एक काम करो यार, वापस से Stack में पुश कर दो यार, S T dot push dot push four, ठीक है, फोर नहीं आई मीन टॉप, जो आपने एलिमेंट निकाला था वापस डाल दो, आपके पास है क्योंकि अभी वो, ठीक है, तो आप वापस डाल दो। मैं मान के चल रहा हूँ रिकर्जन ये मेरे प्रिंट कर देगा। और इसी में आप क्या कर सकते हो, एक बेस केस लगा सकते हो, क्या Stack अगर एम्प्टी है तो आप रिटर्न कर दो, ठीक है। तो चलिए एक बार कोड चला के दिखाता हूँ मैं आपको समझाने की कोशिश क्या करने वाला हूँ यहाँ पे। ये देखिए, सबसे पहले आप टॉप मोस्ट एलिमेंट निकाल के रख लीजिए, एस टी डॉट पॉप, और Stack से निकाल दीजिए उसको। फिर दूसरी चीज़, एक बार इसको आप प्रिंट करा दीजिए। तो यहाँ पे इस एलिमेंट को आप एक्स नहीं है, ये है टॉप, और जब भी आप प्रिंट करा रहे हो तो एक ऐसी चीज़ दे दो, ठीक है, स्पेस दे दो, नेक्स्ट लाइन हटा दो, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, ये काम हो गया। आफ्टर that जब मैं प्रिंट कराता हूँ तो मैं कहता हूँ रिकर्जन को अपना काम करने दो, आप वापस से डिस्प्ले रिकर्जन लगा दो और अब Stack को पास कर दो, जो छोटा Stack बचा है एक एलिमेंट उड़ा के कर दिया मैंने यहाँ पे Stack को पास, ठीक है। आफ्टर that वापस से Stack में वो एलिमेंट डाल दो, तो Stack डॉट पुश, क्योंकि जब रिकर्जन अपना काम करके आ जाएगा इसका मतलब होगा बाकी के एलिमेंट्स प्रिंट कर दो, तो वापस से अपने स्टॉप एलिमेंट को कर दो, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे रिटर्न हम कब करेंगे, मतलब फंक्शन खत्म कब होगा, बेस केस भी आएगा ना कभी ना कभी यार यहाँ पे मेरा, कि जब थ्री टू वन वाले Stack को मैंने पास किया यहाँ पे, तो वो अपने आप जाएगा, वापस जाएगा, वापस जाएगा। तो यहाँ पे क्लियरली हम देख लेंगे कि अगर भाई गलती से मेरे Stack का जो साइज़ है, ठीक है, वो हो गया है equal to equal to zero, तो कर दो return. This is the base case, that's it, ठीक है। तो चलिए एक बार चला के देखते हैं इस कोड को। I hope ये चल जाएगा। मैं पहले Stack को प्रिंट करा के देख रहा हूँ, फिर मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ और वापस से Stack को प्रिंट, Stack वापस से तो नहीं करूँगा, इसको भी हटा देते हैं अब। अब मैं बस अपना ये रिकर्जन वाला डिस्प्ले कर रहा हूँ यहाँ पे, देखते हैं काम करता है नहीं है, रन करते हैं।
Five four three two one, yes, display reverse हो गया मेरा। यहाँ पे इवन रिवर्स भी लिख देता हूँ यार मैं, डिस्प्ले रिवर्स कर देते हैं इसको ना नाम, एंड यहाँ पे भी रख देते हैं रिवर्स, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लिख देते हैं रिवर्स, ठीक है भाई। और यहाँ पे Stack दे देते हैं, यहाँ पे Stack दे देते हैं, इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं, वापस रन करते हैं, देखिए बिल्कुल सही चलेगा, फाइव फोर थ्री टू one. अब ये काम कर कैसे रहा है, क्या हम इसका ड्राई रन आपको मैं करके दिखाऊं, एक बार करके दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए। रिकर्जन अभी भी अगर थोड़ा सा वीक है आपका तो यहाँ पे आपको सब समझ आ जाएगा, ठीक है। ये मैं एक बारी के लिए कोड, चलो ये भी कर ही लेता हूँ यार, ये भी कोई बड़ी चीज़ तो है नहीं। Stack में पुश कर लिया, या इसी कोड को एक बार कॉपी कर लेता हूँ, देखो इसी का स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ मैं। ये जो मेरा कोड है, ये जो मेरा कोड है यहाँ पे आ जाते हैं। अब ये मैंने कोड चलाया अपना यहाँ पे, इसकी कॉपीज़ बार बार बना लेता हूँ मैं, एक काम करता हूँ आपको समझाने के लिए, बस अंडरस्टैंडिंग पर्पस से आपको ये बताऊँगा मैं। कॉपी वैसे तो आपको आना चाहिए रिकर्जन अब तो, अब तक तो ठीक है, अब तो बहुत ज़्यादा हो गया है क्योंकि अब कर लेते हैं कॉपी, वापस से कर लेते हैं पेस्ट, और इसको एक बार इधर रख लेते हैं, ठीक है, और इसको एक बार इधर रख लेते हैं, ठीक है भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और I think हम यहाँ पे आउटपुट लिख लेते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि हमारा कोड चल कैसे रहा है। इनिशियली ये मेरी पहली कॉल लगी है और यहाँ तक जो मैंने Stack पास किया था वो मैं एक बार यहाँ पे लिख भी लेता हूँ कि कौन सा Stack पास हुआ है। तो इस फंक्शन में मेरा Stack है जो पास हुआ है वो है ये, कौन सा, वन टू थ्री फोर। तो जो मेरा टॉप का एलिमेंट था सबसे पहले चेक हुआ क्या Stack का साइज जीरो है, नहीं चार है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ो। टॉप एलिमेंट को उठा लो और Stack में से यहाँ से पॉप कर दो उसे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, फोर को पॉप कर दिया एक बारी के लिए, यहाँ पे टॉप एलिमेंट मेरा फोर है। फिर मैंने क्या किया, उसको प्रिंट करा दिया। तो देखो जब ये प्रिंट हुआ तो आउटपुट में भी क्या आ गया यार, प्रिंट हो गया, फोर सही प्रिंट हो गया और एक गैप के साथ, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे मैं फोर मान रहा हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव तक नहीं मान रहा था। अब यहाँ पे हमने क्या किया, डिस्प्ले रिवर्स Stack वापस से कॉल लगा दी इसको, और अब मैंने क्योंकि पॉप कर लिया था, ध्यान रखना यहाँ पे मैंने पॉप कर लिया था तो फोर मेरा हट चुका था, जो फोर है यार वो मेरा यहाँ से यार हट चुका था, फोर को बाहर हम निकल ले आए थे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ रख लिया था। अब मैंने ये वाला जो Stack है ये यहाँ पे पास किया, और अभी तक आप देख सकते हो मैं एक बार टिक मार देता हूँ, ये लाइन चल गई, ये लाइन चल गई, ये लाइन चल गई। अब हम इस पे है डॉट। अगर आपने मेरे से थोड़ा सा रिकर्जन पढ़ रखा है तो आप समझोगे कि मैं क्या करना चाह रहा हूँ। बट मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं पहले इस पे कॉल लगाई, मैंने मैंने अपना Stack भेजा वन टू थ्री फोर, पहले मैंने चेक किया चल गया, फिर मैंने चेक किया फोर निकाल दिया यहाँ पे, फिर मैंने उस फोर को प्रिंट करा दिया, फिर मैंने एक कॉल लगाई। अब ये कॉल ख़त्म नहीं हुई है, ऑन गोइंग कॉल है, ये लाइन बची है अभी और ये भी पूरी नहीं हुई है। तो हमने कॉल लगाई तो हम यहाँ पहुँच गए, इसने बोला अरे भाई इधर आ, इधर आ, आजा आजा आजा।
और यहाँ पे जो हमने Stack अब दिया है वो कौन सा दिया है, ये बचा कुचा। तो यहाँ पे हमने दे दिया यार ये वाला Stack जो कि है वन टू थ्री, ठीक है। तो इसने वापस चेक किया क्या Stack का साइज ज़ीरो है, नहीं यार आगे बढ़ो यार तुम। Int top is equal to S T dot pop, तो हमने क्या किया, इसका टॉप एलिमेंट उठा के यहाँ रख दिया जो कि थ्री एलिमेंट था, और यहाँ से निकाल दिया। बहुत बढ़िया। फिर मैंने इसको प्रिंट करा दिया इस टॉप को जो कि थ्री है अभी के लिए, तो मैंने थ्री को यार यहाँ पे प्रिंट करा दिया। फिर मैं इधर आया तो कॉल पे आ गया, तो कॉल लगाई मैंने, अभी कॉल लगा दी, रिकर्जन ने कॉल लगाई और ये वाला बचा कुचा Stack यहाँ भेज दिया। तो इसने कॉल लगाई तो यहाँ पे गया हमारी कॉल, फिर मान लेते हैं वापस से सेम फंक्शन में, लेकिन इस बार जो Stack मेरे को मिला है वो कुछ ऐसा है, वो थोड़ा सा छोटा Stack है हमारा। कौन सा Stack है वो ये है, यहाँ पे मैंने वन और टू दिया सिर्फ। वापस से चेक हुआ क्या साइज ज़ीरो के बराबर है, नहीं। टॉप एलिमेंट को निकाल लो, इसको पॉप कर दो टू एलिमेंट को अपने, और यहाँ पे निकाल के रख लो। फिर इसको प्रिंट करा दो यार इस टॉप को, यहाँ पे टू को प्रिंट करा दिया। फिर कॉल लगा दो, अभी डॉट लिखा है मैंने, कॉल। कॉल किसकी लगाई, अब इसमें मैंने पास कर दिया ये बचा कुचा Stack, ठीक है। तो कुछ ऐसा हुआ कि अब जहाँ पे मैं इधर था ना देखो, तो कॉल लगी सीधा इधर, इसने बोला ये ले भाई कॉल लगा तू। अब यहाँ पे जब कॉल लगाई मैंने तो मैंने Stack में सिर्फ ये एक सिंगल नंबर का Stack भेजा, ये मैंने यहाँ पे भेज रखा है। तो चेक हुआ क्या साइज ज़ीरो है, नहीं, आगे बढ़ो। Int top is equal to S T dot pop, तो मैंने उड़ा दिया यहाँ से एलिमेंट, खाली हो गया है, यहाँ पे ले आया। फिर मैंने प्रिंट करा दिया उसे, टॉप को प्रिंट करा दो। फिर यहाँ पे मैंने एक कॉल लगा दी, ठीक है, अभी तक सिर्फ कॉल लगा रखी है। अब जब कॉल लगाई तो थोड़ा इधर आ जाते हैं, ये मैं भूल गया, मेरे को एक और ले लेना चाहिए था, कॉपी पेस्ट। अब जब यार मैंने यहाँ पे कॉल लगाई भाई तो कुछ ऐसा हुआ, इसने इसको कॉल लगाया वापस से, लेकिन एम्प्टी Stack भेजा है इस बार, ठीक है। इस बार जो Stack भेजा है वो ये था, खाली Stack भेज दिया तो ये खाली आ गया। तो चेक हुआ क्या Stack का साइज ज़ीरो है, हाँ। तो एक काम करो, ये लाइन चली और रिटर्न चल गया। तो रिटर्न का मतलब होता है खत्म, खत्म का मतलब ये फंक्शन खत्म। और जब रिटर्न चलता है, खत्म होता है ये फंक्शन, कोई भी फंक्शन जब खत्म होता है तो वापस कहाँ जाता है, जिसने उसको कॉल लगाई होती है। कॉल किसने लगाई थी, ये एरो नहीं दिख रहा आपने, कॉल यहाँ से लगी थी ना, ये देखो कॉल लगाई थी जिसने, तो हम वापस यहाँ पहुँच गए एग्जैक्ट उस लाइन पे, क्योंकि इसका काम हो गया। एंड आफ्टर दिस इसका काम हो गया, टिक। अब हम नेक्स्ट लाइन पे आ गए, S T dot push top, ठीक है। अब इस समय तक जो एक्चुअली में यहाँ पे मुझे Stack मिला हुआ था ना यार, वो क्या था मेरा, वो यही था वन वाला, और एम्प्टी हो गया था फिर जब मैंने वो किया था। बट अब ये क्या कह रहा है, S T dot push top, top कहाँ है, टॉप है वन, तो मैंने यहाँ पे पुश कर दिया वन।
बहुत बढ़िया, ठीक है, ये काम भी हो गया टिक। अब जब इसकी सारी लाइनें चल गई तो यहाँ पे रिटर्न लिख, वैसे रिटर्न भी लिख सकता था मैं, रिटर्न, रिटर्न का मतलब होता है ख़त्म, लेकिन अगर वॉइड वाले फंक्शन की यहाँ पे सारी लाइनें ही चल गई तो ये फंक्शन भी ख़त्म हो गया, finish, tata bye bye good bye, ठीक है। तो ये डन, ठीक है, ये भी हमारा डन हो गया। और जब डन होता है तो किसने कॉल लगाई थी, यहाँ से कॉल लगी थी, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे ये कॉल भी पूरी हुई, इसका मतलब ये कॉल सक्सेसफुल रही। अब S T dot push top, top है मेरा टू, वापस से पुश कर दो, ठीक है भाई। जब इसका भी फिर सारा काम हो गया, डन डना डन डन, तो इसको कॉल लगाई थी इसने, तो यहाँ पे आ गए हम वापस से। देखो इसका काम पूरा हुआ, S T dot push top three को यहाँ पे वापस से पुश कर दिया गया। फिर इसका काम भी पूरा हो गया, इसको कॉल लगाई थी इसने, इधर आ जाओ, इस लाइन का काम हो गया मेरा, कॉल पूरी हुई। फिर आ गए S T dot push top four को यहाँ पे वापस से पुश कर दो। बहुत बढ़िया, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। एंड फिर इसका भी काम हो गया, एंड then of course हम मेन फंक्शन के अंदर चले गए। तो आई होप आप इस ड्राई रन को समझ गए होगे और आपको रिकर्जन समझ आ गया होगा। अब ये तो रिवर्स में प्रिंट करना था, अगर रिवर्स में प्रिंट नहीं करना है तो क्या एक्स्ट्रा चीज़ हम कर सकते हैं? एक छोटा सा चेंज करना है, छोटा सा चेंज करना है, लिटरली एक बहुत ही छोटा चेंज करना है यहाँ पे। वो चेंज पता है क्या है? रिकर्जन की दो दुनिया होती है। जब कॉल लगती है ना, कॉल लगने से पहले वाली दुनिया, ठीक है, ये कॉल है मेरी, तो कॉल लगने से पहला वाला काम, कॉल और कॉल के बाद वाला काम, ठीक है, काम कॉल काम। तो बस आपको क्या करना है, एक लाइन चेंज करनी होगी। इधर दिखाता हूँ आपको मैजिक, वापस आ जाते हैं। ये जो डिस्प्ले रिवर्स है, एक काम करते हैं, इस फंक्शन को कॉपी करते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे सिर्फ डिस्प्ले रिकर्जन नाम का फंक्शन बनाते हैं जो कि नॉर्मल ऑर्डर में डिस्प्ले करेगा। तो ऑफकोर्स यहाँ से फिर हम ये भी हटा देते हैं, सिर्फ डिस्प्ले रिकर्जन होगा। और इसमें बस चेंज पता है क्या करेंगे इस पूरे फंक्शन में, बाकी चेंज, एक छोटा सा चेंज, ये जो प्रिंट स्टेटमेंट है इसको उठाओ, प्रिंट स्टेटमेंट को उठाओ और कॉल के बाद कर दो, दैट्स इट, बस कॉल के बाद करना है। अब आप एक कमाल देखना बहुत तगड़ा, ठीक है। अगर मैं डिस्प्ले रिवर्स की जगह यहाँ पे डिस्प्ले रिवर्स की जगह डिस्प्ले रिकर्जन लगाऊं, देखना वन टू थ्री फोर फाइव आ जाएगा। ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव, एक छोटा सा चेंज किया है, देखो सेम फंक्शन लिया, कॉपी पेस्ट कर दिया। चाहे तो मैं इसमें भी करके दिखा सकता था वही सेम काम। अगर मैं इसमें इस लाइन को बस इसके नीचे लिखना, लेकिन इसका जो ड्राई रन है ना वो आप खुद करना, स्क्रीनशॉट्स लेके, वो आपकी मेहनत है, मैं नहीं करके दिखाऊंगा वो वाला काम जो रिकर्जन की बात की दुनिया का काम होता है, वो आपको करना है, ठीक है। प्लीज़ करना ताकि समझ आए। अब एक बार आगे बढ़ते हैं, आपको कुछ यहाँ पे थोड़े से होमवर्क दे देते हैं। सबसे पहले तो यार रिमूव फ्रॉम बॉटम ये सब तो है ही, लेकिन हमने एक ये चीज़ देखी थी क्या, इंसर्ट एट द बॉटम. तो एक क्वेश्चन होता है push at bottom, push at bottom, वो हमने देख ही लिया। तो आपको बस बॉटम में पुश करना है यार, बट रिकर्जन से।
ठीक है, आपको दूसरा Stack बना के नहीं करना, जैसे हमने दूसरा Stack बना के किया था ना, हमारे पास एक ये है वन टू थ्री फोर, मान लीजिए यहाँ पे आपको सिक्स भरना है, तो आप क्या काम करेंगे, यहाँ पे लिखा है वन टू थ्री फोर, ठीक है बना लेते हैं, यहाँ पे लिखा है वन टू थ्री फोर और आपको सिक्स को इंसर्ट करना है बॉटम में, आप एक दूसरा Stack खाली बनाएंगे या फिर array, मर्जी आपकी, इसको यहाँ डाला, इसको यहाँ डाला, इसको यहाँ डाला, इसको यहाँ, जब तक ये खाली नहीं होता, फिर आराम से सिक्स को यहाँ लिख दो, फिर वापस से इसको यहाँ डाला, इसको यहाँ, इसको यहाँ और इसको यहाँ, काम हो गया। तो ये तो बड़ा सिंपल काम था, लेकिन अब आपको रिकर्सिवली ये सेम काम करना है, तो अगेन बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस एक बेस केस बनाना है। ये आपका लाइक क्लास वर्क है अभी का, अभी इसको सॉल्व करके दिखाओ, ये आपका क्लास वर्क है। अच्छा, अब बात करते हैं जो हमने डिस्प्ले किया रिकर्जन से, यहाँ पर लिख लेता हूँ, जो हमने रिकर्सिवली, रिकर्सिवली डिस्प्ले किया Stack को। आप बोलोगे यार यहाँ पे तो एक भी Stack एक्स्ट्रा यूज ही नहीं हुआ, रिकर्जन ने सारा काम कर दिया। तो आप ये बोलोगे ना कि अच्छा स्टेप्स तो बार बार लगे, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी शायद ऑर्डर ऑफ एन होगी मेरी, ठीक है, time complexity order of N है, लेकिन स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी तो कुछ एक्स्ट्रा यूज ही नहीं हुआ, यानी कि ऑर्डर ऑफ वन। गलत, ऑर्डर ऑफ वन नहीं है। इनफैक्ट यहाँ पे तो बवाल ही मचा हुआ है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इतनी कम यूज़ नहीं हो रही है। एक बार आ जाते हैं अपने प्रीवियस कोड पे इधर। अब वैसे तो ये रिवर्स करने को था, लेकिन बात एक ही है, अगर मैं बस इस लाइन को उठा के यहाँ नीचे लिख दूँ, ऑलमोस्ट सेम कोड है वरना। क्या यहाँ पे आपके हिसाब से कोई नया Stack नहीं बन रहा है? सोच के देखो, आपके हिसाब से कोई नया Stack, कोई भी Stack नहीं बन रहा क्या? मैंने यहाँ पे ये पास किया, फिर आप बोलोगे इसी को तो पास कर दिया इस फंक्शन में, तो यही तो पास हुआ है, फिर वापस से यही तो पास हुआ है, इसी के अंदर तो चेंजेस हुए हैं, इसी में तो चेंजेस हुए हैं मेरे भाई साहब। एक कॉल Stack होता है, ठीक है भाई, एक चीज़ कहते हैं हम कॉल Stack, और ये आपने रिकर्जन में पढ़ा होगा, मानवी मैम ने आपको पढ़ाया होगा, या फिर अगर आपने मुझसे सी लैंग्वेज में पढ़ा है तो आपको पता होगा, वैसे तो मानवी मैम ने पढ़ाया है कॉल Stack. जब मैं बार बार ये कॉल्स लगा रहा हूँ, जब मैं ये कॉल्स लगा रहा हूँ तो कॉल लग कैसे रही है? जब मैं अगर प्रिंटिंग की बात करूँ तो ऐसा काम हो रहा है कि पहले मान लो ये मेरा कॉल Stack है, तो हम मेन फंक्शन में हैं, हम अभी मेन फंक्शन में हैं। मैंने क्या किया, मेन में एक कॉल लगाया, क्या कॉल लगाया, डिस्प्ले का। तो इस डिस्प्ले में मैंने एक बारी के लिए अपना Stack भेजा, तो ये अपने आप में एक Stack होता है कॉल Stack, तो ये मेमोरी खाता है, ये फ्री फंड के काम नहीं है, और ऑफ ऑर्डर ऑफ एन ही है, ऑर्डर ऑफ एन फ्रेम्स है बेसिकली, Stack फ्रेम्स कहते हैं इनको, ठीक है। बट एनीवेज मैं बार बार Stack में एक इंफॉर्मेशन फिट कर रहा हूँ, अगर आप थोड़ा सा नोटिस करो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, क्योंकि जब मैं वापस जाता हूँ, ये देखिए जैसे कि इधर आते हैं, जब मैं कॉल लगा रहा हूँ, यहाँ पे कॉल लगाई, यहाँ पे कॉल लगाई, तो जैसे अब मैं इधर आ गया था और मैं फिर वापस जा रहा था इधर, जब इसका सारा काम हो गया, तो आप नोटिस करो वापस जाते समय तो यहाँ पे तो पूरा वन और टू ही भरा हुआ है वो Stack जो है, ठीक है, यहाँ पे वन और टू ही भरा हुआ है हमारा।
तो वो कैसे है, क्योंकि ये होल्ड करके रखना है ना, कुछ मेमोरी होल्ड करके रखता है, ठीक है। तो वो होता है हमारा ये चीज़ कि भाई कॉल Stack मेमोरी लेता है हमारी, तो ये ऑर्डर ऑफ वन नहीं है इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, ये भी ऑर्डर ऑफ एन ही है यार। मोटा मोटा अगर बोले तो ऑर्डर ऑफ एन ही है, क्योंकि बार बार कॉल लग रहे हैं ना यार, तो ये भी कहीं स्टोर हो रही है ना पूरी इन्फॉर्मेशन, बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है तो उल्टा इसमें बहुत सारे वेरिएबल्स स्टोर हो रहे हैं। अगर आप देखो हर फ्रेम में, इनफैक्ट ये देखो हर बार जब मैं कॉल लगा रहा हूँ, हर बार जब मैं कॉल लगा रहा हूँ तो मैं एक वेरिएबल स्टोर करके रख रहा हूँ टॉप, और वो टॉप अलग है, इस फंक्शन का टॉप अलग है, ये वाला टॉप अलग है, ये टॉप अलग है, ये टॉप अलग है। तो इन वेरिएबल्स को स्टोर करने, कितने वेरिएबल्स है देखो, पांच तो यही वेरिएबल्स हो गए, तो एन वेरिएबल्स हो गए ना, जितना मेरा साइज होगा। लो भाई, तो इनफैक्ट ज़्यादा खर्च होता है, अगर मैं मोटा मोटा बताऊं, इवन ऑर्डर ऑफ एन से ज़्यादा ही होती है काइंड ऑफ, लेकिन हम अप्रॉक्सीमेटली इतना ही बोल देते हैं कि चलो यार यही ले लो तुम, ऑर्डर ऑफ एन ही ले लो, ठीक है। तो ये बार बार कॉल लग रहा है, कॉल Stack खर्च हो रहा है। एनीवेज बात करते हैं, एक और होमवर्क दे देते हैं आपको कि भाई रिवर्स करके दिखाओ Stack को। रिवर्स Stack हमने देख लिया था रिवर्स भी कैसे करते हैं, ठीक है, लेकिन रिवर्स करके दिखाओ रिकर्सिवली। अगेन इसमें कोई काम नहीं करना आपको। एक बार मैं रिवर्स Stack रिकर्सिवली, नहीं ये खुद सोचना यार, ये नहीं होता तो थोड़ा यूट्यूब यूट्यूब पे देखना, लेकिन मैं इसकी हिंट दे सकता हूँ बस। हिंट इसकी यही है, पुश एट बॉटम भी यूज़ होगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर है, मैं जब जाता हूँ रिकर्जन की कॉल लगाता हूँ तो मैं ये कहता हूँ अगर मैंने फोर को निकाल दिया तो इस बाकी वाले Stack को रिवर्स करके लाओ, ठीक है, फोर को यहाँ रख दो और काम कर दो। तो पूरा नहीं बताऊंगा ढंग से, खुद सोचो, ठीक है, मैं नहीं बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं यार, और remove from bottom bottom slash any index करते हैं, ठीक है। ये भी बहुत सिंपल है। मान लीजिए आपके पास Stack है, इसको भी क्लास वर्क रख लेते हैं ना, बार बार आपको क्यों सेम चीज़ पड़ा है, ये आप खुद करना कोड इसका, लेकिन मैं आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए ये Stack है और Stack है वन टू थ्री फोर फाइव, मान लीजिए एस टी नाम है Stack का। मुझे क्या करना है, बॉटम में से इस वन को रिमूव कर देना है, लास्ट एलिमेंट, या फिर कोई भी इंडेक्स, ये थ्री दे रखा है रिमूव। सेम काम करना है यार, वही सेम काम, कुछ नहीं है। एक नया Stack या फिर एरे बना लो, जो आपका मन करे वो बना सकते हो, ठीक है। इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, ठीक है, मोटा मोटा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उतनी रहती है। फिर इसको इधर ले आओ, फिर इसको इधर ले आओ, ठीक है। कब तक लाना है, जब तक Stack का साइज इज ग्रेटर देन वन। तो आपको लूप लगाना है वाइल, ये एक नया Stack आर टी बना दो, जब तक मेरे Stack का साइज इज ग्रेटर देन वन है, ठीक है, तब तक पॉप करते रहो। अब आप बोलोगे ग्रेटर देन जीरो, नहीं नहीं, ग्रेटर देन जीरो में तो सारा एलिमेंट हट जाता है ना। तो यहाँ पे तब तक आप एक काम करो, आप पॉप कर दो इसके एलिमेंट को और इस नए Stack में पुश कर दो, R T dot push is S T dot pop.
ठीक है, ये एलिमेंट हटा हटा के यहाँ पे पुश करते जाओ जब तक हमारा साइज़ वन नहीं होता, क्योंकि लास्ट एलिमेंट है। फिर जब वन हुआ साइज़ तो ये जब लूप खत्म हो गया तो सिंपल एक काम करो, एस टी डॉट पॉप, हमेशा के लिए हटा दो इसको, ठीक है, इसको आप इसकी काम ही ख़त्म कर दो इसका पूरा का पूरा। एंड फिर वापस से आपको एक काम करना है, इस पूरे Stack को खाली करके यहाँ पे भी डालना है। तो एक काम कीजिए, वाइल हमारा जो आर टी का साइज़ है ग्रेटर देन ज़ीरो है, क्योंकि खाली करना है हमें, तो सिंपल यहाँ पे आप करोगे आप एस टी डॉट पुश, देखो सेम है, आर टी डॉट पॉप, ठीक है। Stack सिंपल है यार, कोई काम नहीं है। तो इसको खाली करते रहो जब तक ये एम्प्टी नहीं होता, टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। आप समझ गए होगे कैसे करना है। सेम काम आपको अब एनी इंडेक्स वाले में करना है, मैं आपको बताऊंगा नहीं कैसे करना है। बस इंडेक्स मान लीजिए, मान लीजिए ज़ीरो वन टू थ्री है, आपको सेकंड इंडेक्स की चीज़ हटानी है, तो अब आप खुद सोचो कब तक आप वो काम करोगे, कब तक आप वो चीज़ करोगे। सिंपल एक काम कर सकते हो ना, वाइल Stack साइज ये ज़ीरो वन टू है, अगर सेकंड इंडेक्स का हटाना है तो जब तक मेरे Stack का साइज़, तब तक मेरे Stack का साइज़ यहाँ पे कितना नहीं हो जाता, मेरे को इन एलिमेंट्स को बरकरार रखना है और इनको यहाँ फेंकना है, फाइव फोर, तो जब तक टू से ज़्यादा नहीं है तब तक हटाते रहो। ये चीज़ आप खुद सोचना, अब इंडेक्स वाली करा चुका हूँ मैं ऑलरेडी। आगे बढ़ते हैं, रिवर्स Stack. अच्छा रिवर्स Stack मैंने आपको पढ़ाया नहीं था क्या? रिवर्स Stack पढ़ाया तो था, ठीक है। यहाँ पे कॉपी करते हुए समझाया तो था कि रिवर्स कैसे आप कॉपी कर सकते हो, बट एनीवेज एक बार वापस समझा देता हूँ, बहुत सिंपल है। रिवर्स Stack की अगर मैं बात करूँ तो आपको मान लीजिए एक Stack दे रखा है और यहाँ पे लिखा है वन टू थ्री फोर, ये है एस टी। तो अगर आपको सेम Stack को रिवर्स करना है इटरेटिवली तो आप दो Stacks की मदद लेते हो। पहले एक Stack बनाइए आर टी, ठीक है, आपको इसी में अगर रिवर्स डालना है तो आप सबसे पहले इसको खाली कर दो इसमें। आप बोलोगे रिवर्स तो हो गया, रिवर्स तो हो गया, लेकिन दूसरे Stack में हो गया, तो क्या वापस इसको इसमें डाल देंगे? लेकिन नहीं, काम नहीं बनेगा ना यार, सेम ऑर्डर हो गया फिर तो कुछ हुआ ही नहीं। तो आप एक नया Stack बना लो टोटली, जिसका आप नाम कुछ और रख दो, इसका आप नाम रख दो आ, क्या नाम रखे इसका, इसका नाम रख दो ए टी या कुछ भी, Stack का नाम तो कुछ भी रख सकते हो ना आप। और अब एक काम करो, इसको इसमें खाली करो पहले, इसको इसमें खाली करो। अब हुआ क्या, ए टी के अंदर जिस ऑर्डर में है ना वो ऐसे था, ये पहले वन टू थ्री फोर था, खाली होके फोर थ्री टू वन, फिर वापस से बन गया। अब एक काम करो, इसको खाली करके इसमें डाल दो। आप समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूँ? तो देखना रिवर्स ऑर्डर में चीज़ें आ जाएगी। ये देखो वन, ये हो गया, अब फोर थ्री टू वन हो गया मेरा, ठीक है, फोर थ्री टू वन, पहले वन टू थ्री फोर था। समझे मैंने क्या किया, इसका सारा सामान इसमें डाला, इसका इसमें डाला और वापस से इसका इसमें डाला। तो ऐसे आप रिवर्स कर सकते हो, लेकिन आपकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, दो एक्स्ट्रा Stacks यूज़ कर रहे हो आप, तो ऑर्डर ऑफ टू एन यानी कि ऑर्डर ऑफ एन तो यहाँ पे यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो space complexity is two extra stacks That is order of n, order of two n भी ऑर्डर ऑफ एन होता है, राइट। अब यहाँ पे रिवर्स तो हो गया सिंपल, ये तो बहुत सिंपल है। क्या इसको रिकर्सिवली भी किया जा सकता है कि Stack को हम रिवर्स कर दें, जो मैंने आपको होमवर्क दे रखा था, ठीक है। सबसे पहले तो यार इसको भी सॉल्व कर लेते हैं एक बार के लिए, पहले इसका कोड करते हैं, फिर रिकर्सिवली भी कर ही लेंगे यार, मैं कर तो सारा लेता ही हूँ, बस आपको बोलता हूँ कि कर लो कर लो। आ जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे रख देते हैं पूरे Stack को, अगर मेरे को रिवर्स करना है डॉट जावा, एंड इसको बंद करते हैं एक बार, डिस्प्ले Stack वाला ये उठा लेते हैं, Stack अपना यही उठाएंगे हम हमेशा, ठीक है, ये हमारा स्टैंडर्ड है। तो यहाँ पे लिख देते हैं पी एस वी एम, ये लो भाई, ठीक है भाई। तो ये हो गया हमारा यार, इसको गायब करो, ये हमारा Stack है वापस से वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल। मुझे क्या करना है, इसको रिवर्स करके प्रिंट कराना है। तो आप, मैंने क्या बोला था, दो नए Stack बना लो। तो एक काम करो, सबसे पहले एक नया Stack बनाओ जिसमें इस Stack को खाली कर दो, इसका नाम रख दो आर टी। तो सिंपल खाली करना तो बहुत सिंपल है, जब तक Stack का साइज जीरो से बड़ा है पॉप करते रहो करते रहो, और किस में डालना है, आर टी में पुश कर दो यार, जो एलिमेंट इसमें से निकालोगे उसको आर टी में पुश कर दो, सिंपल। ये लो भाई, इसको पॉप करो, आर टी में पुश करो। अब देखो आर टी मेरा पूरा बन गया। अब सिंपली आपको एक नया Stack एक और बनाना था यार, पूरा कॉपी करते हैं इसको, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, नया Stack बना दो आप, इवन इसका नाम रख देते हैं क्यूटी, ठीक है, चलो क्यूटी Stack बनाया हमने। अब आर टी को खाली कर दो इसमें, तो जब तक अब आर टी का साइज ज़ीरो से बड़ा है तो एक काम कर दो, इस क्यूटी में पुश कर दो, क्यूटी में यार पुश कर दो अपने आर टी को, पॉप कर दो, ठीक है, बहुत सिंपल। अब क्यूटी में पूरा आ, सारी चीज़ें आ गई जो एक्चुअली में इनिशियली एस टी के अंदर थी, ठीक है। और साथ ही साथ में ना प्रिंट भी कराते रहते हैं, पहले अपने Stack को प्रिंट करा लेते हैं एक बार कि इनिशियली क्या सीन है उसका, फिर अपने इस Stack को प्रिंट करा लेते हैं आर टी को भी एक बारी के लिए, जब इसमें हमने चीज़ें भरी। फिर हम एक काम करते हैं, इस क्यूटी को प्रिंट करा लेते हैं, क्यूटी में क्या सीन रहेगा यार मेरा, एंड वापस से क्यूटी को खाली करके आपको Stack में डालना है। तो एक दो तीन, ठीक है, दो बार हमने खाली कर लिया, वापस से आपको लिखना है जब तक मेरा क्यूटी का साइज ज़ीरो से बड़ा होता है तो एक काम कीजिए, अपने Stack के अंदर पुश कर दीजिए, क्यूटी को पॉप कर दीजिए, ठीक है, ये वाला एलिमेंट। अब एक बार वापस से अपने Stack को प्रिंट करा लेते हैं, साउट एस टी, ठीक है। तो चलिए रन करते हैं, चार चीज़ें हैं यहाँ पे, रन किया तो आप देख सकते हो, अच्छा ये रन नहीं हुआ, ये रन ऐसे होता है यार, ये लो भाई रन किया, चार चीज़ें आ गई। पहले मेरा Stack था one two three four five, मैंने उसको खाली कर दिया आर टी के अंदर जो कि five four three two one बन गया। फिर मैंने इसको खाली कर दिया इसमें, तो ऑफकोर्स रिवर्स खाली होता है अपने आप से, वन टू थ्री फोर फाइव, फिर वापस से इसमें डाल दिया अपने Stack में। आई होप आपको समझ आ रहा होगा, तीन लूप्स लगाए बेसिकली, ऑर्डर ऑफ थ्री एन वाला काम हुआ है यहाँ पे अगर पूरा पूरा देखा जाए टाइम के हिसाब से, और स्पेस ऑर्डर ऑफ टू एन, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब इसी को क्या हम रिकर्सिवली कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। रिकर्सिवली का थोड़ा सा एल्गोरिदम हमारा मस्त रहता है, क्या रहता है उसमें पुश एट बॉटम इस्तेमाल होगा। तो ये है हमारा इटरेटिव सॉल्यूशन, और यहाँ पे अब होने वाला है हमारा रिकर्सिव सॉल्यूशन। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक Stack है, ठीक है, जिसमें है वन, जिसमें है हमारा वन टू थ्री फोर, और एक बारी के लिए हम फोर ही रख लेते हैं, छोटा Stack रखेंगे बेटर रहती है सारी चीज़ें, राइट। तो वापस से बनाते हैं, बहुत बढ़िया। अब देखिए रिकर्जन में मैं क्या कहता हूँ, मैं इसको ऑफ कोर्स पास करा दूंगा रिकर्जन में। तो मान लीजिए ये वो फंक्शन है रिवर्स करने का, वॉइड रिवर्स, जिसमें मैंने अपने Stack को भेजा। अब इसके अंदर मैं काम क्या करूंगा बड़े गौर से देखना। इसमें एक तो पुश एट बॉटम इस्तेमाल आएगा, जो पुश एट बॉटम का एक फंक्शन बना के रख लेना आप, बार बार काम आएगा वो, ठीक है, बार बार काम आएगा तो एक फंक्शन बना लेना। ये मैं नहीं सिखाऊंगा कि फंक्शन कैसे बनाते हैं एक चीज़ का जो मैं पढ़ा चुका हूँ। तो रिवर्स के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बाहर के एलिमेंट को ऑफकोर्स पॉप कर देंगे, हम निकाल के रख लेंगे। Int top element is equal to S T dot pop. ये तो क्योंकि हमें इसी का एक्सेस है ना, पॉइंट ये है कि हमें इसी का तो एक्सेस है, तो हमने एक काम किया यार, इसको हमने निकाल दिया बाहर एक बारी के लिए। फिर हम क्या करेंगे, हम रिकर्जन से बोलेंगे, हम रिकर्जन से बोलेंगे कि भाई इस चीज़ को आप रिवर्स करके ले आओ, मुझे नहीं पता आप कैसे रिवर्स करोगे, लेकिन आप रिवर्स करके आओ, ठीक है। तो रिवर्स, और इसमें मैं ये अधूरा Stack भेजूंगा, यानी कि थ्री टू वन वाला Stack पास करूंगा, फोर को निकाल दिया। अब रिकर्जन से मैं कहता हूँ कि भाई इसको रिवर्स करके लाओ, मेरे को नहीं पता कैसे होगा, आ, वो आपके ऊपर है, ठीक है। तो आप इसको यार रिवर्स करके लाओ। तो रिकर्जन ने बोला ठीक है मैं रिवर्स करके ले आता हूँ। तो मान लेते हैं रिकर्जन रिवर्स करके ले आया, मुझे नहीं पता कैसे लेकिन ले आया, ठीक है। तो ये काम हो गया। अब आप सिंपल बोलोगे क्या वापस से मैं इसको ऊपर लगाऊं? नहीं, मुझे पूरा रिवर्स करना था ना Stack, तो ऐसे आना चाहिए ना। तो अब मैं नीचे क्या करूंगा, अब मैं सिर्फ एक फंक्शन लगाऊंगा पुश एट बॉटम, इसका एक फंक्शन बना लेना। ये मैंने आपको सिखा तो दिया ही है कि कोई भी एलिमेंट हम Stack के नीचे कैसे कर सकते हैं with the help of extra stack, कैसे मर्जी कर देना, चाहे रिकर्जन से इटरेटिवली। तो पुश एट बॉटम आप अपने इस टॉप एलिमेंट को कर देना। तो इसके बाद क्या हो जाएगा, इसके बाद कुछ ऐसा काम होगा कि कुछ ना कुछ होके ये वापस से इधर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं Stack मेरा रिवर्स हो चुका है, ठीक है, क्लोज। लेकिन इसका बेस केस क्या होगा, कुछ तो बेस केस रहा होगा ना मेरा, बेस केस क्या रहेगा मेरा यहाँ पे, ये कमाल की बात है। बेस केस तब होगा जब अगर मान लीजिए मेरे को अपना एक एम्प्टी Stack मिल रहा है, तो एम्प्टी Stack के केस में क्या मैं सिंपली यहाँ पे रिटर्न कर दूं तो क्या काम बन जाएगा? या मान लीजिए इसको एक बार ना पूरा हम एक काम करते हैं, ड्राई रन करके देखते हैं कि क्या ये काम, ये जो चीज़ है ये काम करेगी ढंग से या ये काम नहीं करेगा। इसके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पे सोचते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको उठा के थोड़ा सा ड्राइंग अच्छी करते हैं, वापस से अपना Stack बना लेते हैं। मान लीजिए ये है मेरा वन टू थ्री फोर, इसी फंक्शन को हम बार बार चलाएंगे, तो ध्यान रखना मैं बार बार लिखने नहीं वाला हूँ। पहले मेरा फंक्शन ये है, मैंने क्या बोला कि Stack के ऊपर की चीज़ को यार पॉप कर दो, और अलग अलग इटरेशंस के लिए मैं इसकी अलग अलग कॉपी बना लेता हूँ कि जब बार बार ये फंक्शन में पास होगा तो कैसा दिखेगा उसके बारे में हम सोचेंगे। ठीक है, कैसा दिखेगा तो उसके बारे में हम यहाँ पे सोचेंगे। ये हमारा फंक्शन है, मान लेते हैं, इसको हम यहाँ लिख देते हैं रिकर्सिव मेथड। ठीक है भाई, आई रह गया। अब देखिए मैं वापस से इसको कर लेता हूँ, एक तो कॉपी, ये मेरा बार बार हर इटरेशन में Stack जाएगा। आप समझना मैं करना क्या चाहता हूँ, ऐसा नहीं जाएगा ऑफ कोर्स, मैं आपको समझा दूंगा कि कैसा जाने वाला है, कैसा जाने वाला है। सबसे पहले कॉल लगी तो यहाँ पे आए हम, हमने पूरा Stack पास किया, मैंने टॉप एलिमेंट निकाल दिया। बेस के सभी सोचेंगे कि क्या होगा, टॉप एलिमेंट मैंने निकाल दिया तो फोर को मैंने बाहर रखा। फिर मैंने रिवर्स Stack, मैंने एक कॉल लगा दी जिसमें मैंने ये वाली चीज़ें आगे भेज दी, तो मैंने कॉल लगा दी। एक बारी के लिए इधर आ जाते हैं, अभी के लिए मैंने पुश एंड बॉटम नहीं किया। तो हम इस काम पे अभी हम अभी अटके हुए हैं, ये काम पूरा नहीं हुआ है, हमने सीधा कॉल लगा दी अभी के लिए। तो मैं ऐसा एरो बना रहा हूँ कि मैं कॉल लगा चुका हूँ इस चीज़ पे, ये लास्ट लाइन मेरी नहीं चली है। ठीक है, अब हम इस पे आ गए थ्री टू वन पे, तो वापस से हमने पॉप किया, हमने इसका टॉप एलिमेंट पॉप किया, फिर मैंने रिकर्जन से इसको रिवर्स कर दिया, तो मैंने कॉल लगाई, मैंने पास किया, उसमें ये बोल के आया कि भाई तू रिवर्स करके दे, मेरे को नहीं पता कैसे होगा। ठीक है भाई, यहाँ पे टू और वन चले गए मेरे एलिमेंट्स। फिर वापस से मैंने टू को पॉप कर दिया, मैंने रिकर्जन को बोला कि जो ये वन है ना इसको भेजो और इसको रिवर्स करके लाओ, लेकिन यहाँ पे मेरे को खाली करने की ज़रूरत ही नहीं है Stack को। क्यों? जब मेरा इसी को मैं भेज रहा हूँ, मान लो मैंने ये भेजा अब कि वन को रिवर्स करके लाओ, तो वन को रिवर्स करने के लिए क्या आप मेरे को इसको पॉप करने की ज़रूरत है क्या? नहीं। और वापस डालने की नहीं। ये जो Stack है सिंगल एलिमेंट का Stack हमेशा रिवर्स उसका सेम ही रहता है। मान लीजिए Stack मेरा ये है फाइव, तो इसका रिवर्स भी तो यही होगा ना फाइव। तो अगर एलिमेंट एक बचता है मेरा तो एज इट इज़ एक काम कीजिए, रिटर्न कर दीजिए तब। ठीक है, तो इस केस में मैंने क्या किया, फिर वापस से इसको रिटर्न कर दिया। मैंने बोला ये ऐसे ही होता है। अब जब रिटर्न कर दिया तो इस लाइन पे आए होगे हम, लास्ट की लाइन बची है पुश एट बॉटम। तो अब ये चीज़ हो गई, ये चीज़ हो गई जैसे इसकी। अब आया पुश एट बॉटम टॉप, तो इसको मेरे को पुश एट बॉटम करना है। तो मैंने क्या किया, अपना कोई भी फंक्शन लगाया, उस पर इससे ये काम हुआ। अब ये सारा काम हो गया तो वापस रिटर्न हो गई, इस पर कॉल लगी, तो क्या हुआ, ये गया है ना, अब ये चेंज हो चुका है, जो वन और टू है ये चीज़ रिवर्स होके ऐसी बन चुकी है रिकर्जन से। ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं ये चीज़ हमारी ऐसी बन चुकी थी। और हमने क्या किया, अब इसको थ्री को पुश एट बॉटम किया, तो कुछ ना कुछ हमने ऐसा काम किया जिससे थ्री हमारा पुश एट बॉटम हो गया।
थ्री हमारा जिससे पुश एट बॉटम हो गया, ठीक है भाई। एंड फिर हम वापस से इधर आए, इसका काम भी सारा हो गया, वापस आए तो ये तब तक चेंज हो चुका था पूरा, ठीक है, क्योंकि Stack रेफरेंस से है तो वन टू थ्री ये हो चुका था। अब हमने कुछ मैजिक किया पुश एट बॉटम लगा के और फोर इधर आ गया। तो अब आपको खुद ये सोचना है, हमें पता है बेस केस बस ये था कि अगर मेरा Stack का साइज ज़ीरो नहीं, अगर equal to equal to one है तो भाई रिटर्न कर दो, वो ऑलरेडी रिवर्स हो चुका है, ठीक है। तो ये हमारा यार यहाँ पे कोड रहता है, ठीक है। यहाँ पे एक बार एक बार कोड भी आपको करके दिखा देता हूँ ना यार, मैं कोड करके दिखाई देता हूँ, रिवर्स Stack के अंदर है ना हम, तो एक बार के लिए इन सब चीज़ों को हटाते हैं जो हमारा इटरेटिव मेथड है, और यहाँ पे हम ये लिख लेते हैं। सबसे पहले अपने Stack को प्रिंट करा लेते हैं यार, साउट Stack, फिर एक बार कॉल लगा लेते हैं कि रिवर्स, ठीक है, यहाँ पे हमने Stack को भेजा और फिर वापस से Stack को एक बार प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। तो फंक्शंस बनाते हैं। फंक्शंस क्या थे हमारे यहाँ पे, पब्लिक स्टैटिक वॉइड और रिवर्स करने वाला फंक्शन, जिसमें एक Stack आएगा इंटीजर का, इंटीजर का, इसका नाम भी एस टी दे दो। मैंने क्या बोला, सबसे पहले बेस केस, अगर पहले से Stack का जो साइज है यार वो वन के बराबर है तो फेंक दो इसको, ऐसे ही छोड़ दो, ये ऑलरेडी रिवर्स हो चुका है। दूसरा, यहाँ पे पहले टॉप एलिमेंट को निकाल दो अगर ऐसा नहीं है, int top is equal to S T dot pop, तो टॉप एलिमेंट को निकाल दिया। फिर मैंने बोला यार कि भाई मैं कहता हूँ कि रिकर्जन मेरा काम करके आ जाएगा बचे कुछ Stack का, और जब ये काम करके आ जाएगा तो एक काम करूंगा, अब मैं वापस से इस टॉप एलिमेंट को बॉटम में पुश कर दूंगा, तो मैं कर दूंगा पुश एट बॉटम, ये भी वॉइड का फंक्शन होगा, पुश एट बॉटम, और यहाँ पे मैं अपने इस एलिमेंट को पुश कर दूंगा। किस एलिमेंट को यार, टॉप को, टॉप को मैंने पुश कर दिया। लेकिन इसमें एक और चीज़ पास करूंगा ना मैं, पुश एट बॉटम कहाँ पे हो रहा है, पॉइंट तो ये है ना कि पुश एट बॉटम मेरा हो कहाँ पे रहा है, ये इसी फंक्शन के अंदर हो रहा है, क्या मर्जी हो रहा है। तो मैं यहाँ पे एक Stack भेज देता हूँ, अपने इसी Stack को भेजूंगा एंड अपने इस टॉप एलिमेंट को डाल दूंगा। अब इसका एक दूसरा फंक्शन बनाने की एज सच अगर मैं बोलूँ ना ज़रूरत है नहीं, मैं यहीं की यहीं अपना जो पुश एट बॉटम वाली चीज़ होती थी ना कि एक दूसरे Stack में खाली करके, तो मैं वो काम कर सकता हूँ इंसर्शन इन Stack करके, ठीक है। तो फंक्शन भी देखो मैं बना सकता हूँ, ऐसा नहीं है फंक्शन नहीं बना सकते, फंक्शन ही बना लेते हैं in fact, push at bottom. And finally जैसे ही मैंने पुश एट बॉटम किया तो खत्म, I think उसके बाद तो कुछ लिखना ही नहीं है। बट एक फंक्शन बना लेते हैं पब्लिक स्टैटिक, ठीक है, स्टैटिक, फिर यहाँ पे वॉइड पुश एट बॉटम, जो कि रिसीव करेगा एक एलिमेंट, एक तो Stack रिसीव करेगा ये Stack इंटीजर एस टी, और एक एलिमेंट रिसीव करेगा इंट एक्स मान लीजिए, जिसको उसको पुश करना है बॉटम में, राइट। हमने उल्टी चीज़ें दे दी, यहाँ पे Stack देंगे और यहाँ पे मैं दे देता हूँ अपना टॉप, राइट, इधर आ जाते हैं। अब मैंने बोला था पुश एट बॉटम करना बहुत आसान है। अब इसको भी आप चाहे तो रिकर्सिवली भी कर सकते हो, इस खुद से इस चीज़ को आप रिकर्जन एक और लगा सकते हो यहाँ पे कि पुश एट बॉटम रिकर्सिवली कैसे होता है, और आप ऑफकोर्स इसको वो भी कर सकते हो, क्या बोलते हैं, इटरेटिवली भी कर ही सकते हो। मैं एक बार यहाँ पे रिकर्सिवली करके दिखाता हूँ और आप सोचना कि मैंने किया कैसे है, ठीक है। रिकर्सिवली का मेथड आपका सिंपल रहेगा कि बॉटम पे पुश करना है ना, तो आप एक बारी के लिए सबसे पहले तो वापस से int top is equal to S T dot pop, आप यहाँ पे ये इस एलिमेंट को निकाल लोगे, राइट। आप बार बार भेजते रहोगे अपना, क्या कहते हैं ये चीज़, पुश एट बॉटम जो रिड्यूस Stack है, बचा हुआ Stack, और अपना ये एक्स एलिमेंट, अभी तक इसको आप पुश नहीं करोगे, ठीक है। आप सिंपल काम करोगे एंड बाद में जब ये काम हो जाएगा पूरा जो भी आपका है पुश एट बॉटम का, तो आप यहाँ पे वापस से अपने Stack में पुश कर दोगे इस टॉप एलिमेंट को, बस और कोई काम आपको करना नहीं है। बेस केस आपको यहाँ पे ये देखना होगा कि भाई अगर गलती से मेरा Stack अब खाली हो चुका है, if stack dot size equal to equal to zero, तो एक काम करो अब पुश कर दो, S T dot push X, simple, ठीक है। एक बार इस कोड को रन करके देखते हैं, आपको समझ आएगा कि रिवर्स हो रहा है नहीं हो रहा है। ये देखिए रन किया, ओके, तो एक छोटा सा एरर आ रहा है यहाँ पे, और I I think over overflow वाला आ रहा है कुछ, एक्सेप्शन इन थ्रेड। तो पहले हमारा Stack तो प्रिंट हो गया, फिर रिवर्स करके प्रॉब्लम आ रही है, रिवर्स किया हमने फिर प्रिंट किया, ठीक है। तो एक बार देखते हैं यार एरर क्या है, एरर पता होना चाहिए ना। हम रिवर्स फंक्शन में गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, Stack को पास किया, कोई दिक्कत नहीं है। अगर Stack का साइज पहले से वन है रिटर्न कर दो, ठीक है। टॉप एलिमेंट को निकाल लो, अपने Stack को रिवर्स कर दो, रिकर्जन कर देगा। एंड जैसे ही मैं रिवर्स करके आ जाता हूँ तो फिर पुश एट बॉटम कर दो अपना ये वाला Stack और जो आपने एलिमेंट निकाला था वो, ठीक है यार, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पुश एट बॉटम कर दिया, बस ख़त्म हो जाना चाहिए मेरा ये कोड जो है यहीं से, ठीक है। तो यहाँ पे परेशानी क्या आ रही है, ये भी ठीक है, पुश एट बॉटम में परेशानी आ रही है क्या, एक बार देखते हैं पुश एट बॉटम, ठीक है भाई, कि अगर Stack का साइज़ मेरा खाली है पहले से तो ऐसे ही पुश कर दो, वरना आप एक काम करो टॉप एलिमेंट को एक बार के लिए निकालो, फिर पुश एट बॉटम कर दो वापस से, उसी रिकर्जन में मैं जा रहा हूँ, और टॉप को वापस से पुश कर दो, ठीक है। एक बार देखते हैं इस कोड को देखते हैं, ये जो पुश एट बॉटम मैंने लिखा है ना यार, इसमें क्या गलती हो रही है, एक बार इसमें देखते हैं। ये पुश एट बॉटम में ही प्रॉब्लम है, रिवर्स Stack का तो कोड बिल्कुल टिप टॉप है, ठीक है भाई। तो मान लेते हैं कि मेरे को मिला यार यहाँ पे one two three four, one two three four, ठीक है। For the sake of it एक काम करते हैं, वन टू थ्री लिख लेते हैं, और मान लेते हैं कि पुश एट बॉटम में जो एलिमेंट कर रहा हूँ, मुझे एक तो Stack मिल गया ऐसे वन टू थ्री, ये मेरे को Stack मिल गया वन टू थ्री, और वन टू ही ले लेते हैं, नहीं थ्री ले लेते हैं चलो। और मेरे को पुश करना है यार बॉटम में सेवन, तो मतलब मेरे को थ्री टू वन सेवन ऐसे बनाना है, ठीक है भाई, पास कर दिया। चेक हुआ क्या Stack का साइज जीरो है, नहीं, आगे बढ़ो। Int top is equal to S T dot pop, तो थ्री को मैंने यहाँ पे निकाल के रख लिया बाहर एक बार के लिए। Push at bottom S T dot X, तो वापस से मैंने इसको भेजा और वही सेम अपने सेवन को भेज दिया, ठीक है। तो सेम कॉल लगी मेरी यार, यहाँ पे आ जाते हैं एक बार, वन और टू को भेजा, ठीक है भाई। फिर वापस से चेक हुआ क्या साइज़ ज़ीरो के बराबर है, नहीं, तो टॉप एलिमेंट को बाहर निकाल लो। फिर वापस से कॉल लगा दो एस टी डॉट एक्स, इस Stack को भेज दो, ठीक है। तो इस Stack को मैंने भेज दिया वन साइज़ के, ठीक है भाई। तो चेक हुआ क्या साइज़ ज़ीरो के बराबर है, नहीं, तो एक काम करो इसको पॉप कर लो यार, इसको आप पॉप कर लो, और एक काम करो पुश एट बॉटम कर दो यार, वापस से कॉल लगा दो, खाली Stack भेज दो। अगली बार खाली Stack मैंने भेज दिया तो क्या साइज़ ज़ीरो के बराबर है, हाँ, तो इसमें सेवन को पुश कर दो, ठीक है। इसमें मैंने सेवन को पुश कर दिया और जैसे ही मैंने सेवन को पुश किया, ओके, तो मेरे को रिटर्न भी तो करना था ना यार, पुश करने के बाद रिटर्न कौन करेगा, बहुत बढ़िया, तभी तो एक एरर आ रहा था, ठीक है। हालांकि इसको ड्राई रन आप खुद ही करना, मुझसे गलती हो गई इसलिए थोड़ा बहुत कर रहा था मैं। ये लो हो गया रिवर्स Stack, ठीक है। तो आप कैसे मर्जी कर सकते हो, यहाँ पे मैंने पुश एट बॉटम और रिवर्स दोनों रिकर्सिवली आपको समझाया है, लेकिन I will highly recommend कि आप इसका खुद ड्राई रन करो। सेम ही काम है, कुछ खास है नहीं, एल्गोज मैंने आपको समझा दिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाते हैं यार Introduction टू Stack तो हमने देख लिया यार, बार बार क्यों आ रहा है ये चीज़, ठीक है। टाइप्स ऑफ ऑपरेशन भी देख लिया। अब हम बात करते हैं यार दो इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में, एक है ओवरफ्लो और एक है हमारा अंडरफ्लो। सबसे पहले अंडरफ्लो को डिस्कस कर लेते हैं। अंडरफ्लो होता क्या है उसके लिए मैं आपको एक बार कोडिंग स्क्रीन पे लेके चलता हूँ अपनी और समझाता हूँ कि अंडरफ्लो यहाँ पे होता क्या है, ठीक है। एक बार इसमें आ जाते हैं एंड यहाँ पे नाम दे देते हैं हम अपना न्यू Java क्लास और यहाँ पे लिख देते हैं अंडरफ्लो और ओवरफ्लो नाम की एक फ़ाइल बना लेते हैं, ठीक है। आपको समझाता हूँ, बहुत छोटा टॉपिक है, ज़्यादा बड़ा कोई चीज़ है नहीं। एक बार आ जाते हैं हम और कॉपी कर लेते हैं अपने इसको, ठीक है। तो S T P S V M, ठीक है। तो मैंने यार एक Stack बना लिया, ये रहा वही एस टी Stack अपना वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पे पुश कर दिया। अब एक बात बताइए, यूजुअली अगर मैं Stack में से एलिमेंट को पॉप करूँ तो क्या कोई दिक्कत होगी? नहीं। ये देखिए, अगर मैं पहले Stack को प्रिंट करता हूँ, फिर Stack में से कुछ पॉप कर लेता हूँ, मतलब कुछ कुछ क्या ऊपर का एलिमेंट ही पॉप होता है हमेशा, एंड फिर वापस से Stack को प्रिंट कर लेता हूँ। तो मैंने आपको समझाया था, पहले Stack वन टू थ्री फोर फाइव है, पॉप करने के बाद वन टू थ्री फोर बचेगा। तो ये देखिए मैं रन करता हूँ इसको, ये तो हम सब जानते हैं, वन टू थ्री फोर प्रिंट हो गया, ठीक है। पहले यहाँ पे Stack तो प्रिंट ही नहीं किया ना मैंने, ये लो भाई वापस, तो वन टू थ्री फोर फाइव है, फिर वन टू थ्री फोर, खाली होते जा रहा है Stack. अब अगर मैं ये ऑपरेशन करते रहूँ करते रहूँ करते रहूँ करते रहूँ, मतलब कि अब अगर मैं वापस से एक पॉप करूँ प्रिंट करूँ, पॉप करूँ प्रिंट करूँ, पॉप करूँ प्रिंट करूँ, तो अब देखना क्या आएगा आंसर। पहले मेरा ये था Stack, पॉप किया तो ये हो गया, पॉप किया तो ये हो गया, पॉप किया तो ये हो गया, पॉप किया तो ये, मैंने चार बार पॉप कर दिया, एक दो तीन चार, चार एलिमेंट्स उड़ा दिए। अब अगर मैं एक और बार ये काम करूं तो क्या होगा? अगर मैं एक और बार ये काम करूं तो खाली हो जाएगा Stack, ये देखो एम्प्टी Stack. और अगर मैं एक और बार ये काम करूं, समझ रहे हो यार, पहले हमारा Stack था ये वन टू, देखो एक बार लिख लेता हूँ, ऐसा सीन था वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसा प्रिंट हो रहा था, ये जो साउट है ये प्रिंट कर रहा था। फिर जब मैंने पॉप किया तो कुछ हालात ऐसे बन गए, हमारा ये फाइव हट गया। फिर जब मैंने वापस पॉप किया तो हालात ऐसे बन गए, फोर भी हट गया। फिर मैंने वापस पॉप किया तो हालात ऐसे बन गए कि हमारा थ्री भी हट गया। फिर वापस देखो यहाँ पे हमारा यहाँ पे टू भी हट गया। फिर यहाँ पे तो Stack मेरा क्या हो गया यार, यहाँ पे Stack मेरा एम्प्टी हो गया, खाली। अब अगर मैं पॉप करने की कोशिश करता हूँ तो I hope आपको समझ आ गया होगा, आपको कुछ मिलने वाला है। यहीं पे एरर आएगा, यहाँ पे नहीं, यहीं पे एरर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि खाली Stack है। अब ये देखिए रन किया, देखिए ये प्रिंट हो गया, ये भी प्रिंट हो गया, ये भी प्रिंट हो गया, ये भी प्रिंट हो गया, ये जैसे मैंने आपको दिखाया वन भी प्रिंट हो गया, एम्प्टी भी प्रिंट हो गया। अब दिखा गया exception in thread main, empty stack exception. Stack अगर खाली है और तुम उसमें से कुछ पॉप कराने की कोशिश कर रहे हो, इट इज नॉट पॉसिबल. उसमें पुश करना अगर तुम्हें कुछ है, इट इज पॉसिबल, ठीक है। अगर तुम्हें उसमें कुछ पुश करना है तो इट इज पॉसिबल. अगर तुम पॉप करते हो इट इज नॉट पॉसिबल. अगर तुम पीक करते हो उसमें भी एरर आएगा। ये देखिए लिखा भी है Stack डॉट पीक के भी एरर आता है और पॉप में भी एरर आता है। मतलब अगर मैंने पॉप की जगह पुश लिखा होता, मान लीजिए हंड्रेड यहाँ पे, तो एरर नहीं आता। फिर आप प्रिंट करोगे तो खाली Stack में हंड्रेड पुश हो जाएगा। ये देखो हंड्रेड पुश हो गया, प्रिंट हो गया। लेकिन अगर मैं बस ये भी नहीं, मैं पॉप की जगह मैं पीक भी लिखूं तो भी एरर आएगा, क्योंकि खाली Stack में कुछ पीक नहीं कर सकते आप। देखो रन किया, एरर, ठीक है। तो ये चीज़ होती है हमारी अंडरफ्लो, इसको हम कहते हैं, ठीक है। वापस आ जाते हैं, इधर आ जाते हैं कि अंडरफ्लो क्या होता है। इफ Stack इज एम्प्टी, ठीक है, तो ये आपका एग्जैक्ट नाम लिख लेता हूँ, आपको मिलेगा। और अगर Stack अगर एम्प्टी है and you are trying to do S T dot peek या फिर और S T dot pop, peek या पॉप में से कोई ऑपरेशन आप परफॉर्म करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हो एम्प्टी वाले केस के अंदर, तो आपको मिल जाएगा एक एक्सेप्शन जिसका नाम होता है यहाँ पे एम्प्टी Stack, लिखा भी है एक्सेप्शन। भाई एरर है ये, ठीक है, क्या है यार, एरर, बहुत बढ़िया। अब अच्छा, अगर मैं साइज का इस्तेमाल करूं, मतलब Stack डॉट साइज, तो वो आ सकता है बिल्कुल। अगर आपका खाली Stack है तो जीरो साइज आ जाएगा, कोई भी यहाँ पे आपकी दिक्कत नहीं रहने वाली। इज एम्प्टी फंक्शन भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बहुत बढ़िया यार, आगे देखते हैं। अब यहाँ पीछे आते हैं थोड़ा ओवरफ्लो। अब जो ओवरफ्लो का कॉन्सेप्ट है ना, अभी हम वो नहीं समझ सकते जब तक मैं आपको इंप्लीमेंट करके नहीं दिखाता हूँ, वो भी Arrays से, ठीक है। ओवरफ्लो बेसिकली क्या होता है, Stack ओवरफ्लो हम तब कहते हैं, हमारे पास एक Stack है और उसकी कुछ क्वांटिटी है, उसकी कुछ साइज है उसका फिक्स्ड। और मैं जैसे यहाँ पे पुश करते जाता हूँ एलिमेंट्स को, one two three five four six seven, और एक बार वो भर गया तो अब मैं अगर वापस से कुछ मान लो एट को पुश करने की कोशिश करूं और अगर Stack मेरा फुल है, इफ stack is full and अगर Stack फुल है and you are trying to do, you are trying trying to push push element, अगर आप ऐसा कुछ करते हो S T dot push anything, यहाँ पे कुछ भी, तो आपको मिल जाएगा एरर, ठीक है। और वो एरर है Stack ओवरफ्लो एरर। और आप Stack ओवरफ्लो वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, एक बहुत ज़्यादा फेमस वेबसाइट का नाम है Stack ओवरफ्लो। लेकिन यूजुअल केसेस में आप ये सोचोगे ना ओवरफ्लो तो कभी आएगा ही नहीं, क्यों आएगा यार? Stack का एक ही तो खास बात मैंने आपको समझाई, एक तो ये सारी तो प्रॉब्लम्स ही है, आप सिर्फ टॉप वाले एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हो, उसी को बाहर निकाल सकते हो, इसी को प्रिंट करा सकते हो, इसी के ऊपर किसी और एलिमेंट को डाल सकते हो। बाकी सारी चीज़ें करने के लिए ऑर्डर ऑफ एन लगता है फालतू में, जबकि Arrays बहुत बेटर है। लेकिन इसका साइज ही तो ऐसी चीज़ थी जो अनलिमिटेड है, आप बार बार डाल सकते हो और आपको एक डिसिप्लिन दे देता है ऑफकोर्स, ये आप डालते रह सकते हो, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, राइट, Stack में। लेकिन ये ओवरफ्लो तब आता है, एक तो तब आता है कि अगर आपका क्या कहते हैं एक्चुअल जो आपकी मेमोरी है, एक्चुअल जो आपकी मेमोरी है, यानी कि कंप्यूटर की जो मेमोरी है आपकी, जो भी आप लैपटॉप या जो भी यूज़ करते हो, अगर ये फुल हो रखा है, अगर मेमोरी फुल हो रखी है तो आपको Stack ओवरफ्लो एरर आ जाएगा, लेकिन ये आप शायद ही कभी देख पाओगे, ठीक है। और दूसरा चीज़ होती है कि अगर आप खुद का एक Stack इंप्लीमेंट करते हो, अगर आप इंप्लीमेंट करते हो, जो कि अब हम जस्ट करने वाले हैं, implement using arrays, using arrays को कर इंप्लीमेंट करके, तो यहाँ पे साइज आपका फिक्स रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे साइज आपका थोड़ा बहुत क्या रहता है यार, यहाँ पे your size is fixed. Of course इसको हम चेंज कर सकते हैं, साइज वेरिएबल भी बना सकते हैं, array लिस्ट का यूज़ कर लो सिंपल, ठीक है, या फिर Arrays में यहाँ पे array लिस्ट बना दो वो चीज़। लेकिन फिर भी अगर सिर्फ ये करते हो और अगर साइज रखते हो आप अपने हिसाब से कोई, तो आप यहाँ पे ये वाला ओवरफ्लो वाला एरर आ सकता है। I hope यार आपको ये चीज़ समझ आ रही होगी। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और अब Implementation देख ही लेते हैं ना यार। सबसे पहले हम देखते हैं array implementation, array implementation of stacks. मतलब आपको पता नहीं है कि Stacks क्या होता है, आपको बस बता दिया गया है कि आपको एक ऐसा डेटा स्ट्रक्चर बनाना है जिसमें जो इंसर्शन है, इंसर्शन है वो सिर्फ टॉप में हो सकती है, जो डिलीशन है वो भी सिर्फ टॉप की हो सकती है एक बारी में, और जो पीक है वो भी सिर्फ टॉप का ही हो सकता है। तो ये परेशानी आपको क्रिएट करनी है। तो आपको खुद से एक तो सबसे पहली बात, अगर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं आती तो इस video को अभी छोड़ दो, आपको ये समझ नहीं आएगा। प्लीज़ जाके मेरी ये video देखो, ऊप्स इन वन शॉट नाम से है। वो एक्चुअली पूरा वन शॉट नहीं है, वो पार्ट वन है, लेकिन वो पार्ट वन क्या है, प्रैक्टिकल, मतलब आपको क्लासेस बनाना सिखाया है, user defined data type, user defined class link list में मैंने आपको समझाई थी कि आप यूजर डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर भी बना सकते हो, I mean तो यहाँ पे आपको वो बनाना है यूजर डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर। तो वो video अगर आपने नहीं देख रखी है तो आपको यार यहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आएगा, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो this is mandatory for implementation purpose, mandatory.
अब हम देखते हैं कि अगर हमें मान लीजिए array दे रखा है, ठीक है, 50, 40, 30, 20, 10, तो हम इसको कुछ ऐसा डालें किसी एक अपनी क्लास बना के कि वो ऐसा दिखे Stack में 50, 40, 30, 20, 10, और हमेशा हम इसके साथ सारे ऑपरेशंस कर पाए। मतलब खुद का Stack बनाना है, सीधी सी अगर मैं बात बोलूँ, यहाँ पे मुझे खुद का Stack बनाना है तो कैसे बनाएंगे, आ जाते हैं यार यहाँ पे। थोड़ा सा सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि जो भी हम क्लास बनाएंगे अपनी, हम एक क्लास बनाएंगे, ऑफकोर्स ऐसे लिखेंगे क्लास Stack. तो इसके अंदर एक तो हम array क्रिएट कर देंगे इंट ARR, अब उसका हम कोई साइज़ देंगे और वो साइज़ आपको खुद सोचना पड़ेगा, ठीक है। मान लेते हैं न्यू इंट, न्यू इंट 100, एक बार के लिए आपने 100 साइज़ का साइज़ दे दिया, या आप ले लेते हो यार मान लीजिए 10 दिखा देता हूँ आपको, वो आपकी मर्जी है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और फिर इसी के साथ इसी को आपको बेसिकली टेक्निकली जो आप Stack बना रहे हो ना वो होगा एक array, लेकिन यूज़र को नहीं दिखेगा, यूज़र को Stack की तरह वो इस्तेमाल करना है। तो एक array को आपको एक Stack की तरह दिखाना है, ठीक है। तो ऑफकोर्स आप कुछ ना कुछ फंक्शंस बनाओगे, क्लास के अंदर हम फंक्शंस बनाते हैं ना यार। एक फंक्शन आप ये बनाओगे, क्या Stack के तीन फंक्शन होते हैं प्रिडोमिनेंटली, कौन से कौन से फंक्शन होते हैं Stack के यार? सबसे पहले आपका होता है कि आप अगर Stack एस टी बनाते हो तो S T dot push, S T dot push कि एलिमेंट पुश कर दो यहाँ पे कोई एलिमेंट। फिर आप एक फंक्शन बनाओ एस टी डॉट पॉप, फिर आप बनाओगे एस टी डॉट पीक। अब एक बार फंक्शनैलिटी बता देता हूँ तीनों की। एस टी डॉट पुश में क्या होगा, वो एलिमेंट इंसर्ट हो जाएगा यहाँ पे, तो आपको एक ऐसा फंक्शन बनाना होगा कुछ ऐसा, ठीक है। यहाँ पे आप लिखोगे वॉइड, क्योंकि कुछ रिटर्न नहीं करेगा ना पुश, पुश का मतलब इंसर्ट कर रहे हैं, तो आप लिखोगे वॉइड पुश इंट एक्स, इस एलिमेंट को आप पुश करोगे, तो आपको ये क्रिएट करना है एक तो। फिर आप एक फंक्शन बनाओगे इंट पीक, यहाँ से आप इंटीजर रिटर्न होता है ना एक, तो ऑफकोर्स यहाँ पे भी कुछ जाएगा नहीं अंदर, ये आपको क्या रिटर्न करके देगा यार, जो टॉप मोस्ट एलिमेंट है। और आपको फिर एक बनाना होगा यहाँ पे, यहाँ बना देता हूँ मैं फंक्शन एक, इधर आ जाते हैं यार सेम, आपको फिर बनाना होगा यहाँ पे एक फंक्शन इंट पॉप। अब मैं इंट पॉप क्यों लिख रहा हूँ यार, क्योंकि ये मेरे को एक तो ये एलिमेंट को हटा भी देगा, यहाँ पे रिमूव भी कर देगा ऊपर के एलिमेंट को, आप आपको वो दे भी देगा रिटर्न करके। हमने देखा ना नॉर्मल जो Stack होता है STL में बिल्ट इन Stack, उसका जो पॉप है वो सिर्फ एक काम नहीं करता, हटाता नहीं है, उसको हम स्टोर भी करा सकते हैं कहीं और, और एक बारी के लिए वो एक एलिमेंट दर्शाता है मेरा, ठीक है, समझ रहे हो, ये चीज़ हमने देख चुके हैं। तो एक तो ये फंक्शन बनाना है हमें, एक ऑफकोर्स ये पुश पीक पॉप, और एक हम फंक्शन बना लेंगे साइज नाम का भी, जो कि मेरे को array का साइज ला के नहीं देगा 10, नहीं, वो मुझे फंक्शन ला के दे देगा यहाँ पे, यहाँ पे इंट साइज नाम का फंक्शन, ये साइज कैलकुलेट करते रहेगा बेसिकली मेरा, ठीक है। ये क्या करेगा यार, ये मेरा साइज रिटर्न कर देगा उस समय तक का जितना साइज हुआ है जब तक मैं पुश कर चुका हूँ। एक और काम करते हैं, हम एक फंक्शन बना लेंगे, क्या यहाँ पे बुलियन के दो फंक्शन बना लेते हैं, बुलियन क्योंकि होते हैं ना, इज एम्प्टी, क्या Stack अभी एम्प्टी है, ठीक है। और एक फंक्शन हो जाएगा आपका बुलियन इज फुल। अब यहाँ पे नया फंक्शन है फुल, क्योंकि हमारा Stack अनलिमिटेड नहीं है, ठीक है। तो ये भी मेरे को रिटर्न करके क्या देगा, ये मेरे को बस ये बता देगा कि हमारा Stack फुल है या फिर नहीं। और एक हम फंक्शन बना लेते हैं इंट कैपेसिटी, और कैपेसिटी हमेशा हमें क्या रिटर्न करेगी, यहाँ पे लिख भी देता हूँ, it will always return, return जो हमारा array है ना, जो हम बनाएंगे उसका लेंथ, सिंपल, ये हमारे array की लेंथ यहाँ पे रिटर्न करके दे देगा, ज़्यादा कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा सिंपल बता रहा हूँ मैं आपको। अब एक बार यार कोड करके देखते हैं ना, तभी आपको समझ आएगा। इधर आ जाते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे लिखते हैं यार अपना array Implementation. प्लीज़ यार इसको बिल्कुल भी स्किप मत करना, मैं आपको इसलिए यार ये बताना चाह रहा हूँ, स्किप इसलिए मत करो क्योंकि ये पूछा जाता है, मेरे इंटरव्यू में पूछा गया था पर्सनली स्पीकिंग, ठीक है। तो ये पूछी जाती है ये चीज़, linked list से Implementation करना, और सिर्फ दो, एक ये नहीं कि array से सीख लिया, दोनों आने चाहिए आपको, ठीक है भाई। आ जाते हैं, इवन क्यू से भी इंप्लीमेंट करना आना चाहिए आपको Stack को, लेकिन वो हम बाद में पढ़ेंगे अगले Lecture में। यहाँ पे लिख लेते हैं पी एस वी एम, ठीक है। अब हम एक काम करेंगे, अपना खुद का एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे। ऑब्जेक्ट मतलब जैसे हम यहाँ लिखते हैं ना, यूजुअली हम ऐसे लिखते हैं Stack इंटीजर, ये तो होता है हमारा इनबिल्ट Stack, ऐसे डिक्लेयर करते हैं, ऐसे हम एक नया Stack बनाते हैं, is equal to new stack, ऐसे बनाते हैं ना यार। ये देखो, अब मैं चाहता हूँ मैं ऐसे ना बनाऊँ, मैं मान लेता हूँ कि ऐसा कुछ है ही नहीं मेरे पास। अब मैं कुछ ऐसा बनाऊंगा कि भाई stack S T is equal to, जैसे स्टूडेंट एस वन मैंने आपको सिखाया था ना, ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, न्यू Stack, ये देखिए, तो देखो अपने आप कुछ काम हो गया, ये एक चीज़ बन गई, इसको भी हटाओ, इसकी जरूरत नहीं है हमें कोई, ठीक है, ये चीज़ नहीं चाहिए हमें। अब मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाना चाहता हूँ खुद का, और फिर मैं चाहता हूँ कि अगर मैंने ऑब्जेक्ट बनाया और अगर मैं ऐसे लिखूँ एस टी डॉट पुश मान लीजिए फोर, तो मेरे Stack में एक्चुअली में फोर चली जाए, तो ऐसा कुछ काम हो। फिर मैं अगर लिखूँ S T dot push, in fact एक डिस्प्ले वाला फंक्शन भी बना लेंगे, Stack का डिस्प्ले कराना भी ज़रूरी है ना कि जो पूरे के पूरे Stack को डिस्प्ले कर दे, ठीक है, वो फंक्शन भी हम बिल्ट इन बना देंगे। मान लीजिए मैं करता हूँ Stack डॉट पुश फाइव, फिर मैं अगर लिखता हूँ Stack डॉट पुश वन, और अगर अब मैं लिखता हूँ S T dot display, S T dot display, तो कुछ ऐसा काम हो कि प्रिंट हो जाए जो मैंने जिस ऑर्डर में पुश किया था फोर फाइव वन, ऐसा काम हो, ठीक है। फिर अगर मैं लिखूँ एस टी डॉट पॉप, और फिर मैं वापस से अगर लिखूं एस टी डॉट डिस्प्ले, अभी ये रेड रेड सब ठीक होगा, टेंशन मत लो यार, हम बनाएंगे ना पूरी क्लास, तो फिर हमारा कुछ ऐसा सीन हो, क्योंकि पॉप करने के बाद एक एलिमेंट उड़ गया, तो अब अगर मैं डिस्प्ले करूँगा तो फोर और फाइव ही लिखा है, क्योंकि ऊपर का एलिमेंट वन उड़ गया, तो ऐसा सीन हो, ठीक है। कर लेते यार एक बार। अगर साइज़ प्रिंट करूँ तो वो भी लिखा आ जाए, जैसे मान लीजिए अगर यहाँ पे मैं प्रिंट करूँ साउट, ठीक है, और यहाँ पे लिखूँ एस टी डॉट साइज, तो हमारा एक्चुअली में ये प्रिंट होके आ जाए थ्री, ठीक है, क्योंकि थ्री मेरा साइज़ है। तो ऐसा सारा काम हो। तो एक काम करते हैं, फटाफट अपनी क्लास बनाते हैं। आप सब जानते हैं फंक्शन के बाहर बनाते हैं क्लास, पब्लिक यहाँ पे लिख देते हैं हम स्टैटिक, यहाँ पे लिख देते हैं क्लास, एंड क्लास का नाम क्या था, यही कैपिटल में Stack, ठीक है। यूजुअली कैपिटल से देते हैं, बेटर रहता है, नोटेशन है मतलब कन्वेंशन है सॉरी, ठीक है। तो इधर देखिए मैंने क्या बोला था, सबसे पहले तो एक array की ज़रूरत है मेरे को, तो यहाँ पे एक array बना लेते हैं, इंट इसका एक मेंबर, ठीक है, इंट यहाँ पे लिख दो ए आर आर, ऐसे नहीं java है ये, int A R R is equal to new int, और अपने हिसाब से साइज दे दो, जैसे अभी के लिए मैं टेन दे देता हूँ, आपको कुछ चीज़ें दिखानी है मेरे को, ठीक है, इनफैक्ट फाइव दे देता हूँ साइज, ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया। साइज मैंने यहाँ चेंज करते रहेंगे हम इस चीज़ को। तो मैंने बना दिया क्या, अपना एक array बना दिया। इनफैक्ट आप इसको यार प्राइवेट भी लिख सकते हो, अब ये सारी चीज़ें भी आपको आनी चाहिए, ऊप्स जाके देखना, ताकि ऐवें ही कोई बाहर से एक्सेस ना कर ले इसको, ठीक है, बट मर्जी है। अब मैं कह रहा था हमें कुछ फंक्शंस बनाने की यहाँ पे ज़रूरत है। कौन सा, सबसे पहला फंक्शन वॉइड, यहाँ पे क्या लिखूंगा, पुश, कि भाई मेरे को पुश करना है, जो कि कुछ रिटर्न नहीं कर रहा बट Stack में पुश करके दे रहा है मेरा एलिमेंट। तो ऑफकोर्स ये एक चीज़ लेगा इंट एक्स, ये देखो पुश किया ना मैंने, यहाँ पे पुश कर रहा हूँ मैं। अब पुश जब मैं करूँगा तो एक्चुअली में क्या होगा हमारे पास, ये थोड़े सोचने की बात है ना। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, array का एक इटरेटर बनाना पड़ेगा। इटरेटर का यहाँ पे मेरे से मतलब है एक वेरिएबल रखना पड़ेगा जो आगे ट्रैवल करते रहे और वही बताए कि साइज कितना है, वही बताए कि कहाँ मेरे को एलिमेंट को पुश करना है, जिसको मैं किससे डिक्लेयर कर सकता हूँ। यहाँ पे बहुत सिंपल चीज़ है, इसको मैं डिक्लेयर कर सकता हूँ हमेशा। मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ इंट आई डी एक्स, ध्यान रखना इंट आई डी एक्स, यहाँ पे लिख देता हूँ प्राइवेट इंट आई डी एक्स, जरूरी नहीं है प्राइवेट की, पर फिर भी माइनस वन। अब ये इंडेक्स करेगा पता है क्या, एक बार इधर आ जाओ, पेन पेपर पे आपको समझाता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मान लीजिए हमने array तो बना लिया, मान लीजिए हमने यार array बना लिया और उसका अच्छा खासा हमने ना साइज़ दे दिया, कितना दे दिया हमने, उसका साइज़ दे दिया यार सिक्स। तो इसके इंडिसेस भी हो गए ना अपने आप, zero one two three four five, right. और मैं इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ एक Stack की तरह, ठीक है, ये नाम है ए आर आर। तो मैं ना एक इंडेक्स बनाऊंगा, मैं एक बारी के लिए अपना एक इंडेक्स बनाऊंगा आई डी एक्स जो कि अभी के लिए माइनस वन पे सेट है। तो मान लीजिए यहाँ पे मेरा माइनस वन है कहीं, ठीक है, मान लीजिए बस इस चीज़ को, कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कह लेते हैं कि एक बार माइनस वन इधर है, एरे का पार्ट नहीं हो। तो अभी के लिए मेरा इंडेक्स बैठा है इस पे स्टार्टिंग में इनिशियली। अब जैसे ही कभी भी मैं पुश करता हूँ ना, तो मैं पता है क्या बोलूँगा कि मेरा एलिमेंट पुश कहाँ पे होने वाला है, मेरा एलिमेंट पुश कहाँ पे होने वाला है, आईडीएक्स की अगली पोजीशन पे, हमेशा आईडीएक्स की अगली पोजीशन पे। और आईडीएक्स एक्चुअली में मेरे को ये भी बताता रहेगा कि मेरा एक्चुअली में ना साइज कितना है। इनफैक्ट एक काम करते हैं, आईडीएक्स को माइनस वन पे रखने की जरूरत ही नहीं है, आईडीएक्स को जीरो पे ही रखते हैं, ठीक है, क्यों ही एक्स्ट्रा दिमाग लगाना। वापस से देखना एक बार, मैं अपने आईडीएक्स को एक बारी के लिए यार जीरो पे रख देता हूँ। अब ये मेरे को पता है क्या बताते रहेगा हमेशा, इस आईडीएक्स से मेरे को ये भी पता लग जाएगा कि साइज कितना आएगा। ये अगर जीरो पे है तो अभी कोई भी एलिमेंट मेरे पास नहीं है, और जैसे ही मैं कोई एलिमेंट इंसर्ट करता हूँ तो मैं एक काम करूंगा, इस आईडीएक्स को आगे बढ़ा दूंगा, मैं इस आईडीएक्स को आगे बढ़ा दूंगा, प्लस वन कर दूंगा। जैसे कि अब अगर मान लो मैंने किया एलिमेंट, यहाँ पे मैं लिखता हूँ वॉइड पुश है ना मेरा फंक्शन, इसको भरना है मुझे, तो यहाँ पे मेरे को ऑफकोर्स एक एलिमेंट मिलेगा पुश करने के लिए इंट एक्स। तो यहाँ पे सिंपल मैं एक काम करूंगा, A R R of I D X पे मैं भर दूंगा एलिमेंट एक्स को, ठीक है। मान लीजिए मेरा एलिमेंट था, यहाँ पे मैंने लिखा था फोर, ठीक है, तो यहाँ पे चले गया फोर, ठीक है। आफ्टर that आपको एक और काम बहुत ज़रूरी करना है, क्या, अपने आई डी एक्स को भाई आगे बढ़ा दो। आई डी एक्स को एक काम करो यहाँ पे प्लस प्लस, सिर्फ ये आपने काम किया, पुश कर दिया, बात खत्म, बस ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है। आई डी एक्स इधर आ गया। अब Stack में आपके पास एक्चुअली में ये आ चुका है। अब दूसरी चीज़, अब मान लीजिए मेरे को और चीज़ें पुश करनी है यहाँ पे, आगे देखते रहते हैं, चलो वो काम तो हम आगे देखेंगे, सारी चीज़ें एक एक करके करते हैं ना। पुश फंक्शन तो बहुत आसान है कि आप array ऑफ I D X को यहाँ पे हम इसको ज़ीरो से ही इनिशियलाइज कर लेते हैं, देखेंगे अगर काम नहीं हो पाया तो। Array ऑफ I D X को आप सिंपली यहाँ पे क्या काम कर सकते हो, आप यहाँ पे इसमें सेट कर दो ये वैल्यू एक्स और I D X plus plus, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ा दिया। अब दूसरे फंक्शन की बात करते हैं, इंट यहाँ पे देख लेते हैं पीक, इंट पीक, जो कि मेरे को अपना टॉप मोस्ट एलिमेंट एक्सेस करके देगा। टॉप मोस्ट एलिमेंट मेरा होगा कहाँ पे, ये सोचने की बात है ना। तो एक बार इधर आ जाओ, मान लेते हैं कि मैंने एक बार फाइव भी पुश कर लिया, एक बार के लिए मैंने क्या किया, एक और एक और बार पुश किया फाइव, तो पुश करने के बाद इंडेक्स आगे बढ़ जाता है बस, ठीक है। पहले तो इंडेक्स पे वो एलिमेंट आ जाता है, ठीक है, और फिर इंडेक्स आगे बढ़ गया। अब अगर मैं यहाँ पे ये लिखूँ इंट, मैं लिखता हूँ पीक, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने एलिमेंट को देखूँ, टॉप मोस्ट एलिमेंट को, तो एक्चुअली मैं वो किस एलिमेंट को मैं देखना चाहता हूँ, जो कि आई डी एक्स पे पड़ा है, नहीं, जो कि मेरा पड़ा है अभी इधर पे, कौन सा एलिमेंट पे यार, यहाँ पे उससे I D X minus one element पे। अगर आई डी एक्स है तो उससे एक माइनस करो, I D X minus one, उस पोजीशन पे एरे में प्रेजेंट है। तो मैं यहाँ पे रिटर्न करूंगा, सीधा लिखो रिटर्न, बहुत सिंपल है, A R R of I D X minus one. हमेशा ये करना है आपको, इंडेक्स को पीछे नहीं करना, आपको बस एक बारी के लिए दिखाना है ना पीक, मतलब देखना है ऊपर का एलिमेंट, तो इससे जस्ट पहले वाला एलिमेंट यहाँ पे पीक कर दो। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम हो सकती है, अगर मेरे पास फोर नहीं होता, मान लो ये सीन था, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो zero one two three four five ये आपका एरे है और खाली एरे पड़ा है अभी के लिए, और आई डी एक्स अभी भी जीरो पे है। तो जब मैं पीक करूंगा तो मैं क्या ये बोलूंगा return A R R of zero minus one, यानी कि A R R of minus one return कर दो। नहीं, this is not possible, this will give error, array index out of bound. तो यहाँ पे आप सिंपल एक काम करोगे, जब भी अगर आप पीक करने की कोशिश कर रहे हो और अभी के लिए एरे मेरा खाली है, तो आप ना एक चेक मार्क लगा दोगे पहले, और वो चेक मार्क क्या रहने वाला है, वो चेक मार्क ये रहने वाला है सिंपल कि अगर गलती से इफ़ आई डी एक्स, क्योंकि जब वो ज़ीरो पे होगा, स्टार्टिंग पे ज़ीरो पे है ना, अगर ये मेरा ज़ीरो पे पड़ा है तो एक काम करो, एक काम यहाँ पे सिर्फ आपको यहाँ पे ये रिटर्न नहीं करना, ये आप रिटर्न एक तो माइनस वन कर देना क्योंकि पीक हो रहा है ना वो एलिमेंट, मुझे पता लग रहा है पीक, और एक चीज़ डिस्प्ले भी ज़रूर करा देना, ठीक है। वैसे डिस्प्ले कैसे होगी, आप एक काम करो ना, यहाँ पे आप ये चलना ही नहीं चाहिए ना ये चीज़ इंट पीक, एक काम करते हैं क्योंकि अब इंट है अगर मेरा डेटा टाइप, तो मुझे कुछ ना कुछ तो रिटर्न करना है। अगर मैं माइनस वन रिटर्न कर दूंगा तो माइनस वन तो एक्चुअली में एलिमेंट भी हो सकता है, अगर एक बार के लिए मैं मानूँ, ठीक है। एक काम तो देखो आप ये कर सकते हो सीधा रिटर्न माइनस वन, जिससे ये सिग्निफाई हो रहा है कि कोई भी एलिमेंट नहीं है, आप फालतू में बस बता रहे हो कि माइनस वन हमारी चीज़ हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, कुछ ना कुछ हम प्रिंट भी करा ही सकते हैं जब फंक्शन चल रहा है ना, तो यहाँ पे दो चीज़ें कर देंगे, एक तो हम माइनस वन रिटर्न भी कर देंगे, ठीक है, एक तो हम रिटर्न कर देंगे माइनस वन, और हम एक काम करेंगे या फिर हम रिटर्न कर देंगे minimum element of int min return कर सकते हैं यहाँ पे, ये काम भी हम डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है। रिटर्न माइनस वन, साथ ही साथ अपना प्रिंट करा देना अगली लाइन में साउट कि भाई stack is empty, stack is empty. तो हम ये काम करा देंगे क्योंकि ये अलाउड नहीं है ना, खाली है हमारा। अब सिंपल यहाँ पे आ जाते हैं, एक बार कर लेते हैं इंट पीक। सबसे पहले चेक करेंगे कहीं मेरा जो इंडेक्स है भाई वो ज़ीरो के बराबर तो नहीं है। अगर ऐसा हो रहा है भाई, देखो चीज़ें तो हमें रिटर्न करनी पड़ेगी ना कुछ ना कुछ, तो एक काम करो, कर दो रिटर्न माइनस वन, और उससे पहले एक काम करो यार प्रिंट करा दो sout stack is full, sorry stack is empty, ठीक है, बहुत बढ़िया। और इसमें ये दे देते हैं Stack इज एम्प्टी, ठीक है, ये हो गया हमारा। एल्स में हम ये करेंगे सिंपल कि पीक करना है ना तो रिटर्न कर दो एक बारी के लिए A R R of I D X minus one, बहुत बढ़िया। अब हम अप, अपने अगले फंक्शन पे आ जाते हैं जो कि है हमारा इंट पॉप। अब पॉप दो काम करता है, डिलीट भी करता है और ऊपर वाले एलिमेंट को रिटर्न भी करके देता है। तो डिलीट कैसे करेंगे हम एलिमेंट को, इधर आ जाते हैं एक बारी के लिए, मान लेते हैं यही हमारा सीन पड़ा है अभी के लिए। मैंने फोर और फाइव, इनफैक्ट मैंने यहाँ पे भी सेम काम कर रखा है, फोर फाइव मान लीजिए, वन भी मैंने पुश कर दिया, एक और एलिमेंट, तो ये आगे आ जाएगा। तो अब मेरा हालात कुछ ऐसे है कि array ऐसा पड़ा है मेरा इंटरनली फोर फाइव वन, तो मेरा Stack ऐसे है टेक्निकली स्पीकिंग। मेरे पास इंडेक्स इधर है, मुझे क्या करना है, पॉप, तो इस वन को मेरे को उड़ाना है, इस वन को मेरे को यहाँ पे उड़ाना है। अच्छा एक और चीज़, जावा में बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो भरी होती है array में, अगर आपको पता हो तो, तो बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो भरी है। तो आप एक काम करना, वापस से उसमें ज़ीरो डाल देना। तो आप एक काम करो, जब भी आपको ये डिलीट का फंक्शन बनाना है तो आप ये लिखोगे इंट पॉप, इसमें मेरे काम कुछ ऐसे होंगे। पहला काम मेरा रहने वाला है यहाँ पे, अगेन मैं चेक करूँगा कहीं मेरा इंडेक्स ज़ीरो तो नहीं है, खाली में तो कुछ पॉप नहीं कर सकते ना, तो इसमें आप वही सेम काम करोगे जो यहाँ पे किया था आपने खाली वाला। वरना आप सिंपल एक काम कर सकते हो, एक तो रिटर्न भी कर देना, बट उससे पहले हटा भी दो एलिमेंट को, तो एलिमेंट को उठा लो, ठीक है। इंट एक्स मान लो इसको या कुछ भी, int top, top most element मेरा हो जाएगा ये A R R of I D X minus one, ठीक है। जैसे यहाँ से अगर मेरे को इस वन को हटाना है तो इंडेक्स मेरा थ्री है, तो index two A R R of two one जो है ना उसको उठा लो पहले टॉप में। फिर एक काम करो, A R R of I D X minus one को खाली कर दो, इसको ज़ीरो बना दो, ठीक है। इस चीज़ को आप यहाँ पे ज़ीरो बना दो वापस से, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ हमारी ज़ीरो ही है सारी, इसको मैंने बना दिया ज़ीरो, सिंपल। अब आप एक और काम करोगे, लेकिन जब आपने इसको ज़ीरो बना दिया, ठीक है, तो सिर्फ ये नहीं है कि आपने रिटर्न कर दिया, बड़े ध्यान से सुनना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जब आपने इसको ज़ीरो बना दिया तो ये नहीं कि सिर्फ रिटर्न कर दिया, अब यही वाला एलिमेंट क्योंकि देना भी था मेरे को जो वन था, आप अपने इंडेक्स को भी पहले ले आओ, क्योंकि अब साइज़ कम हो गया ना यार, अब इंडेक्स इधर आ जाएगा ना यार, है ना। अब जो मेरा इंडेक्स है जो कि पहले इधर था इस एलिमेंट के आगे, अब इधर आ जाएगा इंडेक्स और टॉप मोस्ट एलिमेंट फाइव है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, after doing this you have to do this. इसको थोड़ा इधर लिख लेते हैं यार। ये करने के बाद एक और काम करना है, I D X minus minus, very very important, and last में यू कैन रिटर्न जो आपने टॉप एलिमेंट निकाला था, ठीक है। तो ऐसे चलेगा हमारा पॉप वाला कोड। वापस से देखिए सारा पॉप वाले में सेम ये वाला काम तो हमें करना ही है यार, सेम टू सेम पीक वाला, अगर इंडेक्स ज़ीरो है। वरना दूसरी चीज़ हमें ये करनी थी, इंट टॉप एलिमेंट निकालो यार, is equal to A R R of I D X minus one. एक काम करो, A R R of I D X minus one को यार आप अब सेट कर दो ज़ीरो और अपने इंडेक्स को पीछे ले जाओ। इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये साइज डिनोट करता है। लास्ट में रिटर्न कर दो इस टॉप एलिमेंट को, वेरी वेरी सिंपल। तो हमने अभी तक पीक, पुश और पॉप बना लिए। एक बार इनको एक्शन में देखते हैं कि ये काम कर रहे हैं कुछ, ठीक है। और एक बार डिस्प्ले भी बना लेते हैं ना फिर यार, यहाँ पे हम अपना डिस्प्ले बना लेते हैं। डिस्प्ले बनाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, डिस्प्ले फंक्शन बनाते हैं, इधर की इधर ही बना लेते हैं यार, वॉइड डिस्प्ले। एंड डिस्प्ले करना आई होप यार बहुत ज़्यादा आसान है, डिस्प्ले करना बहुत आसान नहीं है। क्या आपको Stack से एलिमेंट निकालने पड़ेंगे जैसे आप डिस्प्ले करते हो? नहीं यार, Stack array है मेरा, तो कितना बढ़िया बात नहीं है। डिस्प्ले आप कैसे करोगे? आप सिर्फ वहीं तक डिस्प्ले करोगे, जीरो से लेकर I D X minus one तक के सारे एलिमेंट को, क्योंकि वहीं तक मेरा Stack है। तो आप यहाँ पे सिंपल एक काम करोगे कि भाई लूप लगा दो for int I is equal to zero, I less than equal to I D X minus one, I plus plus, इनके सारे एलिमेंट्स को प्रिंट कर दो, sout A R R of I, ठीक है, प्लस स्पेस, और ये चीज़ भी हटाओ, एंड आफ्टर ईच डिस्प्ले आप एक नेक्स्ट लाइन दे दिया करो, बेटर रहता है, ठीक है। तो ये भी काम हो गया। अब एक काम करते हैं, हमारा जो साइज़ है, साइज़ भी बहुत सिंपल है यार, साइज़ तो बहुत ही सिंपल है। इंट साइज़, एक साइज़ रिटर्न करके दे देगा हमें। साइज़ कितना होता है, क्या बहुत ज़्यादा सिंपल नहीं है। मैं अपना इंडेक्स जो तब से बना रहा हूँ, जैसे यहाँ पे इंडेक्स मेरा थ्री टू है, साइज़ टू ही होगा ना, समझो इस बात को। मान लीजिए मेरा Stack ऐसे हो रखा है फोर फाइव नाइन थ्री, तो इंडेक्स मेरा यहाँ पे होगा हमेशा एक आगे, तो फोर ही होगा, क्योंकि फॉर्चुनेटली Arrays के इंडेक्स जीरो से शुरू होते हैं ना, तो इसके जस्ट नेक्स्ट जो है उतना ही मेरा साइज़ होगा, ठीक है। तो फॉर्चुनेटली आपको बस कुछ नहीं करना, यहाँ पे रिटर्न I D x करना है, बात ही ख़त्म, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल चीज़ है। अब एक बार काम करते हैं, इस सबको रन करके देखते हैं मेरा होना क्या चाहिए। सबसे पहले एक Stack क्रिएट होना चाहिए, फोर पुश हो गया, फाइव पुश हो गया, वन पुश हो गया, एक बार के लिए डिस्प्ले कर दो, ठीक है। हर चीज़ हर बार डिस्प्ले करते हैं, एक काम करते हैं, ठीक है, हर बार हम डिस्प्ले करके देखेंगे। हमने फोर पुश किया, डिस्प्ले किया, फाइव पुश किया, डिस्प्ले किया, वन पुश किया, डिस्प्ले किया, फिर हमने क्या कहते हैं Stack का साइज प्रिंट किया यहाँ पे, फिर हमने पॉप किया, डिस्प्ले किया। तो रन करते हैं, तो कुछ ऐसा सीन होना चाहिए मेरे हिसाब से। जब मैंने फोर को पुश किया, डिस्प्ले किया, तो आंसर आना चाहिए फोर। फिर मैंने फाइव को पुश किया, डिस्प्ले किया, तो फोर और फाइव आना चाहिए। फिर मैंने वन को पुश किया, डिस्प्ले किया, फोर फाइव वन आना चाहिए। साइज़ मेरा थ्री आना चाहिए। जब मैंने पॉप किया तो फोर फाइव आना चाहिए। चलिए करके देखते हैं। और इसके बाद वापस से साइज़ को भी अगर मैं प्रिंट करूं तो अब मेरा टू आना चाहिए, ठीक है, फोर फाइव के बाद। तो कुछ ऐसा ही होना चाहिए, फोर ये ये जो मैंने लिखा है। रन करते हैं, बिल्कुल देखिए four four five four five one, size मेरा तीन है। फिर मैंने पॉप किया फोर फाइव, साइज मेरा दो है। तो ये बिल्कुल परफेक्टली सारी की सारी चीज़ें मेरी यहाँ पे चल रही है। I hope बहुत ज़्यादा आसान है। इनफैक्ट अगर खाली है तो I D x भी मेरा ज़ीरो था यहाँ पे, ये देखिए यार स्टार्टिंग से ज़ीरो किया था, तो साइज़ मेरा ज़ीरो आएगा अगर बिल्कुल इनिशियली मैं प्रिंट कराता हूँ तो इसमें कोई भी एरर नहीं आएगा जो ये सारी चीज़ें हो रही है। बस एक एरर अब आ सकता है, क्या? कैपेसिटी। अब मैंने इज एम्प्टी और इज फुल नाम के फंक्शन नहीं बनाए, तो यहाँ पे हम दो फंक्शन और बनाते हैं, very important. Boolean is empty, is empty, क्या मेरा Stack एम्प्टी है या फिर नहीं? तो ये ट्रू और फॉल्स में रिटर्न देगा, ट्रू देगा अगर एम्प्टी है या फिर नहीं। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको बस सिंपली ये लिखना है कि भाई अगर मेरा जो इंडेक्स है वो ज़ीरो है तो इसका मतलब साइज़ भी ज़ीरो है, साइज़ और इंडेक्स उतना ही है ना। या फिर इनफैक्ट आप इंडेक्स की जगह यहाँ ये लिख दो, अगर मेरा साइज़ अगर मेरा साइज फंक्शन ही ज़ीरो है यहाँ पे, इफ़ अगर मेरा ये जो फंक्शन है आप ऐसे ही लिख सकते हो, अगर मेरा साइज ही यहाँ पे ज़ीरो के बराबर है तो आप सिंपल सी बात करो रिटर्न टू रिटर्न ट्रू, वरना एल्स रिटर्न फॉल्स। साइज की जगह ऑफकोर्स आप इंडेक्स भी लिख सकते हो, इंडेक्स ही लिख देते हैं, ठीक है, एल्स रिटर्न फॉल्स। और सिंपली आपको अब दूसरा फंक्शन जो बनाना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या है, उससे पहले आप एक चीज़ लिखोगे, कैपेसिटी नाम की एक फंक्शन बना दो। क्या? कैपेसिटी नाम का आप फंक्शन बना लो, या फिर कैपेसिटी छोड़ो, बूलियन इस, यही लिख लेते हैं, बूलियन इज फुल, क्या मेरा Stack फुल है या फिर नहीं। तो इसको हम कैसे चेक करेंगे? Stack मेरा फुल तब हो जाएगा जब मेरा array भर जाएगा, यानी कि जितने मैंने सारे एलिमेंट भर दिए। तो एक बार इधर आ जाते हैं, Stack मेरा फुल कब होगा, मान लीजिए four five nine three two seven ये हो गया, तो इंडेक्स मेरा आगे पहुंच जाएगा ना, टेक्निकली इंडेक्स की वैल्यू सिक्स हो जाएगी। तो आप सिंपली ये कह सकते हो जब मेरे इंडेक्स की वैल्यू array की लेंथ के बराबर हो गया तो साइज फुल है। तो यहाँ देखिए, अगर मेरे इंडेक्स की वैल्यू अपने इस array की लेंथ के बराबर हो चुकी है तो इसका मतलब मेरा साइज फुल है, और अगर फुल है तो रिटर्न ट्रू, ठीक है, एल्स रिटर्न फॉल्स। सिंपल, कुछ सोचना ही नहीं है, देखो बहुत ज़्यादा सिंपल है। अब यहाँ पे ना एक हमसे छोटा सा एरर रह गया। क्या एरर रह चुका है वो, कि अगर मैं अपना साइज फुल कर दूं, क्योंकि मैंने पुश में तो कोई दिक्कत लगाई नहीं है, देखो वॉइड पुश में मैं सी-, सीधा पुश कर रहा हूँ, इंडेक्स को आगे कर रहा हूँ, लेकिन इसकी एक लिमिट होती है, इसकी लिमिट होगी कि मेरा साइज फुल है या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैं एक बंदिश लगा देता हूँ। सबसे पहले विदाउट इंसर्टिंग, इंसर्ट करने से पहले मैं चेक करूँगा कि अगर इफ इज फुल, अगर मेरा Stack फुल है, इसका मतलब ट्रू अगर ये दे रहा है, अगर मेरा Stack फुल के बराबर है, ये अपने आप चेक कर लेगा, नीचे फंक्शन बना हुआ है, अगर फुल है तो सबसे पहले तो प्रिंट करा दो साउट क्या Stack इज फुल, और फिर आप एक और काम कीजिए, सिर्फ रिटर्न कर दीजिए, कुछ भी चीज़ पुश नहीं होगी, यहाँ पे ये चीज़ पुश नहीं होगी, ठीक है। अब चाहे तो कुछ करके देखते हैं। सबसे पहले तो हमने ये फोर फाइव वन डाल दिए ना, और मैंने पॉप भी कर दिया है। तो एक काम करते हैं, पॉप करने के बाद हम वापस से S T dot push, peek नहीं यार, पीक भी हम करके देख सकते हैं वैसे तो, एस टी डॉट पुश मैं दे देता हूँ नंबर वापस से, अ, सेवन, और एक और बार करते हैं एस टी डॉट पुश, यहाँ पे मैं देता हूँ ज़ीरो। अब हमने कितने दे दिए, एक दो तीन, फिर एक हट गया दो तीन चार। मेरे array का साइज़ कितना है, यहाँ पे मैंने दे रखा था फाइव दे रखा है, एक बार के लिए इसको फोर कर देते हैं अभी के लिए, बस देखने के लिए। तो मेरा Stack अब फुल है, ठीक है, इस जगह मेरा Stack फुल है। चाहे तो मैं करके दिखा सकता हूँ, साउट अगर मैं लिखता हूँ अपना S T dot is full, मैंने खुद बनाया है, ठीक है। तो अब देखना आंसर लिखा आएगा ट्रू। तो रन करते हैं यार, Java not a statement, कौन सा नॉट अ स्टेटमेंट है यार, फोर्टी एट, अच्छा बूलियन इज फुल, ओके, तो एक छोटी दिक्कत रह गई, आई थिंक आई थिंक दिक्कत तो नहीं है। अच्छा रिटर्न ट्रू नहीं किया ना मैंने, ये देखो यार मैं भी क्या काम कर रहा हूँ। वापस रन करते हैं, इसको हटाते हैं, तो आप यहाँ देख सकते हो यार ट्रू, अब हमारा Stack फुल है। और अब अगर मैं कोशिश करूँ पुश करने की कुछ भी, अब अगर मैं कोशिश करूँ पुश करने की, मान लेते हैं एलिमेंट हंड्रेड, तो ये एरर दे देगा। एरर भी नहीं, ये एक बस एक मैसेज लिख के दे देगा। ये देखिए Stack इज फुल, आप नहीं भर सकते और एलिमेंट्स, ठीक है। तो यार ऐसे हमारा Implementation होता है array से। एक बार आपको अगर वापस से समझाऊं मैं तो कुछ खास नहीं करना, आपको एक array बनाना है, उसका साइज दे दो। अब यहाँ पे अगर आप 40 दे दोगे तो 40 एलिमेंट्स भर सकते हो Stack में, 400 तो 400 हो जाएगा सिंपल, 10 दोगे तो 10 भर सकते हो। इन जनरल आप थोड़ा एक बड़ा नंबर लिख लिया करो 50, इससे ज़्यादा एलिमेंट्स आप डालोगे ही नहीं, ठीक है। फिर आप एक इंडेक्स रखोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, very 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 important thing, ठीक है। इसमें तो मतलब कुछ वो ही नहीं है, कोई शक ही नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही मेरे को बता रही है कि बड़े ध्यान से समझना, ये जो इंडेक्स है ना, यही मुझे बता रहा है कि मेरी टॉप पोजीशन क्या है जिस पे मैं इंसर्ट करूं या फिर जिससे मैं निकालूं। यही चीज़ अपडेट हो रही है सब में, यही तो अपडेट हो रहा है। देखो इंडेक्स ही अपडेट हो रहा है। जब मैं पुश कर रहा हूँ तो भी I D x पे वो चीज़ जा रही है, इंडेक्स आगे जा रहा है। जब मैं पीक कर रहा हूँ तो मैं चेक कर रहा हूँ कहीं इंडेक्स जीरो तो नहीं है, और फिर इंडेक्स वाली चीज़ पे ही कर रहा हूँ। जब मैं पॉप कर रहा हूँ तो इंडेक्स से ही कर रहा हूँ। जब मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ तो भी मैं इंडेक्स तक ही कर रहा हूँ, ठीक है। जब मैं साइज कर रहा हूँ तो सीधा इंडेक्स रिटर्न कर रहा हूँ। Is empty मैं देख रहा हूँ क्या इंडेक्स जीरो के बराबर तो नहीं है, क्या इंडेक्स ए आर के लेंथ के बराबर तो नहीं है, ठीक है। तो यही दो चीज़ें हैं बस, दो मेंबर्स है हमारे पास यहाँ पे, दो एट्रीब्यूट्स, बाकी सारे फंक्शंस है, ठीक है। तो ऐसे यार हमारा बनता है array का Implementation. आप एक और फंक्शन बना सकते थे कि इंट कैपेसिटी, कैपेसिटी मेरे को यही ला के दे देगा फिफ्टी, जो बेसिकली यार हमारा एक्चुअल साइज हो गया, जो हमारे फुल साइज का वो है। तो आप वो भी फंक्शन बना सकते हो, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे इवन लिख लेते हैं इंट कैपेसिटी, नाम दे देते हैं इसका इंट कैपेसिटी, जो कि मेरे को बस ये चीज़ रिटर्न करके दे देगी सिंपल, array की लेंथ जो एक्चुअल कैपेसिटी है, ठीक है। आप देख सकते हो हमेशा कहीं इससे ज़्यादा तो हम नहीं आगे जा चुके हैं, ठीक है। I hope यार ये सारी चीज़ें आपको समझ आ रही होगी। आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं link list implementation of stacks. ये बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। ये एक्चुअली में यार बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा है, बेटर देन Arrays. एंड इसमें हम देखेंगे कि हम अनलिमिटेड Stack बना सकते हैं, क्योंकि लिंक लिस्ट में भी हमें साइज़ की कोई दिक्कत नहीं होती। तो अगर लिंक लिस्ट से हम Stack बना रहे हैं तो साइज़ की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। एंड इनफैक्ट ये बहुत ज़्यादा आपको कूल लगने वाला है Arrays के कंपैरिजन में। तो चलिए इसको करते हैं। तो अब करते हैं यार फाइनली अपनी लिंक लिस्ट की Implementation Stacks की। यहाँ पे आप एक डायग्राम देख सकते हो कि अगर मैं चाहता हूँ मैं ऐसा Stack बनाऊँ 28 फिर 18 को पुश करूँ, 16 को पुश करूँ, 7 को पुश करूँ, तो ये लिंक लिस्ट तो कुछ ऐसी बनी हुई है कि भाई उल्टा ऑर्डर है और यहाँ पे नल है, ठीक है, मतलब ये टेल है, टेल ही तो नल को पॉइंट करती है सिंगल लिंक लिस्ट, ये हेड है, ये टॉप है, ये क्या लिखा है। तो सबसे पहले ना मैं आपको थोड़ा सा एल्गोरिदम समझाता हूँ जो कि आप अपने इंटरव्यू में बकोगे, बोलोगे, ठीक है। वहाँ पे ऑफकोर्स हो सकता है आपसे बोले कोड करके दिखाओ, ठीक है।
हो सकता है यार आपसे पूछे कि भाई कोड करके दिखा दो, हो सकता है, लेकिन यूजुअली आपको पहले प्रोसेस समझानी है, तो प्रोसेस आप ऐसे समझाओगे। पहले मैं आपको भी एल्गो समझा देता हूँ ताकि आप खुद से ही कर पाओ, कर पाओ इंप्लीमेंट। प्लीज़ पॉज करके खुद करना इस video को, क्योंकि अब हम array की Implementation देख चुके हैं और सेम फंक्शन रहने वाले हैं, सेम क्लास रहने वाली है, बट थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। सबसे पहले ऑफकोर्स मैं एक नोड क्लास क्रिएट करूंगा अलग से, ये तो मैं क्रिएट करूंगा ही क्लास नोड, क्योंकि लिंक लिस्ट है तो लिंक लिस्ट में क्या होता है, एक तो इंट वैल्यू या फिर डेटा होता है और एक नोड नेक्स्ट होता है, और तो कुछ नहीं, that's it. ठीक है, ये आपने बना दिया। अब ऑफकोर्स आप एक दूसरी क्लास अलग से बनाओगे, क्लास Stack, ठीक है, और यहाँ पे आप वो सारे फंक्शंस लिखोगे एक दो तीन चार, और जैसे यहाँ पे array लिखते थे ना, अब आप यहाँ पे एक दूसरी चीज़ मेंटेन करोगे, वो अपना एक हेड मेंटेन करने वाले हो, नोड हेड। ठीक है, array की जगह एक छोटी सी चीज़, क्या, नोड हेड, बस एक ये मेंटेन करोगे और इनिशियली इसको आप नल पे रखोगे, that's it, अभी के लिए ये समझो। ठीक है, अब दूसरी चीज़, आप यहाँ पे एक साइज भी मेंटेन कर लेना अलग से। मैं लिख लेता हूँ इंट साइज, ठीक है, अभी के लिए ज़ीरो। अब मैं आपको समझाता हूँ आपको करना क्या है, पूरा तो एक बार ही मैं नहीं समझाऊंगा, एल्गोरिथम समझाता हूँ। सबसे पहले मान लीजिए मैंने किया S T dot push ten, ठीक है, फिर मैंने लिखा S T dot push twenty, पहले सिर्फ पुश करके दिखाता हूँ, फिर मैंने लिखा S T dot push thirty, फिर मैंने लिखा S T dot push forty. तो मैं चाहता हूँ मेरा Stack कुछ ऐसा बने, ten twenty thirty forty, visually ऐसा दिखे, इंटरनली कुछ और हो। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पे मेरा नल है मान लीजिए, आप बहुत आराम से देखना कि मैं करना क्या चाहता हूँ। यहाँ पे मेरा नल है और मेरा हेड अभी के लिए यहाँ पे नल पे पॉइंट करता है, क्योंकि node head is equal to null है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये अभी के लिए नल पे है, बहुत बढ़िया। अब मुझे सिंपली पता है क्या करना है यहाँ पे, जैसे ही मैं लिखता हूँ S T dot push ten, तो ऑफकोर्स अगर मेरा लिंक लिस्ट खाली है तो मैं सिंपल एक काम करूंगा कि वही नोड मेरा वो सिंगल एलिमेंट का Stack स्लैश लिंक लिस्ट बन जाएगा। तो मैं जैसे ही S T dot push ten करता हूँ तो पुश वाले फंक्शन में मैं सिंपल एक काम करूंगा, मैं एक नया नोड बनाऊंगा इस टेन वैल्यू का। मैं यहाँ देखिए मैं क्या काम करूंगा, बड़े गौर से देखना, इसको इधर कर देते हैं। मैं एक नया नोड बनाऊंगा जिसमें वैल्यू मैं टेन दे दूंगा एंड मैं एक काम करूंगा, बड़े ध्यान से सुनना अगेन इस चीज़ को मैं बार बार बोल रहा हूँ, आपको इसको हेड पे पॉइंट करा देना है, इसको आपको हेड पे पॉइंट करा देना है। मतलब जो आप नोड बनाओगे node dot next is equal to head, अभी के लिए हेड नल पे है, फिर आपको हेड को लाना है इस पे, ठीक है, समझना इस बात को। अब और अच्छे से समझ आएगा जब आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे। ये वाली लाइन हमारी हो गई। अब मैं लिखता हूं अगर S T dot push twenty, तो step number one, create a new node, ये तो हमेशा करना है with that data twenty. Step number two, उस नोड को आप नेक्स्ट करा दो हेड पे, मतलब जो भी आप नोड बनाते हो, टेम्प बनाओगे, टेम्प डॉट नेक्स्ट हेड, तो ये जो आप नोड बनाते हो उसको इसका नेक्स्ट हेड पे कर दो। Step number three, head is equal to temp. I hope आपको समझ आ रहा होगा, नहीं आया अगली बार फिर से देख लेते हैं। अब मैं एक तीसरा नोड बनाता हूँ। जब मैंने लिखा S T dot push thirty, तो इसका क्लियर मीनिंग होता है I create a new node thirty, एक टेम्प नोड बनाता हूँ, इसका नाम रखता हूँ टेम्प, जिसमें थर्टी डेटा डालूंगा। Temp dot next is equal to head, फिर head is equal to temp. Simply इस टेम्प को भी इवन हटा दो और बार बार टेम्प लाऊंगा क्योंकि मैं अभी के लिए ये है। I hope आपको यार ये चीज़ समझ आ रही होगी। अब जब लास्ट में करता हूँ S T dot push forty, तो अगेन स्टेप नंबर, स्टेप समझो, create a new node forty, forty के नेक्स्ट को मार्क कर दो यार हेड पे, हेड को ले आओ फोर्टी पे। I hope आपको समझ आ रहा होगा हम ये क्यों कर रहे हैं। अब आप बोलोगे ये तो उल्टा बन रहा है टेन ट्वेंटी, जबकि लिंक लिस्ट तो ऐसे जा रही है यार। लेकिन अगर सच बताऊं, आप किस एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हो? अपने टॉप मोस्ट एलिमेंट को। और टॉप मोस्ट एलिमेंट कौन सा होता है? जो लास्ट में इन होता है, यही तो लास्ट इन है, है ना। तो एक बारी के लिए तो मैं इसी को एक्सेस कर सकता हूँ ना। फिर जब मैं इसको पॉप करूँगा, मान लीजिए मैं पॉप करता हूँ, तो मैं इसको एक्सेस कर पाऊंगा। आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? मैं जो स्टेप्स लिख रहा हूँ उनको अभी अकेले दिमाग में रखो बस। यहाँ पे मैं कोई टेल मेंटेन नहीं कर रहा, बड़े ध्यान से सुनो। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ एक हेड से ही सारा काम कर ले रहा हूं, क्योंकि मैं सारे एलिमेंट्स को अपने फ्रंट में रख रहा हूं, रियर में नहीं, बेसिकली लिंक लिस्ट के आगे रख रहा हूं, और लिंक लिस्ट फिर हेड को इधर खिसकाते जा रहा हूं ताकि वो पूरी लिस्ट बन रही है। ठीक है, अब अगर मान लीजिए मैं एक ये चीज़ करता हूँ, मैं लिखता हूँ एस टी डॉट, अगर मैं लिखता हूँ सिंपल पीक, तो ये तो बहुत सिंपल है। एस टी डॉट पीक मेरे को क्या रिटर्न करके दे देगा? हेड का डेटा, हेड की वैल्यू, सिंपल। अगर मैं लिखता हूँ अब बहुत इंपॉर्टेंट S T dot pop, दो बार करते हैं हम, और एस टी डॉट पॉप, तो इससे क्या होगा ज़रा देखते हैं आराम से। एस टी डॉट पॉप करना हद से ज़्यादा आसान है। एस टी डॉट पॉप करना हद से ज़्यादा आसान है। आपको ऊपर का एलिमेंट उड़ा देना है, आपको एक स्टेप लिखना है, head is equal to head dot next, खत्म। अब यही हमारा वो बच गया Stack. ठीक है, ये इससे कनेक्ट हो रहा है, कोई मतलब ही नहीं बनता <laughs> कोई फर्क ही नहीं पड़ता। फिर मैं लिखता हूँ एस टी डॉट पॉप, तो इसका मतलब head is equal to head dot next. Now this is your stack, this is your link list. I hope आपको समझ आ रहा होगा। इसके बाद अगर वापस से मैं करूँ एस टी डॉट पीक, तो ये मुझे क्या रिटर्न करके दे देगा, हेड का डेटा यानी कि ट्वेंटी। अगर अब मैं वापस से एक काम करूं, यहाँ पे लिखूं, देखो एस टी डॉट पुश, ये ऑर्डर में चल रहा है, पहले ये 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 हुआ, ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, फिर पीक हुआ, फिर मैं अगर लिखता हूँ एस टी डॉट पुश हंड्रेड, तो इसके बाद अब पता है क्या काम होगा, एक नया नोड बनेगा विद डेटा हंड्रेड टेम्प, उसका नेक्स्ट जाएगा हेड पे और हेड आ जाएगा मेरा टेम्प पे। तो now this is the link list या फिर Stack, इससे कोई मतलब ही नहीं है हमें, राइट। तो linked list का I hope आपको थोड़ा ज़्यादा आसान और ज़्यादा बेहतरीन और ज़्यादा बढ़िया लग रहा होगा। एक आध चीज़ें इसमें मिसिंग है, जैसे कि साइज़। एक बार हम देख लेंगे कि साइज़ का हमें क्या करना है यहाँ पे। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, ठीक है, और बहुत इंट्यूटिव है। I hope आपको समझ आया होगा, एक बार कोड करके ज़्यादा अच्छे समझ आ जाएगा। array का तो बहुत बेकार है इसके सामने, ठीक है, काफ़ी चीज़ें हमें करनी पड़ रही थी, लेकिन कोई बात नहीं। अब आ जाते हैं एक बार Stack पे और यहाँ पे लिखते हैं Stack और न्यू java क्लास और linked list, ठीक है, linked list सिर्फ एल एल Implementation, ठीक है, of stacks dot Java. Simple, इसको बंद करते हैं। कुछ चीज़ों को कॉपी कर लेते हैं पहले, सबसे पहले लिख देते हैं पी एस वी एम, ठीक है। आ, हम कुछ कुछ चीज़ें कॉपी कर लेते हैं। एक काम करते हैं, यही जो हमारे मेन फंक्शन की चीज़ें थी सारे हमें ये फंक्शन रखने हैं, इनफैक्ट डिस्प्ले भी रखना है। तो मान लेते हैं हम एक नया Stack बना रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं हमने कुछ ऐसा काम किया, ठीक है। अरे यार इसमें से उठ उठ के आ गया क्या ये, और तो कुछ नहीं आया ना? नहीं नहीं नहीं, करना भी नहीं है, इसको हटाओ यार, ठीक है। कभी कभी ये हो जाता है, ठीक है यार, वो दूसरी चीज़ का आ रहा है, ठीक है भाई, ये बन गया, हमने कुछ भी इंपोर्ट नहीं किया। अभी इन सारे फंक्शंस को हमें बनाना है, कौन से, पुश, डिस्प्ले, फिर push, pop, display, push, push, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या फुल है या नहीं है, फुल तो इसमें होगा ही नहीं फंक्शन, ठीक है, क्यों? क्योंकि linked list है, अनलिमिटेड साइज हो सकता है, तो सिर्फ पुश रखते हैं एक बारी के लिए, ठीक है, इसको हटा देते हैं एक बार। बहुत बढ़िया। अब एक बार देखते हैं कि टेक्निकली स्पीकिंग होना क्या चाहिए, कि जब मैंने एक नया Stack बनाया तो एम्प्टी Stack बन गया मेरा एक, मैंने फोर पुश किया तो फोर डिस्प्ले हो गया, फिर मैंने फाइव किया तो ये डिस्प्ले होना चाहिए, वन किया तो ये होना चाहिए, अगेन सेम, मैंने साइज प्रिंट किया तो थ्री आना चाहिए, मैंने पॉप किया फोर फाइव आना चाहिए, साइज प्रिंट किया अब टू आना चाहिए, मैंने पुश किया तो फोर फाइव सेवन हो जाना चाहिए, मैंने पुश किया तो यहाँ पे हो जाना चाहिए यार हमारा फोर फाइव सेवन ज़ीरो, ये बन जाना चाहिए मेरा linked list, सिंपल, यानी कि Stack. अब एक बारी के लिए अपने क्लास बनाते हैं जो कि हमारा मेन काम है। इधर आ जाओ और बड़े ध्यान से सुनना, अपनी कॉपी पेन ले लो, एक एक स्टेप समझना। दो मैं क्लास बनाने वाला हूँ, दो क्लासेस। एक बनाऊंगा मैं public static class node. This is a user defined data type that I want to use.
This is user defined data type. मैं इन दोनों में आपको दोनों चीज़ें बताऊंगा, यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप जो मुझे चाहिए। तो यहाँ पे अगेन इंट डेटा या इंट वैल्यू लिख सकते हो, आपकी मर्जी है कुछ भी, और आप लिख सकते हो नोड नेक्स्ट। ठीक है, अब आप बनाओगे पब्लिक स्टैटिक क्लास और यहाँ पे आप लिखोगे Stack. समझना इस चीज़ को, इन दोनों में फ़र्क क्या है। ये जो यहाँ पे मैं Stack बना रहा हूँ, इसका हम नाम रख देते हैं इनफैक्ट एल एल Stack. ठीक है, कि linked list से हमने Stack को बनाया है ताकि कुछ अलग रहे। ठीक है, बस कुछ नहीं, बस ये करना है हमें एक एक्स्ट्रा, जब Stack बना रहे हो ना तो एल एल कर दिया, बहुत सिंपल। अब ये क्या है, ये हम इसको एज अ यूजर डिफाइंड, समझना मैं क्या लिखने वाला हूँ, डेटा स्ट्रक्चर। ठीक है, तो क्लास से हम यूजर डिफाइंड डेटा टाइप भी बना सकते हैं, यूजर डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर बना रहा हूँ यहाँ पे मैं। मैंने क्या बोला, मैं सिर्फ एक ही चीज़ को रखूंगा यहाँ पे मोटा मोटा, तो कि नोड हेड बना के रखूंगा अपना, हेड मेंटेन करना है हमेशा। स्टार्ट मैं उसको नल से कर दूंगा, फिर मैं एक अपना साइज दे दूंगा इंट साइज, शुरुआत मैं उसकी जीरो से कर दूंगा, बहुत सिंपल। अब मेरे को काम क्या करने हैं, मेरे को यहाँ पे कुछ फंक्शंस बनाने हैं। सबसे पहले वही सेम फंक्शन बनेंगे, वॉइड पुश। पुश में कोई वैल्यू जाएगी ऑफकोर्स इंट एक्स। तो पुश जब भी कोई एलिमेंट होता है तो या तो हो सकता है कि मेरी linked list में पहले से कोई एलिमेंट हो, या फिर हो सकता है मेरी linked list एम्प्टी है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप सबसे पहले तो एक नोड टेम्प बनाओगे, एक नया नोड तो बनाना ही है। Node temp is equal to यहाँ पे आप लिखोगे न्यू नोड, जिसके अंदर आप वैल्यू दे दोगे अपनी एक्स। अच्छा एक और चीज़, कंस्ट्रक्टर तो बनाया नहीं हमने, याद है आपको कंस्ट्रक्टर या भूल गए हो? ठीक है, अरे ये नहीं, कंस्ट्रक्टर ऐसा होता था ना, अगर आपको थोड़ा सा भी याद हो भाई, this dot val is equal to val, यहाँ पे एक वैल्यू आएगी इंट वैल। ठीक है भाई, बहुत सिंपल, कुछ करना ही नहीं है। दिस इज अ कंस्ट्रक्टर, ताकि हम डायरेक्टली यहाँ से बना सके। थोड़ा रिमेंबर करो कंस्ट्रक्टर को भाई। तो पुश फंक्शन में क्या है, आप सबसे पहले एक नया नोड बनाओगे उस वैल्यू का, फिर मैंने बोला था आपको सिंपल एक काम करना है, temp dot next is equal to head. अब चाहे एम्प्टी linked list हो, बात एक ही है, एम्प्टी होगी तो हेड नल पे होगा, तो ऑफकोर्स मेरे को टेम्प को नल पे पॉइंट कराना है नेक्स्ट को। और सेकंड स्टेप आप करोगे head is equal to temp, as simple as that. ये करके आपका पुश हो गया, और पुश आप हमेशा कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे एक छोटी सी चीज और करनी है, जब भी आप पुश कर रहे हो इसका मतलब you are adding one element to the stack, यानी कि आप साइज को भी बढ़ा दोगे, ध्यान रखना। यहाँ पे ये चेंज है एक, वहां पे तो इंडेक्स ही साइज बता रहा था। अब दूसरा हमारा क्या ऑपरेशन था यार, डिस्प्ले। एक बार के लिए डिस्प्ले को देख लेते हैं। डिस्प्ले को देखना तो बहुत आसान है, हमारे यहाँ पे हेड मेंटेन्ड है ना, हेड हमेशा linked list का स्टार्ट है, तो linked list को प्रिंट करा दो। लो भाई, तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ वॉइड डिस्प्ले, तो ये तो सबसे आसान रहने वाला है हमारा। डिस्प्ले में हम कुछ यहाँ पे पास नहीं कराएंगे, इसी हेड का काम होगा। तो ऑफकोर्स जब भी मेरे को linked list को प्रिंट करना होता है तो मैं एक नई टेम्प नोड बनाता हूँ, उसको हेड पे लेके जाता हूँ पहले, और सिंपल एक काम करूँगा, while temp not equal to null, आप बस प्रिंट कराते रहो sout temp dot val, simple, कुछ नहीं करना। इसके आगे आप ये दे दो एक, इसको हटा दो, ये काम करना है आपको। एट द एंड आप एक नेक्स्ट लाइन भी दे दो। ये तो बहुत सिंपल है, प्रिंट फंक्शन जो हम लिंक लिस्ट में लिखते थे, कोई फर्क ही नहीं है, है ना। लिंक लिस्ट की क्लास में भी तो बनाया था, सेम टू सेम वही है, ठीक है। बस यहाँ पे आप ये चीज़ें कर रहे हो ताकि आप यूज़ उसको वैसे कर, कर सको Stack की तरह। अब हमारा फंक्शन क्या है, डिस्प्ले हमने देख लिया। देखो रेड, अगला रेड क्या हो रखा है, साइज। Stack का साइज कैसे निकालेंगे, तो इसका भी फंक्शन बना लेते हैं, ये तो सबसे आसान है। इंट, क्योंकि साइज रिटर्न करेगा एक वैल्यू, तो इंट साइज मेरा क्या होगा, सिंपल लिखो रिटर्न साइज, जो कि हम यहाँ पे वैल्यू बना रहे थे, साइज वेरिएबल। एक ही बात है। इनफैक्ट आप हमेशा आप ये भी लिख सकते हो, इनफैक्ट आपको पता है क्योंकि साइज एक प्रॉपर्टी है, बट कोई बात नहीं, हम फंक्शन रिटर्न कर लेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम इसको प्राइवेट बना रहे हैं। तो अगर हम जब भी इसको प्राइवेट बनाते हैं, इवन हम नोड को भी प्राइवेट बना सकते हैं, आपको पता है, बढ़िया है ना, क्योंकि हम बाहर एक्सेस नहीं करना चाहते। तो अब हमें यही चीज़ करनी पड़ेगी, फंक्शन के थ्रू ही साइज को एक्सेस कर पाऊंगा। दिस इज अ गेटर, थोड़ा बहुत अगर आपको चीज़ें याद आ रही हो, ठीक है, दिस इज अ गेटर, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब हमारा अगला साइज के बाद पॉप, पॉप का फंक्शन बनाना है हमें, पीक बनाना है, तो पॉप बना लेते हैं। पुश हो गया, यहाँ पे हम करेंगे वॉइड, वॉइड करेंगे नहीं, इंट, मैं उस डेटा को भी चाहता हूँ हमेशा, इंट पॉप। अब यहाँ पे सबसे पहले आप एक चीज़ देखोगे क्या, अगर कभी भी मेरा जो हेड है वो नल पे है, इसका मतलब मेरी लिंक लिस्ट की साइज ज़ीरो है, तो आप सबसे पहले प्रिंट करा दो यहाँ पे क्या कि भाई आप प्रिंट कराओगे लिस्ट इज एम्प्टी या stack, stack is empty, stack is empty, ये आप प्रिंट करा दोगे एंड रिटर्न कर देना यार माइनस वन। ये तो रिटर्न तो कुछ करना पड़ेगा ना, इंटीजर है। इसके अलावा अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैंने बोला था पॉप करना तो बेहद आसान है, पॉप करना तो बेहद आसान है। क्या, head is equal to head dot next, इसको आगे बढ़ा दो, सिंपल, कोई काम ही नहीं करना। लेकिन एक चीज़ हम यहाँ पे भूल गए हैं, हमें रिटर्न करनी थी वो वैल्यू, कौन सी, जो भी मैं पॉप कर रहा हूँ। पॉप क्या कर रहा हूँ, हमेशा हेड को पॉप करूंगा। इधर देखिए, मान लीजिए मैंने ये लिंक लिस्ट है मेरी हंड्रेड ट्वेंटी टेन, और अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी डॉट पॉप, तो ये हट जाएगा, हेड, हेड इधर आ जाएगा, लेकिन ये सौ वैल्यू तो गायब हो गई जैसे ही मैंने head is equal to head dot next किया। तो भाई एक बारी के लिए भाई इस वैल्यू को बचा के रखो, पहले आप यहाँ पे लिख दो int x is equal to head dot val, पहले वैल्यू इसकी बचा लो क्योंकि हम नेक्स्ट करके आगे लेके जा रहे हैं ना यार। तो हेड डॉट वैल कर लिया हमने एंड लास्ट में उस एक्स को रिटर्न कर दो, सिंपल पॉप बन गया। अब हम रख लेते हैं पीक। पीक तो बिल्कुल ही सेम रहेगा यार, इंट पीक, तो इसमें फ़र्क क्या रहेगा, हम कुछ डिलीट नहीं करेंगे। तो देखो सेम काम, अगर हेड नल है आप पीक नहीं कर सकते, देखो stack is empty and same to same यहाँ पे आप क्या काम करोगे, आपको बस एक चीज़ करनी है, क्या, रिटर्न हेड डॉट वैल। इस केस में आपको कुछ भी वो नहीं करना ना, मतलब हेड डॉट नेक्स्ट वाली चीज़ करनी ही नहीं है आपको, राइट, आपको डिलीट नहीं करना। तो ये हो गया पीक। तो हमने पीक भी देख लिया, सारे फीचर्स तो यहाँ पे हो रखे हैं। तो वापस देख लेते हैं, डिस्प्ले है, साइज है, पीक है, पॉप है, पुश है, सारे फंक्शन तो हो गए हमारे। अब एक इज एम्प्टी आप बना सकते हो बेमतलब में, बूलियन इज एम्प्टी, Is empty. और ये सिंपल क्या करेगा कि यार अगर मेरा साइज इफ साइज, ठीक है, इक्वल टू इक्वल टू ज़ीरो है तो भाई रिटर्न ट्रू कर दो कि हाँ भाई हमारा एम्प्टी है Stack, वरना आप रिटर्न कर दो यार फॉल्स, सिंपल, ठीक है। और फुल तो कभी हो ही नहीं सकता। तो यार ये रहे हमारे सारे फंक्शन एंड ये बिल्कुल ढंग से काम करेगा। इनफैक्ट चला के देखते हैं अब इसको, क्या ये सारी चीज़ें हमारी प्रिंट होगी या नहीं होगी, ठीक है। Let's run this code, same to same run होगी, बस Implementation अलग है, ठीक है। तो दिक्कत आ रही है ऑफकोर्स, एक छोटी सी दिक्कत मैंने की और मेरे को याद आ गई, क्योंकि मैंने linked list की वीडियो में भी ये गलती की थी जब ये फोर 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 आ गया था ना बार बार, रुक जाओ भाई, ठीक है, कि linked list की गलती क्या की थी मैंने, मैं जब डिस्प्ले करा रहा हूँ, मैंने पक्का डिस्प्ले में गलती की है, मैं बिना देखे बता सकता हूँ। <laughs> ये देखो मैं हर बार करता हूँ, while temp is not equal to null temp dot val. अरे भाई ठीक है, प्रिंट कराने के बाद आगे भी तो लेके जाओ, temp is equal to temp dot next कौन करेगा। अब रन करते हैं, अब सब सही चलेगा। ये लो बिल्कुल सही चल रहा है, जो कि मैं चाहता था, सब कुछ आया। फोर प्रिंट हुआ, फोर फाइव प्रिंट हुआ, देखो, फिर वन फाइव फोर, अच्छा मैंने उल्टा लिख दिया, सॉरी, ओके एक गलती हो गई है यहाँ पे मुझसे, ओहो हो, डिस्प्ले गलत बनाया मैंने, मैं रिवर्स ऑफ Stack प्रिंट कर रहा हूँ। एक बार इधर आओ, अच्छी बात है, गलतियाँ होनी चाहिए। मान लीजिए कि मेरी जो Stack है अभी के लिए ये है, यहाँ हटा देते हैं, यही मेरा हेड है। मैंने linked list से ऐसा Stack बनाया तो ताकि मैं इसको एक्सेस कर सकूं, तो मेरा जो पॉप है वो सही काम कर रहा है, मेरा जो पुश है वो भी सही काम कर रहा है, मेरा जो पीक है वो भी सही काम कर रहा है, मेरा जो साइज़ है वो भी मेरा सही काम कर रहा है, लेकिन मेरा जो डिस्प्ले है वो सही काम नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि डिस्प्ले तो मैं ऐसे करा रहा हूँ, मैं टेम्प को हेड पे रख रहा हूँ और ऐसे डिस्प्ले करा रहा हूँ, लेकिन ये गलत है ना। सबसे पहले तो मैंने टेन डाला ना अपने Stack के अंदर, फिर ट्वेंटी डाला, फिर थर्टी डाला, फिर फोर्टी, अब फोर्टी हेड है, लेकिन कनेक्शंस तो ऐसे है, तो मैं तो सीधी linked list प्रिंट करा रहा हूँ, विच इज़ उल्टा Stack, तो दिस इज रिवर्स प्रिंट, ठीक है। अगर मेरे को नॉर्मल प्रिंट कराना है, नॉर्मल कैसे प्रिंट कराऊंगा? रिकर्जन के थ्रू। जब आप linked list को उल्टा प्रिंट करा सकते हो ना यार, वैसे ही यहाँ पे linked list को उल्टा प्रिंट करा दो इस बार। तो करते हैं, चलो linked list को उल्टा प्रिंट करते हैं, इधर आ जाते हैं। पहली बात तो इसका नाम चेंज कर देते हैं, दिस इज डिस्प्ले रिवर्स, देखते हैं डिस्प्ले रिवर्स। रिवर्स में हमारी ऐसी चीज़ें डिस्प्ले हो रही है। अब एक बार एक फंक्शन बनाते हैं, void void display, void display, बहुत बढ़िया। अब देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या काम करने हैं, क्या क्या काम हमें यहाँ पे नहीं करने हैं। लेकिन इस पे हमें एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, ध्यान का रखना पड़ेगा क्योंकि रिकर्जन चला रहे हैं ना, तो रिकर्जन में कोई ना कोई पैरामीटर तो हमें यहाँ पे देना पड़ता है। अगर डिस्प्ले कर रहा हूँ मैं, उल्टी linked list को डिस्प्ले कर रहा हूँ, तो मेरे को कोई ना कोई पैरामीटर देना पड़ता है ना। यहाँ पे देखो ये प्रॉब्लम रहती है, तो इसमें मैं क्या करूँ, मैं नोड हेड को पैरामीटर दे दूँ? नहीं नहीं यार, प्रॉब्लम हो जाएगी अगर मैं हेड को बार बार पैरामीटर दूंगा, क्योंकि हेड के साथ तो बहुत सारे चेंजेस हो जाएंगे, ठीक है। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, हेड के साथ तो काफ़ी सारे यहाँ पे चेंजेस हो सकते हैं मेरे। तो एक काम करते हैं, दे देते हैं, ठीक है। वॉइड डिस्प्ले है ना यहाँ पे, यहाँ पे हम नोड हेड दे देंगे एज अ वो, लेकिन नहीं डिस्प्ले सीधी कर रहा हूँ ना, तो इधर रहने देते हैं। और एक काम करते हैं, इसके अंदर हम एक हेल्पर फंक्शन बना देते हैं, यहीं की यहीं हम एक हेल्पर फंक्शन बना लेंगे डेफिनेटली, जो कि हमारे चलेगा नहीं, मतलब हम बाहर से एक्सेस नहीं कर सकते हैं, लेकिन वैसे चल जाएगा, जिसका हम नाम रख लेते हैं वॉइड। फंक्शन के अंदर फंक्शन हो सकते हैं क्या? होने के लिए तो हो सकते हैं, ठीक है, या फिर बाहर ही एक फंक्शन बना लेते हैं इनफैक्ट, जिसको हम यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ एक फंक्शन बना लेते हैं वॉइड डिस्प्ले रिकर्जन, रेक लिख रहा हूँ, डिस्प्ले रेक, ठीक है, जो कि रिसीव करेगा हमारा नोड यहाँ पे हेड, और ये यहीं का हेड रिसीव कर लेगा, तो ये हेड है ना यार मेरा, ठीक है। और मैं डिस्प्ले के अंदर सिंपल एक काम करूँगा, मैं डिस्प्ले रेक को कॉल कर दूंगा हेड देके, ठीक है। जैसे ही मैंने ये किया फिर ये वाला काम मेरा चलेगा। अब ये एक रिकर्सिव प्रिंटिंग करने वाला हूँ मैं, ध्यान से देखना, सबको आनी चाहिए वैसे, लिंक लिस्ट सब देख के आया हो ना, रिवर्स लिंक लिस्ट प्रिंट करना तो बहुत आसान है यार। सबसे पहले सीधी लिंक लिस्ट प्रिंट करके देख लेते हैं। हम यहाँ पे नोड टेम्प बना देंगे, नोड टेम्प रिकर्सिवली कह रहा हूँ मैं, रिकर्सिवली हम ये काम कैसे कर सकते हैं उसके बारे में कह रहा था। तो हम हमेशा सबसे पहले कॉल लगा देते हैं, क्योंकि उल्टा करना है ना हमें सीधी प्रिंट करने के लिए, तो सबसे पहले आप आ, उस नंबर को प्रिंट करो फिर कॉल लगाओ, पर हम पहले कॉल लगा देते हैं display rec head dot next. समझना यार ये मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ये आप लिंक लिस्ट में देख के आओ। एंड बाद में हम प्रिंट कर देंगे क्या, हेड डॉट वैल, ठीक है, सिंपल। ये वाला जो यहाँ हेड मिलेगा उसकी बात हो रही होगी, इनफैक्ट हेड नहीं, यहाँ पे इस चीज़ को हम रख लेते हैं, इसका नाम ही बदल लेते हैं, इसका नाम हम एच रख लेते हैं ताकि दिक्कत ना हो, ठीक है, वरना वो दिस वाली चीज़ लगानी पड़ेगी ना, क्यों ही करना है काम यहाँ पे। लेकिन मैं हेड दे रहा हूँ सिंपल, कुछ वही नहीं है, पर एच रिसीव कर रहा है, समझना इस बात को, ठीक है। तो मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ और रिकर्जन के बाद प्रिंट कर रहा हूँ, और पहले एक बेस केस दे देता हूँ, अगर मेरा h equal to equal to null हो रहा है तो कुछ नहीं, रिटर्न कर दो यार, ठीक है। I hope ये चीज़ चल जानी चाहिए। रन करते हैं तो four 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 three ऐसा करके आ रहा है। I think ये इसकी वजह से हो रहा है, एल एन लिख रखा है मैंने यहाँ पे, ठीक है। सिर्फ प्रिंट ये कर देते हैं एंड डिस्प्ले करने के बाद एक साउट दे देंगे, ठीक है भाई। अब एक बार चलाते हैं। हम्म देखो four four five four five one जैसा मैं चाहता था, बिल्कुल सही है, ठीक है। आप समझना मैंने यहाँ पे किया क्या है, मैंने यहाँ पे किया ये है, अब ये जो डिस्प्ले का पुराना फंक्शन था ये सीधी लिंक लिस्ट डिस्प्ले करता था, मेरे को उल्टी लिंक लिस्ट डिस्प्ले करानी थी, तो मैंने एक फंक्शन यहाँ पे बनाया डिस्प्ले, जिसमें मैंने एक दूसरा फंक्शन कॉल कर दिया, जिसमें मैंने हेड पास किया क्योंकि मेरे को कुछ पास करना था। एंड मैंने नॉर्मली मान लीजिए मैंने लिंक लिस्ट का हेड दिया और मैंने उसको उल्टा रिवर्स प्रिंट करा दिया, नॉर्मल, कुछ नहीं किया यहाँ पे मेहनत, ठीक है। I hope आप समझ रहे होगे, ताकि मेरा हेड भी चेंज ना हो, मैंने एक नया नोड बना के उसका काम किया।
ठीक है भाई, बढ़िया। अब ऐसे ही होती है हमारी यार linked list की Implementation, बहुत सिंपल है, बाकी हम चीज़ें कर सकते हैं इसमें। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं और अब बस Lecture को हम ख़त्म कर देते हैं यहाँ पे। बस कुछ चीज़ें आपको बताता हूँ, अभी जाना मत, ये चीज़ें आपसे डेफिनेटली पूछी जाएगी interview में। सबसे पहले बोलेंगे array की Implementation कैसी है, linked list की कैसे करोगे, तो कोड जनरली नहीं कराते लेकिन आना चाहिए आपको, लेकिन आप ये ज़रूर बता देना जो मैंने आपको करके दिखाया था। अब आ जाते हैं, वो पूछेगा आपसे कि advantage of array implementation of stacks over link list. ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं of course over link list. Array से क्या फ़ायदा होता है, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि array Implementation का, array Implementation का यहाँ पे क्या फ़ायदा है। सबसे पहली बात तो यहाँ का फ़ायदा है, फ़ायदा भी है और नुकसान भी मैं कह सकता हूँ। क्या कहते हैं, साइज, समझना इसको, साइज। अब यहाँ पे जो ये साइज है, ठीक है, फ़ायदे मैं अभी बता रहा हूँ। साइज में क्या होता है, यहाँ पे for each element, for every element जो आप Stack में डालोगे, array Implementation वाले Stack में, फॉर एवरी एलिमेंट आप चार बाइट्स ही ले रहे हो, आप चार बाइट्स ही ले रहे हो। क्यों? क्योंकि इंटीजर है या फिर जो भी है, आप एक ब्लॉक ही ले रहे हो। मैं एक ब्लॉक लिख रहा हूँ उसको, वन ब्लॉक, ठीक है। For every element space taken, space taken is one block. हो सकता है ये चार बाइट्स हो, अगर स्ट्रिंग हो तो अलग बात होगी, कैरेक्टर हो तो अलग बात होगी, डिपेंडिंग ऑन that. लेकिन अगर मैं यहीं की यहीं बात करूं linked list की, तो linked list में नोड बनता है आपका। नोड दो चीज़ों में होता है, यहाँ पे इसका वैल्यू भी होती है और नेक्स्ट का एड्रेस भी स्टोर होता है। तो मैंने आपको linked list में भी समझाया था कि भले ही आपके पास साइज अनलिमिटेड हो, सबसे बड़ा एक और ड्रॉबैक ये होता है Arrays के कंपैरिजन में कि उसमें हम डबल डबल जगह घेर रहे हैं ऑलमोस्ट linked list के अंदर, क्योंकि दो डेटा मेंबर्स है इसके एक डेटा टाइप के अंदर। तो ये array का एक एडवांटेज है यहाँ पे साइज वाला। दूसरा एडवांटेज क्या हो सकता है यार array का, वो तो डिसएडवांटेज ही है कि आपका आ, यहाँ पे फिक्स साइज हो सकता है। क्या दूसरा एडवांटेज मेरा ये है कि डिस्प्ले कराने में कोई फ़ायदा है? हाँ यार, डिस्प्ले कराने में डेफिनेटली यहाँ पे फ़ायदा हो सकता है, पर क्योंकि पूरी लिस्ट में ट्रैवल कर रहा हूँ, लेकिन इतना कोई फ़र्क नहीं है, ओ ऑफ एन में ही मेरा डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे भी। लेकिन अब देखते हैं, यहाँ आ जाते हैं। सबसे पहले तो मेरे को खुद देखना पड़ेगा ना क्या क्या एडवांटेज है। तो array Implementation में हमने देखा एक फ़ायदा यही था कि हम ना ये जो इंडेक्स है यही मेरा साइज़ बन रहा था, पर आज सच ये कोई फ़ायदा नहीं था ना यार। फ़ायदा होना चाहिए, फ़ायदे का मतलब होता है ऑर्डर ऑफ वन में फ़ायदा हो रहा है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, तो फ़ायदा तो एज सच इसमें कुछ हो ही नहीं रहा है I believe. ठीक है, Stack एम्प्टी, हाँ कोई फ़ायदा एज सच हो नहीं रहा है क्योंकि डिस्प्ले कराने के लिए पूरी चीज़ लग रही है। और yes, so there is no extra फ़ायदा ऑफ array इनफैक्ट। बस एक फ़ायदा है कि अगर आपको पता है कि आपको फिक्स साइज़ का Stack रखना है, फिक्स साइज़ का Stack रखना है, तो आप array से बनाओ ताकि वो साइज़ हमारा कम घेरा जाए। ठीक है, इसका तो और कोई फ़ायदा ही नहीं है। लेकिन डिसएडवांटेज इसकी बात करते हैं ना यार, यहाँ पे डिसएडवांटेज तो लिखा ही नहीं यार।
डिसएडवांटेजेस, जो कि बहुत सारी है, बहुत सारी ही नहीं, सबसे बड़ी तो यही चीज़ है कि डिसएडवांटेज क्या है इसका। इसका डिसएडवांटेज है साइज, कि फिक्स्ड है, यानी कि ओवरफ्लो, Stack कैन ओवरफ्लो, आप मल्टीपल एलिमेंट्स आपको यहाँ पे डालने पड़ेंगे। तो यही यार इसका मैं बोलूँगा एक डिसएडवांटेज है, और यही एक लौता I would say disadvantage है, और मेरे को कोई डिसएडवांटेज इसका लगता नहीं है, ठीक है। अच्छा, एक और डिसएडवांटेज आपका ये है साइज के अंदर ही कि क्योंकि ये फिक्स्ड है तो क्या पता आपने जब यहाँ पे इनिशियली array डिक्लेयर किया करते हो ना, जब आप इसके अंदर वाला आपने लिख दिया इंट ए आर आर, ठीक है, is equal to new int, आप तो इनिशियली एक नंबर दे देते हो मान लो हंड्रेड। अब मान लेते हैं कि आपको मन किया आपने सिर्फ यार दस साइज का बनाया, तो जो अगली नाइन्टी वो है हमारी नाइन्टी जो हमारी लोकेशंस है, नाइन्टी साइज, नाइन्टी बचे हुए जो जगह है हमारी मेमोरीज, एक एक इंटीजर रखने की, नाइन्टी इंटीजर रखने की जगह, वो भी कंटिन्यूअस मेमोरी में, वो तो वेस्ट हो गया, ठीक है, वो तो वेस्ट हो गया, क्योंकि हम एक बारी में सारा यहाँ पे साइज दे देते हैं ना, हो सकता है हम कम यूज़ करें, ज़्यादा यूज़ करें ओवरफ्लो, कम यूज़ करें तो प्रॉब्लम। तो ये तभी काम किया जब थोड़ा प्रिसाइज साइज चाहिए हो हमें। लेकिन लिंक लिस्ट की अगर मैं बात करूँ तो इसकी advantage number one, unlimited size, unlimited size, ठीक है, अनलिमिटेड साइज हो जाता है हमारा लिंक लिस्ट का, बहुत ही बढ़िया यार, कोई साइज की बंदिश ही नहीं है, ठीक है। दूसरा आपका जो एडवांटेज है यहाँ पे, दूसरा एडवांटेज तो I would not say, disadvantages में आ जाते हैं अब तो सीधा डिसएडवांटेजेस, इसका यही एडवांटेज है लिंक लिस्ट का कि साइज, ठीक है, कि आपको पता है कि साइज वाला चीज़ रह रहा है। डिसएडवांटेज की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे अगेन साइज क्या कि आप टू डेटा मेंबर्स को यूज़ कर रहे हो, टू डेटा मेंबर्स, तो अगर आपको पहले से पता है कि आप कितने एलिमेंट्स लेने वाले हो तो इट इज़ बेटर कि आप array को यूज़ करो। एक छोटी सी डिसएडवांटेज दूसरी क्या है कि जब हम डिस्प्ले फंक्शन यूज़ करते हैं ना यार, तो आपको रिवर्स में लिंक लिस्ट को प्रिंट करना पड़ता है, ठीक है। तो ये काइंड ऑफ यार आपकी क्या कहते हैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी घेरता है। In fact I would say yes, ये स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी घेर रहा है यार आपकी। स्पेस स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्यों घेर रहा है? अगर आपके पास कोई भी लिंक लिस्ट है टेन ट्वेंटी थर्टी, समझाता हूँ आपको, फोर्टी नल, आपको इसको रिवर्स में प्रिंट कराना है। तो जो मैंने कोड लगाया था, कॉल Stack लगेगा ना बार बार। कोड में मैं क्या कह रहा था यार, कोड में मैं सिंपल कह रहा था, सबसे पहले तो मैं बेस केस देख रहा था, बट उसके बाद मैं कॉल लगा रहा था इस चीज़ को, नेक्स्ट को। तो इसको पूरी लिस्ट को मैं यहाँ पे कॉल लगाऊंगा, तो एक हेड दूंगा ना मैं उसको, बार बार हेड डॉट नेक्स्ट दे रहा था। अगर ये हेड है तो ये दे रहा हूँ, तो यहाँ ट्वेंटी गया, फिर अगली कॉल में थर्टी गया, अगली कॉल में फोर्टी गया, फिर जाके वापस चीज़ें हुई जब रिटर्न हो रहा था। तो कॉल Stack की यार मेमोरी खा रही है। तो जब मैं डिस्प्ले करता हूँ लिंक लिस्ट के अंदर, तो ये डिसएडवांटेज है कि स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी खाई जाती है ऑर्डर ऑफ एन ऑलमोस्ट, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम हमारी डेफिनेटली है, ठीक है। यहाँ पे इसका एडवांटेज लिख देते हैं ये कि भाई जो डिस्प्ले है डिस्प्ले में ऑर्डर ऑफ वन स्पेस ही लग रहा है मेरा, कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लग रहा इन एक्सेप्ट द Stack, एंड ये आपका एडवांटेज है। तो आप देख सकते हो जब आपको linked list यूज़ करना चाहिए या फिर कब आपको array यूज़ करना चाहिए, ये दोनों चीज़ें आप ज़रूर बता देना अपने इंटरव्यूअर को। तो ठीक है यार, आज की वीडियो के लिए तो इतना ही है। समरी हमने देख लिया यार, कॉन्सेप्ट ऑफ Stacks के बारे में देखा हमने, क्वेश्चंस करे यार काफ़ी सारे, basic, अभी basic किए। अगले Lecture में हम भर भर के पाँच छः घंटे क्वेश्चंस करेंगे जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। इंटरव्यू में या तो यार अच्छे क्वेश्चंस पूछते हैं, ऑफकोर्स आपसे ये नहीं पूछेंगे कि Stack को रिवर्स कर दो, पूछ सकते हैं रिकर्जन से, ठीक है, पूछ तो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक Stack को दूसरे में कॉपी कर दो। ये मैं आपको basic पढ़ा रहा था, या फिर इंसर्ट कर दो पुश एट बॉटम। पूछे आपसे, पता है बहुत अच्छे क्वेश्चन जाते हैं, इनफिक्स, पोस्ट फिक्स, प्रीफिक्स, ये सारी चीज़ें, इन ऑर्डर, पोस्ट ऑर्डर, ये सब पूछा जाता है आपसे। और आपसे पूछा जाता है बैलेंस ब्रैकेट, ये तो सिंपल है फिर भी, next greater element, largest area in rectangle, histogram, ये सब, ठीक है। तो ये आपको अगली क्लास में कराई जाएंगे, हार्ड लेवल, मीडियम लेवल, हर लेवल का लीट कोड के क्वेश्चंस। आज हमने basic क्वेश्चन देखे हैं थोड़े से, और आज हमने Implementation देखी है, Implementation और जो basic हमारा STL होता है, basic STL भी हमने देखा है। Implementation हमने देखी array से, और हमने देखी किससे यार, यहाँ पे linked list से। हम बाद में क्यू से भी देखेंगे, लेकिन क्यू जब पढ़ेंगे तब बताएंगे वो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू में, इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो ये बढ़िया है। तो भाई अपकमिंग Lecture में Stacks 2 में हम करने वाले हैं very important interview, interview questions, ठीक है। लीट कोड भर भर के आपको कराया जाएगा, भर भर के, ठीक है, ताकि आपसे कुछ कुछ बचा ही ना यार, कुछ बचे ही ना, कुछ बचेगा ही नहीं, इतना आपको कर-, कराई जाएगी प्रैक्टिस, कुछ बचेगा ही नहीं। लीट कोड, इनफैक्ट जीएफजी भी इसमें कराया जाएगा। कई बार क्या होता है लीट कोड पे सारे क्वेश्चंस अवेलेबल नहीं होते, ठीक है, तो जीएफजी भी कराया जाएगा। तो आज के लिए तो इतना ही यार, thank you very much. But जाने से पहले यार, अगर आज का Lecture सब कुछ समझ आ गया हो आपको, तो कमेंट कर देना यार कि मज़ा आ गया, ठीक है, ये ज़रूर कमेंट करना। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में Stacks के पार्ट 2 में। आपका DSA बड़ी जल्दी ही ख़त्म होने वाला है, प्लेसमेंट से पहले आपको ख़त्म करा देंगे। और एक नई सीरीज़ भी आने वाली है इनफैक्ट आपके लिए, जो कि है OS, DBMS, computer networking, तीनों चीज़ें आपको कराई जाएगी क्योंकि प्लेसमेंट में आती है। एनीवेज, ज़्यादा चीज़ें डिस्क्लोज नहीं करनी थी मेरे को। Bye bye, take care.